Hello everyone, welcome to StudyIQ Judiciary. I am Shrimi Srivastava और आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम डिस्कस करेंगे पूरा Indian Constitution आर्टिकल 1 से लेके 395 तक। सो, आपको एक पानी की बॉटल, साथ में बेयर एक्ट, पेन पेंसिल लेके बैठना है और विद हाई जोश, ठीक है, पूरा अपना जोश हाई करके सारी चीजें को अपने बेयर एक्ट में मार्क करते चलना है। तो जो भी एस्पिरेंट जेएलओ को टारगेट करने वाले हैं, राजस्थान जेएलओ को या फिर हरियाणा एडीए को टारगेट कर रहे हैं या फिर किसी भी स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं, उनके लिए आज का सेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। So we will be completing from article 1 to article 395 and it will be a rapid revision sort of class, right? So we'll be covering the entire uh, articles. I'll be telling you कि prelims में questions कहाँ से बनते हैं, कौन से areas से बनते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगी आज के सेशन में। So stay tuned till the last. लंबी क्लास होने वाली है। We'll be discussing each and every article which is important for the examination. And before starting with this session, एक important चीज कि StudyIQ का लाइव फाउंडेशन बैच 2 स्टार्ट होने वाला है कल से। तो कल इसकी क्लास होगी पहली। अगर आप एक लॉ एस्पिरेंट हैं या फिर जुडिशियल एस्पिरेंट हैं, आप किसी भी स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं, तो I would say you must go and enroll to this live foundation batch. यहां पे आपकी प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक तैयारी कराई जाएगी। इतना ही नहीं, आपको यहाँ पे hand written notes, lecture notes, daily MCQ practice, एक मेंटर भी अलॉट किया जाएगा जो हर तरीके की परेशानी, दिक्कतों को सॉल्व करेगा। सो, कल है इसकी पहली क्लास, जल्दी से जाके एनरोल करें, यूज करें promo code Shri live for the maximum discount. Shri live से मिलता है आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट, चाहे फिर आपको कोई भी कोर्स खरीदना हो StudyIQ Judiciary पे तो। और ये कोर्स का प्राइस है आपका 24,999 और ये कोर्स आपका 2 सालों के लिए वैलिड है। और आज के क्लास की पीपीटी कंटेंट जो मैं यहाँ पे यूज करूंगी क्लास को, उसको अगर आपको चाहिए, आपको कलेक्ट करना है तो आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे। तो टेलीग्राम पे आप मुझे सर्च कर सकते हैं श्रीमी श्रीवास्तव के नाम से। सिमिलरली इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं सेम यूजर नेम से। कोई भी डाउट हो सेशन का, कोर्स का, एग्जामिनेशन को लेकर, you can reach me out on both these social media handle. और इंस्टाग्राम पे मैं ज्यादा एक्टिव रहती हूँ, तो you can easily ask your doubt over there.
पीपीटी, कंटेंट, क्लास की नोटिफिकेशन, ये सारी चीजें आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, आप यहाँ पे कनेक्ट हो सकते हैं। Now let's start with the session without any delay. The reason being class बड़ी होने वाली है। सो, संविधान, Constitution की बात हम करते हैं। देखो Indian Constitution का जो ये सब्जेक्ट है आपका, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। द रीजन बीइंग, अगर आप कोई भी स्टेट Judiciary का एग्जामिनेशन ले लो, Constitution आपसे पूछा ही जाता है, राइट? आपसे हर एग्जाम में, प्रीलिम्स में, मेंस एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। एंड इन फ्यू स्टेट्स जहां पे Constitution नहीं पूछते तो वो इंटरव्यू में जरूर सवाल पूछते हैं Constitution से। क्यों? क्योंकि अगेन देश का संविधान है, इंपॉर्टेंट तो है ही। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। And we can expect at least 10 to 12 question in any of the examination. और जेएलओ जैसे एग्जाम में तो सेपरेट पेपर ही होता है आपका, राइट? तो यहाँ पे हम सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस, सारे आर्टिकल्स पढ़ेंगे, उन सारे आर्टिकल्स में कहां कहां से क्वेश्चन बनते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे साथ में, और साथ में इंपॉर्टेंट केस लॉज को भी डिस्कस करते हुए चलेंगे। So talking about Indian Constitution, so it's a legal document. अच्छा, हमारे देश का संविधान जो है वो बहुत टाइम लेके बना, ठीक है। एक छोटी सी क्विक स्टोरी सुन लो, बहुत टाइम लेके बना। अब इतना टाइम लेके बना, उसको इतना ज्यादा क्या कहते हैं, अलग अलग कंट्रीज से बोरो करी हमने कुछ कुछ चीजें, हम कुछ कुछ चीजें लेकर आए, हमने एनालाइज किए दूसरे कंट्री की Constitution को और फिर अपने अपने Constitution को बनाया। तो हमारे देश का संविधान जो है वो एक रिटन Constitution है, लेंदिएस्ट Constitution है, राइट। ये कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक सी बातें। Now it's a legal document and Indian Constitution is a supreme law of India. और इससे सुप्रीम देश में कुछ है ही नहीं, इससे सुप्रीम कानून देश में कोई है ही नहीं। इट एक्सप्लेन वेरियस प्रोविजन, इसके बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जो बहुत बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन करते हैं कि कौन से लोग हैं, उनके पास क्या अथॉरिटीज है, कौन किसको अपॉइंट करता है, president, vice president, governor, state legislature, parliament हो गया, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इन सब की पावर्स, इनको कौन अपॉइंट करेगा। At the same time fundamental rights, directive principle of state policies, ये सारी बातें आपकी इस Indian Constitution में दे रखी है। Now it also defines the fundamental rights and fundamental duties as I have told you, and world largest constitution presently having around 448 articles in 25 parts and 12 schedule. इससे पहले ओरिजिनली अगर आपसे प्रीलिम्स में सवाल पूछा जाए कि ओरिजिनली कितने आर्टिकल्स हैं, तो 395 आर्टिकल्स हैं, 22 पार्ट्स हैं और 8 शेड्यूल है जब ये कमेंसमेंट में, जब ये फोर्स में आया था Indian Constitution तो, right. Now talking about article first, ठीक है। अब बेसिक से आपके आर्टिकल 1 से लेके 4 तक बात करी जा रही है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के बारे में। अब फर्स्ट शेड्यूल में अगर आप देखो, आपने देखा भी होगा फर्स्ट शेड्यूल में कि वहां पे एक पूरी लिस्ट दे रखी है कि कौन से यूनियन टेरिटरीज हैं और कौन से स्टेट है, राइट। अब यहाँ पे बताता है आर्टिकल 1 से लेके 4 तक यूनियन और यूनियन, यूनियन टेरिटरीज के बारे में।
नाउ आर्टिकल 1 क्या कह रहा है और आर्टिकल 1 से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है ये क्वेश्चन, राइट। यहाँ पे कह रहा है article 1 sub clause 1 that India that is Bharat shall be union of states, shall be union of states, ठीक है। क्लॉज 2 कहता है that the state and territory will be specified in first schedule as I have told you. और क्लॉज 3 कह रहा है that the territory of India will comprising the following, that is territory of state, state की टेरिटरी हो गई आपकी, यूनियन टेरिटरीज जो आपके फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन है और साथ में दूसरी टेरिटरीज जो आप एक्वायर कर रखी हैं। तो ये तो हो गया आपका आर्टिकल नंबर 1। तो आर्टिकल नंबर 1 में क्या कह रहा है कि it is a union of states, तो India is a union of states. तो मैं आप देखा होगा तो अलग-अलग स्टेट्स का एक यूनियन है दैट इज फॉर्मिंग पूरी country India, right. Now article 1 को डिस्क्राइब किया India as a union of state. अब यहाँ पे बी आर अंबेडकर जी ने क्या कहा that India, uh, Indian federation was a union, हम उसको एक यूनियन मान रहे हैं, ठीक है, एक, एक चीज एक यूनियन मान रहे हैं अलग-अलग स्टेट्स का, बिकॉज इट वाज इनडिसॉल्वेबल, कि आप उसको डिसॉल्व नहीं कर सकते, कोई भी स्टेट अपनी मर्जी से छोड़ के नहीं जा सकता यूनियन को, right. No state had the right to separate from the Indian Union. अब इंडियन यूनियन से कोई भी स्टेट चाहे, चाहे कि मुझे अलग होना है तो ऐसे उसके पास राइट नहीं है सेपरेट होने का। Now this country is one integral unit beside the fact that it consists of different states. एक यूनिट है, नो डाउट अबाउट इट कि बहुत सारे स्टेट्स मिलकर इस एक यूनिट को बनाते हैं, बट यहाँ पे कह रहा है कि it is, it consist of different state for the convenience of administration. Administration की कन्वीनियंस के लिए अलग-अलग स्टेट है, बट हम उसको कैसे मानते हैं, एज अ यूनिट मानते हैं। That is why the word union of state has been written here, right. Now the phrase Union of India and territory of India is has to, it has to be differentiated. अब इन दोनों ही टर्म को आपको डिफरेंशिएट करना है। क्यों? देखो क्लॉज 1, आर्टिकल 1 क्लॉज में क्या यूज किया है, यूनियन ऑफ इंडिया, और उसका थर्ड क्लॉज जो है आर्टिकल 1 का, उसमें क्या यूज किया है, टेरिटरी ऑफ इंडिया। अब इसमें डिफरेंस क्या है, जब हम बात करेंगे दोनों वर्ड के डिफरेंस की, तो यहाँ पे देखो that the union of India includes only state enjoying the status of being member of federal system, ठीक है, वो एक अपना स्टेटस एंजॉय कर रहे हैं as a member of a federal system and sharing the power with the union, और यूनियन के साथ अपनी पावर को शेयर कर रहे हैं। नाउ यहाँ पे कहता है जो टर्म आपका टेरिटरी ऑफ इंडिया है includes not only the state, यहाँ पे टेरिटरी ऑफ इंडिया के, अ, जो ये टर्म है ये यूज किया गया है, ये सिर्फ और सिर्फ यूनियन नहीं है स्टेट का, but also the union territories and such other territories जो एक्वायर करी है इंडिया ने फ्यूचर में, या जो एक्वायर करेगी इंडिया फ्यूचर में। तो उसमें ये सारी चीजें आपकी इंक्लूड करी जाती हैं। फर्स्ट शेड्यूल में Indian Constitution के स्पेसिफाई कर रखा है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के बारे में। तो ये है आपका आर्टिकल नंबर 1। Now talking about article number 2, अब आर्टिकल नंबर 2 से जो मोस्ट प्रोबेबली एग्जाम में पूछा जाता है दैट इज कि किसके पास पावर है, कौन बना सकता है, कौन एडमिशन कर सकता है या फिर स्टैब्लिश कर सकता है नए स्टेट को। तो आर्टिकल नंबर 2 और 3 में भी बहुत ही स्लाइट डिफरेंस है, बट इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। ये कहता है कि आर्टिकल नंबर 2 बात कर रहा है एडमिशंस, And establishments of new states, ठीक है, कि आप जो है नए स्टेट्स बनाओगे, फॉर्म करोगे नए स्टेट्स। अब यहाँ पे पावर किसको दी है? पार्लियामेंट को दी है कि parliament may by law admit into union और establish new state based on the terms and condition. तो यहाँ पे नया स्टेट फॉर्म किया जा रहा है अंडर आर्टिकल 2। ध्यान रखना, आर्टिकल 2 में मैंने क्या बताया कि पार्लियामेंट जो है एक नया स्टेट बना रही है, राइट। अब अगर हम बात करें आर्टिकल 3 की, तो यहाँ पे आर्टिकल 3 और आर्टिकल 2 में बेसिक से डिफरेंस ये है कि यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ आर्टिकल 3 में जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टेट्स हैं, अगर मान लो वो अलग-अलग हो रहे हैं, वो दो स्टेट बन रहे हैं, या फिर कोई यूनियन टेरिटरी को मर्ज किया जा रहा है स्टेट में, उसकी बात कर रखी है आपके आर्टिकल नंबर 3 में। तो जब भी आपसे एडमिशन और स्टैब्लिशमेंट का पूछा जाएगा तो तीन बात प्रीलिम्स के लिए ध्यान रखना, आर्टिकल नंबर 2 पार्लियामेंट करता है और आर्टिकल नंबर 2 में फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स की बात करी गई है। जब हम आर्टिकल नंबर 3 की बात करते हैं तो it states that parliament may by law forms a new state by separation. अब यहाँ पे क्लियरली लिखा है आर्टिकल में, by separation of territory from any state, ठीक है, किसी स्टेट की टेरिटरी को सेपरेट करके, ठीक है, या फिर by uniting two और मोर स्टेट्स कंप्लीटली, या फिर दो या दो से ज्यादा लोग, दो से, दो या दो से ज्यादा स्टेट्स को आप मिला रहे हो, ठीक है, या फिर by uniting the territory of the part of any state. Now it deals with formation of new state, right, alteration of areas of state, alter कर सकता है किसी स्टेट के एरिया को, साथ में बाउंड्रीज और name of the existing state. Thus the parliament can increase, parliament चाहे तो वो इंक्रीज कर सकता है या फिर डिमिनिश कर सकता है कोई भी स्टेट का एरिया को, और ऑल्टर कर सकता है बाउंड्रीज को, नाम को किसी भी स्टेट के, राइट। तो parliament follows the following procedure in this regard. अब अगर मान लो किसी भी दो स्टेट हैं, उन स्टेट को मर्ज करके एक नया स्टेट बनाना है, या फिर किसी स्टेट की बाउंड्री को इंक्रीज करना है या फिर डिक्रीज करना है, डिमिनिश करना है, तो उस पर्टिकुलर केस में कैसे होगा, क्या उसका फॉर्म, क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। तो देखो सबसे पहला स्टेप क्या है, अब ये आर्टिकल 3 के लिए जा रहा है, ये जो स्टेप्स हैं आपके ये आर्टिकल 3 में बताए गए हैं that either house of parliament, कोई भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट इनिशिएट कर दे, ओनली, यहाँ पे वर्ड क्या यूज किया है, only on the recommendation of the president. But ये जो रिकमेंडेशन है आपकी, ये आर्टिकल 2 में रिक्वायर्ड नहीं है, ये सिर्फ आर्टिकल 3 के लिए है कि कोई भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट इनिशिएट कर सकता है, बट किसके रिकमेंडेशन पे, only on the recommendation of the president can introduce a bill giving effect to any और all the changes stated above, right. उसको इफेक्ट देने के लिए यहाँ पे, लेकिन किसके रिकमेंडेशन पे, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन में, और ये आपका प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाउ स्टेप 2 क्या है उसके बाद, now if such a bill affects the boundary या फिर नाम, किसी भी स्टेट की बाउंड्री को या फिर किसी स्टेट के नाम को अफेक्ट करता है, तो प्रेसिडेंट जो है उसको रेफर करेगा उस बिल को उस कंसर्न स्टेट लेजिस्लेचर को। मान लो किसी स्टेट की बाउंड्री को अफेक्ट कर रहा है या फिर उसके नाम को अफेक्ट कर रहा है, तो उस पर्टिकुलर स्टेट के स्टेट लेजिस्लेचर को ये बिल दिया जाएगा, ठीक है, उसको रेफर किया जाएगा उस स्टेट, अ, लेजिस्लेचर को। क्यों रेफर किया जाएगा, उस स्टेट लेजिस्लेचर से व्यूज लिए जाएँगे, ठीक है।
कंसर्न स्टेट को, स्टेट लेजिस्लेचर को बोला जाएगा पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करने से पहले कंसर्न स्टेट लेजिस्लेचर से उसके विचार मांग लिए जाएंगे, उसके व्यूज मांग लिए जाएंगे, उसके ओपिनियन मान, मा, मान लिए जाएंगे, मा, मांग लिए जाएंगे, सॉरी। नाउ स्टेप थ्री क्या है? That if the state legislature fails to express, अगर मान लो स्टेट लेजिस्लेचर फेल हो जाता है एक्सप्रेस करने में अपने व्यूज, तो कैसा माना जाएगा? जैसे वो एग्री कर रहा है इस बात से, उसको कोई आपत्ति नहीं है। अगर उसने अपने व्यूज नहीं दिए, अपने ओपिनियंस नहीं दिए स्टेट लेजिस्लेचर ने, तो ऐसा माना जाएगा जैसे कि वो एग्री कर रहा है, उसने एक्सप्रेस कर दिए हैं अपने व्यूज और वो एग्री कर रहा है इस चीज से। Now parliament is not bound to accept और act upon the views of the state legislature. हमने बस व्यूज मांगे हैं स्टेट लेजिस्लेचर से, पार्लियामेंट कहीं से भी कहीं तक बाउंड नहीं है कि वो जो है उन व्यूज पे एक्ट करे। स्टेट लेजिस्लेचर ने मान लो अगर दिए हैं कोई व्यूज तो उस पर पार्लियामेंट बाउंड नहीं है कि वो एक्ट करेगा, even if the state has submitted their views within a spe- specified time period. अब टाइम पीरियड में एक स्पेसिफाइड टाइम पीरियड दिया था व्यूज देने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए अपना ओपिनियन स्टेट लेजिस्लेचर को, उसने ओपिनियन दे दिया, बट यहाँ पे पार्लियामेंट बाउंड नहीं है। तो आर्टिकल थ्री में जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वो ये है कि क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाता है अगर किसी स्टेट को किसी स्टेट से मर्ज करना है या अलग करना है या इसका बाउंड्री को इंक्रीज करना है या डिमिनिश करना है, तो उस पर्टिकुलर केस में कोई भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट इनिशिएट कर सकता है, but only on the recommendation of president. और this is a catch here जो आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now in case of union territories, ये तो हमने स्टेट की बात कर ली, अगर हम बात करें यूनियन टेरिटरीज की, तो union territories it is not necessary to seek the view of legislature. तो वहां पे आपको लेजिस्लेचर के व्यूज की जरूरत नहीं है। किसके केस में? यूनियन टेरिटरी के केस में। बिल आने से पहले यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है यूनियन टेरिटरी स्टेट लेजिस्लेचर से, से व्यूज लेने की। नाउ आर्टिकल टू की अगर हम बात करें तो ये आपका आर्टिकल थ्री है। अब यहां पे थोड़ा डिफरेंस देखो, मैंने पहले भी डिफरेंस बताया, यहां पे देखो that article two is related to the admission और एस्टैब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट। सही मैंने बताया था कि पार्लियामेंट ध्यान रखना, आर्टिकल टू ध्यान रखना और ये बात ध्यान रखना, एडमिशन और एस्टैब्लिशमेंट, ठीक है, new states that are not the part of India. India के पार्ट नहीं है, उन्होंने एक नया स्टेट बनाया है, राइट, एक्वायर करके बनाया है, कोई फॉरेन टेरिटरी एक्वायर करके बनाया है, right. Now, thus, this article provides a power to create a new state that beyond, that is beyond, new state beyond that present territory. अपनी प्रेजेंट टेरिटरी से अलग से आप कोई स्टेट बना रहे हो, आपने कोई फॉरेन एक्वायर किया है, उससे बना फॉरेन टेरिटरी कोई एक्वायर करी है तो आपने नया स्टेट बनाया है, तो ये आर्टिकल टू उसकी बात करता है। Clear. Now on the other hand अगर हम आर्टिकल थ्री की बात करें तो आर्टिकल थ्री जो है वो डील करता है एस्टैब्लिशमेंट और creation of new states after the reorganization of existing states which are already part of India. दो स्टेट्स ऑलरेडी पार्ट है, हम मर्ज कर दे रहे हैं, या फिर एक स्टेट है हम उसको डिवाइड करके उसके दो अलग-अलग स्टेट बना दे रहे हैं, तो वो सारे स्टेट ऑलरेडी पार्ट है इंडिया के, उसको हम ऐसा कर रहे हैं। वो सारी चीजें हम कहां कर रहे हैं? आर्टिकल थ्री में कर रहे हैं। I hope it is clear. Now prior recommendation, जैसे मैंने बताया प्रायर रिकमेंडेशन आपकी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जरूरी है कौन से आर्टिकल के लिए?
आर्टिकल 3 के लिए जहां पे हम किसी एग्जिस्टिंग पार्ट ऑफ इंडिया को अलग कर रहे हैं, मर्ज कर रहे हैं, डिमिनिश कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, उसके एरिया को नाम चेंज कर रहे हैं, बाउंड्रीज को कोई इफेक्ट कर रहे हैं, इन सारी चीजों के लिए आपको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की रिकमेंडेशन की जरूरत है। बट आर्टिकल 2 के लिए आपको कोई रिकमेंडेशन की जरूरत नहीं है। No such provision is mandatory for article 2। Clear? Now talking about article 4, अब ये कहता है कि मान लो आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 में कुछ भी करने के लिए आपको अगर स्केड्यूल 1 और स्केड्यूल 4 को कुछ चेंजेस लाने पड़ रहे हैं ताकि आप आर्टिकल 2 और 3 को इफेक्ट दे सको, तो वो आप कर सकते हो। यहाँ पे पार्लियामेंट के पास ये पावर है। अब अगर प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाए आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 4 तक, एक छोटी सी ट्रिक जो मैं अपनाती हूं अपने को, मतलब अपने एग्जाम में मैंने अपनाई है ये ट्रिक, वो ये है कि आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 4 तक सब कुछ कौन कर रहा है? पार्लियामेंट कर रहा है। तो प्रीलिम्स में अगर अथॉरिटी से पूछा जाता है तो उस पर्टिकुलर केस में आंख बंद करके पार्लियामेंट लगा लेना। आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 4 सब कुछ पार्लियामेंट ही कर रहा है वहां पे। क्लियर? नाउ यही बात बता रखी है यहाँ पे आर्टिकल 4 में कि उसको इफेक्ट देने के लिए आप जो है आ, आ, क्या कहते हैं अमेंडमेंट कर सकते हो स्केड्यूल 1 और स्केड्यूल 4 में इफेक्ट देने के लिए आर्टिकल 2 और आर्टिकल 4 को। Now look at this picture, ठीक है। अब ये पिक्चर बात बेसिकली कर रहा है टेरिटोरियल लिमिट्स की, ठीक है, जो हम टेरिटोरियल कहते नहीं है 12 नॉटिकल माइल्स, 200 नॉटिकल माइल्स, तो वो बात है क्या बेसिकली। अब देखो पहली बात तो फोर्टिएथ अमेंडमेंट ध्यान रखना, ठीक है, फोर्टिएथ अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पे देखो ये जो लाइन आपको दिख रही है, ये जो डॉटेड लाइन आपको दिख रही है, that is the base line, ठीक है। तो आपका जो टेरिटोरियल वाटर है वो उसको आप कौन से एरिया तक कहोगे? ये कहता है कि इस बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल्स, ये आपको दिख रहा होगा पॉइंटर यहाँ पे स्क्रीन पे, इससे जो है 12 nautical miles is territorial water, और इसी बेस लाइन से 200 nautical miles is exclusive economic zone. इसके अलावा जो है यहाँ पे कॉन्टिनेंटल शेल्फ, शेल्फ आ जाता है और इसके बियॉन्ड जो है आपका इंटरनेशनल वाटर आ जाता है। एग्जाम में अगर पूछे तो बस ये 12 नॉटिकल माइल्स और 200 nautical miles in case of exclusive economic zone ध्यान रखना, और ये पिक्चर ध्यान रखना, इसलिए लैंड है आपका, ठीक है, ये लैंड है, यहां से दिया जा रहा है, ऊपर यहां से किया जा रहा है। क्लियर? नाउ मूविंग अहेड, जो आपका ये टेरिटोरियल वाटर है या फिर जो electron exclusive economic zone zone है, shall become the part of the state और you can say the union territory, even अगर कोई भी लिस्ट नहीं है, ठीक है। अगर मान लो इनको सेपरेटली लिस्ट डाउन नहीं कर रखा है तो भी ये इंडिया का ही पार्ट माने जाएंगे, ठीक है। अब अगर आपने आईपीसी देखा होगा तो आईपीसी में हम देखते हैं आपका टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन जब हम पढ़ते हैं, extra territorial jurisdiction, intra territorial jurisdiction, जब हम वो पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि भाई कोई सी है, ठीक है, मान लो कोई सी जा रही है और वो अगर हमारे इंडियन टेरिटरी की वाटर में है तो हम उसको, हम देखते हैं ना उस पर कोई क्राइम हुआ तो फिर हम उसको सू करते हैं, राइट, उसके खिलाफ उसको एक ऑफेंस मानते हैं और उसको सू करते हैं। तो ये बेसिकली तभी काम आता है आपका ये 12 नॉटिकल माइल्स और 200 इकोनॉमिक जो जोन है उसका।
अब यहाँ पे ये कहता है कि उसको हम क्या मानेंगे, पार्ट मानेंगे, इवन दो कोई सेपरेट स्केड्यूल में लिस्टिंग नहीं कर रखी है या फिर स्केड्यूल 1 और 4 में नहीं बता रखा है, तो भी हम उसको अपना पार्ट मानेंगे। किसको? टेरिटोरियल वाटर को, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को, shall become the part of state और union territory in the absence of any listing of them separately in Schedule 1 or Schedule 4. Clear? Now the difference between the territorial sea or exclusive economic zone is that the first confer the full sovereignty. अब यहाँ पे डिफरेंस क्या है, देखो ये थोड़ा डिटेल में हो गया लेकिन समझ लो, अभी समझ लोगे तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे कहता है कि टेरिटोरियल वाटर और आपका जो ये इकोनॉमिक जोन है इसमें डिफरेंस क्या है। तो जो टेरिटोरियल वाटर है ना उसके पास फुल सोवरेंटी है ओवर द वाटर, ठीक है, पूरी सोवरेंटी है उसकी। बट अगर हम बात करें इकोनॉमिक जोन की, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की, that only have sovereign rights, उसके पास सिर्फ और सिर्फ सोवरेन राइट्स है। पहले वाले के पास टेरिटोरियल वाटर के पास क्या है, पूरी सोवरेंटी है, ठीक है, पूरी सोवरेंटी है। बट इकोनॉमिक जोन में सिर्फ और सिर्फ सोवरेन राइट है, which refers to the coastal state rights below the surface of the sea, जैसा मैंने आपको भी पिक्चर में दिखाया। सो दिस, दिस वाज पार्ट 1 जिसमें आपकी बात करी गई है, uh, क्या कहते हैं, टेरिटरीज के बारे में, यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज के बारे में। Now moving ahead to part 2, that is citizenship. अब सिटीजनशिप बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखो यार, सिटीजनशिप में इंपॉर्टेंट जो चीजें आज जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो जॉट डाउन कर लेना। दैट सिटीजनशिप जो है, पहली बात तो वो आपका कहां पे दे रखा है, यूनियन लिस्ट में फॉल करता है। Citizenship is listed in union list under the Indian constitution and thus is an exclusive jurisdiction of the parliament. इस पे जो है पार्लियामेंट का एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन है। क्लियर? तो ये यूनियन लिस्ट में फॉल करता है, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पे Indian Constitution में कहीं पे भी आपको ऐसी डेफिनेशन नहीं मिलेगी जो बात करती है कि डिफाइन कर रखा है कि भाई सिटीजनशिप डिफाइन कर रखी है, ऐसा कहीं पे भी नहीं है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज भी दिखाऊंगी। हम जितने भी लॉ, अ, ग्रेजुएट्स हैं या जिन्होंने भी बेयर एक्ट देखी होगी, बहुत सारे लोगों ने देखी होगी बेयर एक्ट, तो हम हमेशा क्या देखते हैं कि जैसे कोई बेयर एक्ट खोलो तो पहला सेक्शन किसकी बात करता है, शॉर्ट टाइटल एक्सटेंड कमेंसमेंट की, ठीक है, उसके बाद डेफिनेशन क्लॉज आ जाता है, फिर कुछ एक्ट्स में आपके सेविंग क्लॉजेस दे रखे हैं। बट Constitution में ऐसा नहीं है। Constitution में ये सारी चीजें आपके 394, 393 में दे रखी है। तो Constitution का शॉर्ट टाइटल एक्सटेंड कमेंसमेंट पूछ लिया जाए तो वो दे रखा है आपका बिल्कुल लास्ट में, दैट इज 393 एंड 394। और Constitution जब आया था ना फोर्स में, तो कुछ आर्टिकल इसके पहले आ गए थे और कुछ आर्टिकल बाद में आए थे, और वो भी हम डिस्कस करेंगे लास्ट में, जब हम उस आर्टिकल की तरफ पहुंचेंगे तो हम उसको डिस्कस करेंगे। एनीवेज, यहाँ पे ये पार्ट 2 में फॉल करता है और आर्टिकल 5 से लेके 11 तक बात करता है सिटीजनशिप की। नाउ जो दूसरे provisions हैं, जैसे मैंने बताया कि unlike the other provisions which came into being on 26 January 1950, these articles were in force on 26 November 1949 itself when the Constitution was adopted. तो जिस दिन Constitution अडॉप्ट किया गया था उस दिन कुछ आर्टिकल्स को क्या कहते हैं हमने ले लिया था, वो फोर्स में आ गए थे, बट कुछ आर्टिकल्स बाद में फोर्स में आए। तो ये वाला जो आर्टिकल है वो जब Constitution अडॉप्ट हुआ था नवंबर 26 1949 को, तो ही ये फोर्स में आ गया था। नाउ आर्टिकल 5 किसकी बात कर रहा है? आर्टिकल 5 बात कर रहा है बेसिक सी चीज की, that the citizenship on commencement of the Constitution, कि जब Constitution कमेंस हुआ, जब Constitution लागू हुआ, लगना शुरू हुआ Constitution, उस टाइम पे ही सिटीजनशिप की बात कर रहा है। तो ये कहता है कि सिटीजनशिप में all those domiciled and born in in India were given citizenship. भाई जो भी कोई देश में पैदा हुआ, इंडिया में पैदा हुआ, उसको सिटीजनशिप मिल गई, आराम से मिल गई। नाउ यहाँ पे कहता है even though those who are not domicile but born in India, जो डोमिसाइल नहीं है बट इंडिया में बॉर्न हुए हैं, but either of whose parent was born in India, जिसके माँ बाप इंडिया में बॉर्न हुए हैं उनको भी यहाँ पे सिटीजनशिप कंसिडर किया गया, उनको भी इंडियन सिटीजन कंसिडर किया गया है। Anyone who had been ordinary resident for more than 5 years, कोई भी 5 साल, अब ये है कैच वर्ड यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट, कि कोई भी ऑर्डिनरी पर्सन जो 5 साल से ज्यादा रहा है उसको भी वो अप्लाई कर सकता है सिटीजनशिप के लिए, ठीक है, वो इंडिया में सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकता है। नाउ आर्टिकल 6 किसकी बात करता है? It provides the right for of the citizenship of certain person who migrated to India from Pakistan. अब कुछ लोग इंडिया, पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट कर गए, उसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे बात हो रही है, बट अगेन प्रीलिम्स के लिए it is not very much important. Citizenship से क्वेश्चन आता है तो आर्टिकल 5 से ही आता है, बस ये ध्यान रखना। आर्टिकल 6 में बात कर रखी है कि जो लोग पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट हो गए। Now since independence was preceded by partition and migration, partition हुआ, ठीक है, लोग माइग्रेट करे, आर्टिकल 6 में लेट डाउन कर दिया that anyone who migrated before 19th July 1949, जो इस डेट से पहले माइग्रेट कर गए, would automatically will become an Indian citizen, वो अपने आप ही इंडियन सिटीजन हो जाएंगे। जो लोग पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट हो गए इस डेट से पहले, वो ऑटोमेटिकली क्या होंगे, इंडियन सिटीजन होंगे। If either of his parents, अगर उसको कोई भी माँ बाप जो है या ग्रैंड पेरेंट्स जो है वो इंडिया में बॉर्न हुए हैं तो, right. But those who enter after this date need to apply for the citizenship. तो अगर मान लो उस डेट के बाद कोई माइग्रेट हुआ, उसका क्या होगा, तो उसको अप्लाई करना पड़ेगा, उसको रजिस्टर करना पड़ेगा। Clear? Uh, a very good evening to everyone. Uh, okay, अच्छा, I want to tell you one interesting thing also. देखो आज मैं ना बहुत खुश हूं, मैं आज सुपर अल्ट्रा मेगा प्रो खुश हूं। बिकॉज पूछो क्यों खुश हूं, द रीजन इज कि आप सबने इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया हमें कि StudyIQ Judiciary का चैनल जो है 3 लाख सब्सक्राइबर पे पहुंच गया। So I really want to thank all of you from the bottom of my heart. इसलिए मैं बहुत खुश हूँ, इसी खुशी में मैं आपको पूरा Indian Constitution पढ़ा दूंगी आज, राइट। बस मुझे मोटिवेट रखने के लिए यहाँ पे थम्स अप आने चाहिए और आ, बहुत से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोग वॉच करने चाहिए सेशन को, और मेरा जो है जोश हाई रहेगा और आप लोगों का भी जोश हाई होना चाहिए मेरे साथ साथ, राइट। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैम तो पढ़ा रही है इतने हाई जोश से और स्टूडेंट जो है बस ओ हो कब खत्म होगा, या फिर सुन ही नहीं रहे हैं या फिर मार्क नहीं कर रहे हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। So do not miss it miss it out. Thank you so much. चलो now come back to the session, come back to the business. बहुत सारा पढ़ना है, अभी तो सिर्फ आर्टिकल सिक्स पे पहुंचे हैं। एनीवेज, अब यहाँ पे ये ध्यान रखना, इस डेट से पहले जो हो गए उनको ऑटोमेटिकली मान लिया जाएगा इंडियन सिटीजन, इंडियन सिटीजन अगर उनमें से किसी के माँ बाप या फिर दादा परदादा जो है इंडिया में पैदा हुए हैं तो, राइट। नाउ आर्टिकल सेवन जो है वो प्रोवाइड करता है rights of citizenship of certain migrate to Pakistan. अब जो लोग इंडिया से पाकिस्तान माइग्रेट हो रहे हैं उनके लिए यहाँ पे कुछ कंडीशन दे रखी है, that is not very much important for the examination and you can skip that part, right. Now article eight क्या कहता है? That right of citizenship of certain persons of Indian origin residing outside India. जो लोग इंडिया के बाहर रह रहे हैं बट है इंडियन ओरिजिन के, पैदा इंडिया में हुए हैं, तो अगर ऐसा कोई पर्सन है जो इंडियन ओरिजिन का है, जो रिसाइड कर रहा है इंडिया के बाहर, who either of whose parents या फिर grand, uh, grandparents are born in India, या उसके पेरेंट्स या फिर उसके दादा दादी नाना नानी कोई पैदा हुआ है इंडिया में, could register himself or herself as an Indian citizen with Indian diplomatic mission. ठीक है, तो वो अपने आप को रजिस्टर कर सकता है। नाउ आर्टिकल नाइन जो है, पीडीएफ कहाँ मिलेगी, पीडीएफ कहाँ मिलेगी? ओके, सो पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का नाम है श्रीमी श्रीवास्तव, वहां पे आपको इसकी पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, चलो नाउ आर्टिकल नाइन किसकी बात करता है? आर्टिकल नाइन बात कर रहा है कि अगर मान लो किसी पर्सन ने वॉलंटरली एक्वायर कर ली है सिटीजनशिप किसी फॉरेन कंट्री की, ठीक है, तो फिर वो इंडिया का सिटीजन नहीं मानेगा। जाओ भाई जाना है तो अगर फॉरेन कंट्री की सिटीजनशिप आपने एक्वायर कर ली है तो आप अब इंडियन सिटीजन नहीं माने जाओगे। And this article nine is important for the prelims examination, right. Now talking about article ten, It says that every person who is or deemed to be citizen of India under any foregoing provision of part uh, of this particular part shall, subject to the provision of any law may be made by parliament, continue to be citizen. तो अगर पार्लियामेंट कोई लॉ बनाता है उस लॉ को ध्यान में रखते हुए वो कंटिन्यू करेगा uh, to be a citizen. Now again article eleven क्या बात करता है? Empowers the parliament to make any provision with respect to the acquisition और टर्मिनेशन ऑफ द सिटीजनशिप। अब भाई सिटीजनशिप को टर्मिनेट करना है, एक्विजिशन की बात है या कोई भी मैटर उससे रिलेटेड है, तो उस पर्टिकुलर केस में पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है। तो ये बात ध्यान रखना कि आर्टिकल वन से लेके आर्टिकल इलेवन तक, जिसमें हमने यूनियन एंड टेरिटरी पढ़ लिया और साथ में सिटीजनशिप पढ़ लिया, उसमें सब कुछ कौन कर रहा है? पार्लियामेंट कर रहा है। प्रीलिम्स में आग बंद करके पार्लियामेंट मार्क करके चले आना, सही हो जाएगा आंसर, राइट। इस तरीके से आप याद रख सकते हो। Now talking about your fundamental rights. अब fundamental rights आने वाला है, अगेन जस्ट कीप योर बिल्कुल मोमेंटम हाई और अपना जोश हाई रखो। अच्छा, प्रीलिम्स में अगर ये पूछ ले तो किस तरीके से आप एक्वायर कर सकते हो इंडियन सिटीजनशिप, तो ये चार तरीके होते हैं, either by birth, descent, registration और न्यूट्रलाइजेशन। और कोई ये जो provisions हैं उसके लिस्ट दे रखे हैं आपके इंडियन सिटीजन एक्ट में 1955 के। क्लियर? नाउ अब देखो आर्टिकल, अ, आपका 12 से लेके पूरा 35 तक जो बहुत इंपॉर्टेंट है, fundamental rights की बात करता है, मौलिक अधिकारों की बात करता है कि भाई ये हमारे अधिकार हैं, ये हमारे fundamental rights हैं, इनको अगर वॉयलेट किया तो अच्छा नहीं होगा, राइट, इजंट इट? इसीलिए अगर कोई भी फंडामेंटल राइट वॉयलेट करता है, किसी भी इंसान को आप डिटेन कर देते हो, या फिर आप जो है ठीक से जो लोअर अथॉरिटी है वो ठीक से काम नहीं करती है, अपनी पब्लिक फंक्शंस को डिस्चार्ज नहीं करती है, तो we know that we have a right to file a writ, right? हम रिट डाल सकते हैं। अब देखो आर्टिकल, अ, जो पा-, पार्ट 3 जो fundamental rights की बात कर रहा है आर्टिकल 12 से। अब यहाँ पे इसको हम क्या कहते हैं, मैग्ना कार्टा कहते हैं, मैग्ना कार्टा कहते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, ध्यान रखना। पार्ट 3 ऑफ Indian Constitution को हम डिस्क्राइब करते हैं मैग्ना कार्टा के तरीके से। और जो बी आर अंबेडकर जी थे ना, इन्होंने कहा जो ये पार्ट 3 है ना, ये सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज पार्ट है। तो ये अगर कभी क्वेश्चन आ जाए, कोई स्टेटमेंट आपको आ जाए कि किसने ये बात कही है, जो पार्ट 3 है it is the most criticise part, तो यू कैन मार्क कि उसका आंसर करेक्ट क्या है, B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ji ने कहा कि सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज पार्ट है आपका फंडामेंटल राइट, राइट। नाउ अब हम बात करेंगे, अ, फंडामेंटल राइट। यहाँ पे 6 fundamental rights हैं आपको, right to freedom, right to free equality, exploitation, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right, and, uh, right of educational remedies. And these fundamental rights are given under Part 3, Article 12 to 35 of Indian Constitution. ये बेसिक सी बात जो सबको ही पता होगी, आई होप सबको आती होगी। अब पहले क्या था, जब Constitution था ना, तो यहाँ पे 7 fundamental rights थे। फिर जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको हटा दिया गया, ठीक है, उसको हटा दिया गया। तो जब फंडामेंटल, जब इनिशियली Indian Constitution में 7 fundamental rights थे जो बोरो किए गए थे, कहां से fundamental rights कहां से बोरो किए गए हैं, यूएसए से बोरो किए गए हैं। But the right to property was dropped from the Constitution. Can anyone, can anyone tell me कि कौन से अमेंडमेंट से राइट टू प्रॉपर्टी को हटाया गया? Anyone can tell me कि कौन से अमेंडमेंट से हटाया गया right to property fundamental right से? चलो एट प्रेजेंट अगर आपसे ये सवाल आ जाए जेएलओ में या फिर हरियाणा एडीए में कि टोटल कितने fundamental rights हैं, तो 6 टोटल fundamental rights हैं। Anamika, very nice and you deserve a clapping, very nice. Forty second, forty fourth amendment से हटाया गया, राइट। नाउ फंडामेंटल राइट जो है वो आपका पार्ट 3 में दे रखा है, आर्टिकल 12 से 35 तक, ये ध्यान रखना, ठीक है। पार्ट 3 को हम मैग्ना कार्टा कहते हैं। और मैग्ना कार्टा है क्या basically? It is nothing, it is a charter of rights जो आपका इशू किया गया था किंग जॉन द्वारा, किंग जॉन, अ, ऑफ इंग्लैंड, इन्होंने जो है इशू किया था एक चार्टर ऑफ राइट्स, उसमें लिखे हुए राइट्स लिखे हुए थे।
It is a first written document relating to the fundamental rights of the citizen. That is what is Magna Carta. तो हमारे, अ, Indian Constitution में जो आपका पार्ट 3 है उसको हम मैग्ना कार्टा कहते हैं, ठीक है। Now these are the rights, again everyone might be knowing it. यहाँ पे लिखा है राइट टू इक्वालिटी कौन से कौन से आर्टिकल से है, आर्टिकल 14 से लेके 18 तक, 19 से 22 बात करता है राइट टू फ्रीडम की, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन दे रखा है आर्टिकल 23 24 में, रिलीजन 25 से लेके 28 तक, cultural and educational right article 29 से 30 तक, और आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज दे रखी हैं आर्टिकल 32 में। ना ओरिजिनली जैसे मैंने बताया कि 7 थे, फिर एक हटा दिया गया राइट टू प्रॉपर्टी, उसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से हटा दिया गया राइट टू प्रॉपर्टी को। अब राइट टू प्रॉपर्टी अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में तो that is a legal right given under article 300 A under part 12। तो पार्ट 12 में आर्टिकल 300 ए में उसको हमने एक लीगल राइट की तरह रिकॉग्नाइज किया गया है। अब अगर आपसे प्रीलिम से पूछा जाए कि right to property is a fundamental right और a legal right, the correct answer to the question will be it is a legal right. इसको क्या कहोगे? लीगल राइट कहोगे। Now coming to article 12, define state. State क्या है, स्टेट किसको कहोगे आप? तो यहाँ पे साफ साफ बताया कि government और पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, स्टेट को डिफाइन किया गया यहाँ पर, ठीक है, government और पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, government और स्टेट लेजिस्लेचर्स, ठीक है, all local authorities and other authorities in India under the control of the government of India. अब यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे उन्होंने लिखा अदर अथॉरिटीज और लोकल अथॉरिटीज, बहुत ही ज्यादा वेगनेस हो गई, ठीक है। अगेन अब वाइडर कॉनोटेशन का वर्ड है, किसको आप कहोगे अदर अथॉरिटीज, किसको कहोगे लोकल अथॉरिटीज। तो यहाँ पे कहा कि जो अदर अथॉरिटीज है इंडिया में, जो किसके कंट्रोल और, अ, गवर्नेंस के, किसके कंट्रोल के अंडर है, government of India के कंट्रोल के अंडर है, उनको आप जो है अदर अथॉरिटीज और लोकल अथॉरिटीज कहोगे। ना देखो यार, ये एक बहुत ही डिटेल कंसेप्ट है, बट आपको मैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बता दूँ कि कुछ केस जो आप जॉट डाउन कर सकते हो जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, दैट जैसे कि जो आपका राजस्थान इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है, ठीक है, राजस्थान इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड हो गया, ओएनजीसी हो गया, राइट, साथ में कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो गई, एलआईसी हो गया, ये सब आपका अदर अथॉरिटीज में आता है। अब प्रीलिम्स में किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, आपको एक ऑप्शन दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इसमें से कौन सा अदर, अदर अथॉरिटी है कौन सा नहीं है, राइट। तो उसमें से आपको लिस्ट में निकालना पड़ेगा। तो अपने बेयर एक्ट में अभी जॉट डाउन कर दो कि LIC, ONGC, Rajasthan electronic electricity board और आपका, अ, कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये सब आपका अदर अथॉरिटीज में फॉल करता है। अब इसका एक लैंडमार्क केस है, that is R D Shetty versus International Airport Authority. अब इस केस में जो है कुछ गाइडलाइंस दी गई कि अगर 51% से ज्यादा शेयर होल्ड करेंगे, कंट्रोल में रहेगा, सुपरविजन में रहेगा government के, तो उसको आप जो है अदर अथॉरिटी के कैटेगरी में फॉल करोगे। अब again we are not going in so much detail because rapid revision है ये, बट ये ध्यान रखना है कि ये जो लैंडमार्क केस जो इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन का उसको ध्यान रखना, ठीक है। जैसे कि एक केस है आपका That is Chandramohan Khanna case. अब इसमें एनसीईआरटी को लेके बवाल हुआ कि भाई क्या वो स्टेट मानोगे या फिर नहीं मानोगे एनसीईआरटी को, तो बताया गया कि भाई एनसीईआरटी जो है वो स्टेट नहीं कंसीडर किया गया इस पर्टिकुलर केस में, and that is important, right. Similarly आपका Zee Telefilm versus Union of India, इसमें भी आपका बीसीसीआई को लेके बहुत सवाल हुए कि बीसीसीआई स्टेट है या फिर नहीं, तो यहाँ पे भी ये होल्ड किया गया कि बीसीसीआई स्टेट नहीं है। ये कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं जो आपको पढ़ना जरूरी है, एग्जाम के लिए रेलिवेंट है, right. Now moving ahead to article number 13। अब आर्टिकल नंबर 13 क्या कहता है? देखो आर्टिकल नंबर 13 कह रहा है कि मान लो, देखो पहला क्लॉज इसका क्या कहता है कि जो भी कोई प्री एग्जिस्टिंग लॉज हैं, जो भी कोई Constitution के कमेंसमेंट से पहले वाले जो भी कोई लॉज हैं, अगर वो इनकंसिस्टेंट है फंडामेंटल राइट से, तो वो उनको हम क्या मानेंगे, वॉइड मानेंगे। तो पहला क्लॉज जो ये कहता है, अगर आप बेयर एक्ट, अगर आपके पास बेयर एक्ट हो और अगर आप देख सकते हो, just a minute, I will show you the Bare Act, I will show you the Bare Act. See this is the Bare Act, ठीक है, I hope you can see it. अगर आप आर्टिकल, uh, 13 को देखो, इंपॉर्टेंट है, वहां पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बतानी है, आप मुझे वहीं पे मार्क कर लेना। देखो आर्टिकल 13 का क्लॉज 1 क्या कहता है, that all laws in force in the territory of India, ठीक है, immediately, I hope it is visible, ठीक है, अब, अब ठीक है, चलो आई होप आपके पास भी होगी यार बेयर एक्ट तो। एनीवेज क्या कहता है कि all laws in force in territory of India immediately before the commencement of the constitution in so far as they are inconsistent with the fundamental rights, कि जब वो भाई इनकंसिस्टेंट है फंडामेंटल राइट्स से, तो यहाँ पे कहता है कि जो सारे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल एग्जिस्टिंग लॉज हैं, दैट इज लॉज जो इन्फोर्स हुए हैं immediately before the commencement of the constitution, shall be considered void, उनको वॉइड मानोगे। अब क्या इनको वॉइड एबिनिशियो मानोगे? नहीं, इनको आप वॉइड एबिनिशियो नहीं मानते हो, और ये आपके प्रोस्पेक्टिव होते हैं nature, they are not retrospective in nature, they are prospective in nature, कि भाई कमेंसमेंट के आने के बाद अगर जो प्री एग्जिस्टिंग लॉज हैं अगर वो फंडामेंटल राइट के साथ इनकंसिस्टेंट हैं, अगर वो नहीं जा-, जाते हैं फंडामेंटल राइट्स को वॉयलेट करते हैं, तो उस पर्टिकुलर केस में उनको आप वॉइड मानोगे। क्लॉज 2 में क्या बताया यहाँ पे, क्लॉज 2 कहता है कि स्टेट कोई भी ऐसे लॉ नहीं बना सकता जो फंडामेंटल राइट के साथ इनकंसिस्टेंट हो after the commencement of the constitution. और अगर वो बनाता है, अगर स्टेट ऐसे कोई लॉज बनाता है जो फंडामेंटल राइट के साथ इनकंसिस्टेंट होंगे, तो वो आपके वॉइड माने जाएंगे, तो वो आपके वॉइड माने जाएंगे। ये आपका क्लॉज 2 में बता रखा है। और यहाँ पे क्लॉज 3 में सबको, सबको, अ, यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, चाहे वो ऑर्डिनेंस हो, लॉ हो, या फिर कोई, कोई भी चीज़ हो, सारी चीज़ें आपको इंक्लूड करके, बाय लॉज हो, रूल्स हो, रेगुलेशन हो, वहां पे लॉ की डेफिनेशन में यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर रखी है। क्लियर? नाउ According to article 13, all laws that are violative of fundamental rights shall be void. उनको क्या मानोगे आप? वॉइड मानोगे। Now here they have expressed the provision for judicial review. अब यहीं पे आपका जुडिशियल रिव्यू का भी कंसेप्ट आता है, यहीं पे आपका डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स भी आती है, डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी भी आती है, वो सब हम डिस्कस करेंगे। Now the Supreme Court, the honourable Supreme Court and honourable High Court can declare any law unconstitutional. यहां पे कह रहा है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो है किसी भी लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहरा सकती है इस ग्राउंड पे कि वो वॉयलेटिव है फंडामेंटल राइट के। आर्टिकल 13 जो है talks about not only just law, और यहाँ पे थर्ड क्लॉज में लॉ के अंदर सब चीजें आ गई, ऑर्डिनेंस आ गया, रूल्स आ गए, रेगुलेशंस आ गए, बायलॉज आ गए, सारी चीजें यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर दी, चाहे वो नोटिफिकेशन हो, सारी चीजें इनकॉर्पोरेट कर दी, राइट। नाउ अगर हम बात करें अमेंडेबिलिटी ऑफ fundamental rights की, तो यहाँ पे कहता है कि अगर कोई भी चेंजेस हैं fundamental rights में, ठीक है, रिक्वायर अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अगर कोई भी चेंजेस करने हैं फंडामेंटल राइट में तो उसमें आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाना पड़ेगा जो दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट उसको पास करें। That constitutional amendment should be pass by both the house of parliament, और जो ये अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल होगा should be pass by special majority of the parliament, और उसको जो है स्पेशल मेजॉरिटी के साथ पारित होना चाहिए वो, तभी आप जो है कुछ चेंजेस कर सकते हो फंडामेंटल राइट में। नाउ स्पेशल मेजॉरिटी क्या होती है, सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है, वो हम डिस्कस करेंगे जब हम आर्टिकल 368 को डिस्कस करेंगे, right. Now as per the constitution, अगर हम क्लॉज 2 की बात करें, जैसे मैंने बताया कि कोई भी स्टेट ऐसा कोई भी लॉ नहीं बनाएगी जो इनकंसिस्टेंट होगा फंडामेंटल राइट से, अगर बनाती है तो वो लॉ को आप क्या कहोगे, वॉइड कहोगे। नाउ ये क्वेश्चन कि क्या constitutional amendment can be termed as law और नॉट, कि क्या हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को लॉ कह सकते हैं। नाउ दिस क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज्यादा केसेस में आया। अब यहां पे कहता है that, uh, that in Sajjan Singh case, अब यहाँ पे केस लॉ की एक लाइन, टाइमलाइन समझो। सज्जन सिंह केस 1965 में क्या हुआ, अब यहाँ पे क्वेश्चन पहले समझ लो। क्वेश्चन ये कह रहा है कि क्या constitutional amendment act be term as a law, आप उसको लॉ कह सकते हो या फिर नहीं कह सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को क्या आप लॉ कह सकते हो या फिर नहीं कह सकते हो। अब ये क्वेश्चन जब सज्जन सिंह वाले केस में आया 1965 में, the Supreme Court held that parliament can amend any part of the constitution including fundamental right. Sajjan Singh में क्या कह दिया कि भाई पार्लियामेंट के पास ये अधिकार है कि वो जो है अमेंड कर सकती है किसी भी पार्ट को कॉन्स्टिट्यूशन के, उसमें आपका फंडामेंटल राइट भी आता है। नाउ बट 1967 में सुप्रीम कोर्ट ने इस इंस्टेंस को रिवर्स कर दिया and taken its earlier when it in the verdict of Golaknath case. अब गोलकनाथ केस आया तो उसमें उन्होंने कह दिया कि fundamental right can not be amended. पहले उन्होंने सज्जन सिंह में क्या कहा कि फंडामेंटल राइट भी अमेंड हो सकते हैं, पार्लियामेंट के पास ही पावर है, वो अमेंड कर सकती है। फिर गोलकनाथ वाले केस में यहाँ पे इस इंस्टेंस को रिवर्स कर दिया वर्डिक्ट देकर, सो गोलकनाथ वाले केस में और इस पर्टिकुलर केस को प्रोस्पेक्टिव ओवररूलिंग केस के नाम से भी जाना जाता है, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप fundamental rights को अमेंड नहीं कर सकते। And then in the year 1973 एक लैंडमार्क जजमेंट आया 13 जजेस के बेंच के साथ, that is the name of the case is Kesavananda Bharati case. अब इस केस में कहा गया, वहाँ जहाँ सुप्रीम कोर्ट ने कहा although no part of the constitution, अब now just just read this particular paragraph that in 1973 the landmark judgment ensued in the Kesavananda Bharati cases case where the Supreme Court held that although no part of that constitution including fundamental right was beyond the parliament's amending power, वो beyond नहीं है parliament amending power के, but यहाँ पे बात हुई आपके बेसिक स्ट्रक्चर की। Now basic structure of the constitution could not be abrogated even by the constitutional amendment. अब यहाँ पे इस पूरे केस से पूरी तस्वीर साफ हो गई कि fundamental rights को, ठीक है, आप अमेंड नहीं कर सकते, ठीक है, basic structure of the constitution को आप टेक अवे नहीं कर सकते, आप उसको हटा नहीं सकते, अब्रोगेट नहीं कर सकते, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से भी आप कुछ नहीं कर सकते। Now this is the basis in Indian law in which judiciary was strike down any amendment pass by the parliament that is in conflict with the basic structure of the constitution. Now ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, अब ये क्वेश्चन आता है कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है। इसमें अगेन ऑनरेबल जस्टिस खन्ना ने एक अपना मिडिल व्यू लिया था यहाँ पे और उन्होंने बताया था कि भाई लिस्ट डाउन भी किया था कि क्या क्या चीजें आपकी बेसिक स्ट्रक्चर में आएँगी, सेकुलरिज्म हो गया, जुडिशियल रिव्यू हो गया, and lot many things were there. अब यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में एक पूरी लिस्ट है, बट देन अगेन वो एग्जॉस्टिव नहीं है, वो आपकी लिस्ट जो है एग्जॉस्टिव नहीं है। अब 1981 में सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा से डॉक्ट्रिन ऑफ जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन है उसके बारे में बताया। It drew a line of demarcation, एक लाइन खींच दी as April 24, 1973, that is the date of the Kesavananda Bharati judgment, and held that it should not be applied retrospectively. इसको आप retrospectively apply नहीं करोगे to open the validity of any amendment of the constitution which took place prior to the, prior to this particular date. तो ये कहता है कि भाई 24 अप्रैल से पहले जो कुछ हुआ है उसको आप दोबारा पलट के नहीं देखोगे, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को कोई चेक नहीं करेगा क्योंकि ये रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं होता है, ठीक है, जजमेंट है आपका वो रेट्रोस्पेक्टिव अप्लाई, अप्लाई नहीं किया जाएगा। Now talking about doctrine of severability, अब ये कहता है कि मान लो कोई लॉ है, ठीक है, अब मान लो ये एक लॉ है और ये जो इतना पार्ट जो है इस लॉ का ये ऑफेंडिंग है, ठीक है, इतना पार्ट ही जो है ऑफेंडिंग है। अब ये कहता है कि इतने पार्ट को अगर हम हटा देते हैं, सिवियर कर देते हैं, ठीक है, अगर हमने इसको सिवियर कर दिया और ये इंडिपेंडेंट फुटिंग पे खड़ा रहता है तो आप इस पूरे को वॉइड नहीं कहोगे, इतने से ऑफेंडिंग वाले पार्ट को ही वॉइड कहोगे। लेकिन अगर मिक्सचर ज्यादा है और सेपरेट नहीं हो सकता तो फिर उसको आप इनवैलिड कह दोगे, राइट। सिंपल सी बात डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी की कहता है कि ये कह रहा है कि अगर मान लो कोई भी ऑफेंडिंग प्रोविजन है, जो ऑफेंडिंग प्रोविजन को हटा दिया जा सकता है और हटाने के बाद ये ये लॉ जो है वो इंडिपेंडेंट सेपरेट फुटिंग पे खड़ा रहेगा, अब वो जो है वैलिड माना जाएगा, तो उस पर्टिकुलर केस में पूरे को वॉइड नहीं कहोगे, इसको सीवियर कर दोगे, जो ये खराब पार्ट है, जो ये ऑफेंडिंग पार्ट है उसको सीवियर कर दोगे और बाकी को आप वैलिड मानोगे। इतनी सी बात आपकी डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी में कही गई है। Now this is a doctrine that protects the fundamental right enshrined under the constitution and it is also known as doctrine of severability.
सिवेबिलिटी का बेसिकली मतलब ये है कि आप इसको सिवियर कर दो, उसको अलग कर दो, तो जो ऑफेंडिंग वाला पार्ट है उसको अलग कर दो और जो सही पार्ट है उसको अगर अवेलेबल है, अगर वो क्या कहते हैं इंडिपेंडेंट फुटिंग में रह सकता है तो उसको आप, अ, अलाउ करोगे, उसको आप वैलिड मानोगे, right. Now it is mention under article 13 according to which all laws that were enforced in India before the commencement of the constitution inconsistent with the fundamental rights shall to the extent of that inconsistency be void. तो जिस हद तक वो इनकंसिस्टेंट है उस हद तक उस पार्ट को, जितना पार्ट उसका इनकंसिस्टेंट है उसको आप वॉइड डिक्लेयर कर दोगे। Now this implies that only the part of the statute, जो उतना ही पार्ट स्टैट्यूट का जो इनकंसिस्टेंट है, जो ऑफेंडिंग पार्ट है, shall be deemed to be void. पूरे स्टैट्यूट को आप वॉइड नहीं कह दोगे, जितना पार्ट सिर्फ और सिर्फ जो है, अ, ऑफेंडिंग है उसको ही आप इनवैलिड कहोगे, not the whole statute. Only those provision which is inconsistent with the fundamental उसको ही आप वॉइड कहोगे, सबको वॉइड नहीं कह दोगे, पूरे स्टैट्यूट को आप वॉइड नहीं कहोगे। Now doctrine of eclipse, again बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रिन है ये आपकी। ये कहता है ये सिर्फ और सिर्फ अप्लाई होता है प्री कॉन्स्टिट्यूशन लॉज पे, पहली बात ध्यान रखो, प्री कॉन्स्टिट्यूशन लॉज पे अप्लाई होता है। इसका एक इंपॉर्टेंट केस है Bikaji Narayan versus state of MP, ठीक है। अब Bikaji Narayan versus state of MP में ये डॉक्टर, डॉक्ट्रिन ऑफ सिविबिलिटी निकल कर आई। ये कहता है कि भाई प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज वो जो है आपके एक मैरीबॉन्ड सिचुएशन में रख दिए हैं, वो इनवैलिड नहीं है, उनको कभी भी जब जैसे ही वो सिचुएशन के हिसाब से वैलिड होंगे उनको रिवाइव कर लिया जाएगा। तो एक अलग से हटा के रख दिए गए हैं, उस पर एक इक्लिप्स, हम कहते हैं ना मून इक्लिप्स हो रहा है, सोलर इक्लिप्स हो रहा है, तो एक छाया पड़ गई है उसके ऊपर। वो जैसे ही सिचुएशन में अगर वैलिड होंगे, अगर वो इनकंसिस्टेंट नहीं रहेंगे बाद में फंडामेंटल राइट से, तो उनको हम दोबारा रिवाइव कर सकते हैं। ये बात आपकी डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स में कही गई है, right. Now this, uh, this doctrine states that any law that violates the fundamental right is not null or void ab initio. Void ab initio का मतलब होता है from the very beginning. ऐसा नहीं माना जाओगे, मानोगे कि ये पूरा void है शुरू से ही, but it is only non enforceable. ठीक है, अभी के लिए ये इन्फोर्सेबल नहीं है, आप इनको वॉइड एब इनिशियो नहीं मानोगे, नल नहीं मानोगे, ये कभी ना कभी रिवाइव हो जाएँगे जब इनकी जरूरत पड़ेगी, जब सिचुएशन ठीक होगी, जब ये इनकंसिस्टेंट नहीं रहेंगे फंडामेंटल राइट से, तो आप इनको रिवाइव कर सकते हो। This implies that whenever the fundamental right which are violative by law is struck down, the law become active again if revi-, uh, is revived. ठीक है, आप रिवाइव कर सकते हो बेसिकली, एक ये यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात कही गई है। नाउ अनदर पॉइंट जो इस इंपॉर्टेंट है, जो डॉक्ट्रिन का, जो प्रीलिम्स में आपसे पूछा भी जाता है एग्जामिनेशन में, दैट जो इक्लिप्स के डॉक्ट्रिन है आपकी, ये सिर्फ अप्लाई करती है प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पे, मतलब वो लॉ जो कमेंसमेंट, इस कॉन्स्टिट्यूशन के कमेंसमेंट के आने के पहले थे, ठीक है, laws that were enacted before the constitution came into force, इस कॉन्स्टिट्यूशन के आने से पहले जो लॉ थे उस पे ही ये एप्लीकेबल होता है। ये डॉक्ट्रिन आपके पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पे एप्लीकेबल नहीं होता है, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। बीकाजी, अ, Bikaji Narain versus state of versus state of MP is the landmark case इस डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स का, ये ध्यान रखना, ठीक है। नाउ आर्ट, आर्टिकल 14, सी आर्टिकल 14 का एम्बिट बहुत ही ज्यादा वाइड है, अभी के लिए ध्यान रखना। यहाँ पे बात करी गई है इक्वालिटी बिफोर लॉ की, ठीक है, और यहाँ पे कहता है कि कोई no person shall be denied treatment of equality before the law और equal protection of law within the territory of India. अब यहाँ पे देखो बेसिक दो कंसेप्ट यहाँ पे बताए गए हैं। इक्वालिटी बिफोर लॉ का मतलब होता है it's a negative concept implying the absence of special privileges, कि भाई कोई स्पेशल प्रिविलेजेस आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। और जो ये इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का जो टर्म यूज किया गया है ना यहाँ पे, equal protection of law, that is a positive concept, ठीक है, उसको आप पॉजिटिव कंसेप्ट कहोगे क्योंकि यहाँ पे ये कहता है कि इक्वल ट्रीटमेंट दिया जाएगा इन इक्वल सर्कमस्टांसेस, कि इक्वल सर्कमस्टांसेस है तो वहां पे सबको इक्वालिटी से ट्रीट किया जाएगा। बट जो ये टर्म आपका इक्वालिटी बिफोर लॉ है, ये एक नेगेटिव कंसेप्ट है जहां पे कहता है कि भाई एब्सेंस है स्पेशल प्रिविलेजेस का, राइट। इतनी सी बात इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, ठीक है। ये जो राइट है आपका ये एक्सटेंड करता है सारे पर्सन पे, वेदर सिटीजन और फॉरेनर, स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन हो गया, कंपनीज हो गई, रजिस्टर्ड सोसाइटीज हो गई और any type of legal person, सब पे एप्लीकेबल होता है। तो आर्टिकल 14 जो है आपका सब पे लागू होता है। अब आर्टिकल 14 का एक एक्सेप्शन है, दैट इज आर्टिकल 361। आर्टिकल 361 में क्या कहता है कि जो आपके प्रेसिडेंट हैं इंडिया के या गवर्नर हैं, ठीक है, स्टेट के, वो किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में आंसरेबल नहीं है। तो आर्टिकल 14 का इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात करें अगर हम, तो इसका जो है बेस्ट, बेस्ट जो, जो एक्सेप्शन है इसका ध्यान रखना, एक्सेप्शन पूछ लिया जाता है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, that is your article number 361, जो बात करता है कि भाई वो आंसरेबल नहीं है किसी भी कोर्ट में for the exercise of their power and duties. जो भी वो अपनी पावर एक्सरसाइज कर रहे हैं उसके लिए वो आंसरेबल नहीं है, दैट इज वाई ये आर्टिकल 14 का एक्सेप्शन है। I hope it is clear. Now article 15, अच्छा एक बात इसकी एक और इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, इसका इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो एक ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ इक्वालिटी है जो बेसिकली बात करता है डॉक्ट्रिन ऑफ क्लासिफिकेशन की, राइट, ध्यान रखना इस चीज को। अब एक नया फॉर्म आ गया है आपका, नया कंसेप्ट आ गया है इक्वालिटी का, और वो आया था आपके in the case of EP Romaiah, ठीक है, in the case of, just a minute, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ EP Romaiah, रो, रोयप्पा, रोयप्पा, सॉरी, ईपी रोपई, रोपाई, रोयप्पा केस, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर केस में बेसिकली बात करी गई थी antithesis, antithesis of arbitrary power, arbitrary power. यार मेरी राइटिंग ना बहुत ही बुरी है, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आ, जो मैं बोल रही हूँ वो सुन के लिख लेना, बट इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन में।
ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना, एक नया कंसेप्ट इवॉल्व हुआ ईपी रोयप्पा केस में, EP Royappa versus state of Tamil Nadu है पूरा केस का नाम, ठीक है। इस पर्टिकुलर केस में एक नया कंसेप्ट, अ, आया आपका, और ये बेसिकली कंसेप्ट है that is the arbitration is antithesis of equality, ठीक है। तो ये है, again we are not going much in detail of article 14, वरना आर्टिकल 14 तो ऐसा है कि पूरी रात निकल जाएगी। आर्टिकल 14 हो गया, 21 हो गया, 19 हो गया, खत्म नहीं होगा, right. But we need to end the session also, we need to complete the entire Indian constitution जो हमने ये, अ, प्रण लिया है कि हम खत्म करेंगे, तो उसके लिए we are not going in detail. Now article 15 बात करता है प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन की। अब भाई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, इतनी सी बात कही है यहाँ पे कि किसी भी सिटीजन को, now again no citizen shall be discriminated on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। अब इसको याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, चाहे तो आप इसका शॉर्ट फॉर्म बना लो आर आर सी एस पी, ठीक है, आर आर सी एस पी बना लो, कुछ भी याद करने के लिए कोई छोटा शॉर्ट फॉर्म बना लो कि भाई इन ग्राउंड्स पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, कोई भी सिटीजन को डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए इन ग्राउंड्स पे, राइट। नाउ एक्सेप्शन क्या कहता है, आर्टिकल 15 के कुछ एक्सेप्शंस हैं कि स्टेट चाहे तो वुमेन के लिए और चिल्ड्रन के लिए स्पेशल प्रोविजंस बना सकती है, ठीक है। Certain provisions can be made for the women, children, citizen from any socially or educationally backward class for their upliftment. उनको अपलिफ्ट करने के लिए वुमेन को, चिल्ड्रन को, या फिर जो कोई सोशली या एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास है उसको अपलिफ्ट करने के लिए रिजर्वेशन हो सकता है और उनको एक्सेस कराया जा सकता है फ्री एजुकेशन। ये एक आपका एक्सेप्शन में आता है। अदरवाइज यहाँ पे कहता है कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए on the base of caste, sex, place of birth, religion और रेस। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट है, जो ये वर्ड्स यहाँ पे यूज किए गए ना, प्रीलिम्स पूछ लेते हैं आउट करने के लिए, राइट। नाउ आर्टिकल 16 बात करता है equality of opportunity in public employment. Article 16 कह रहा है कि भाई इक्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है, जब भी आप जॉब वगैरह दो तो उसमें इक्वालिटी होनी चाहिए। अब आर्टिकल 16 बेसिकली कहता है कि equality for opportunity for all citizens in matter of employment and appointment of public office, कि भाई अगर आप, अ, कोई अपॉइंटमेंट करो पब्लिक ऑफिस में या फिर जहां जॉब अपॉर्चुनिटीज की बात हो तो वहां पे सारे सिटीजन्स को इक्वली ट्रीट करना चाहिए। अब इसका एक्सेप्शन अगेन क्या है कि कोई बैकवर्ड क्लास है, कोई सोशली और बैकवर्ड क्लास है, उसके अपलिफ्टमेंट के लिए आप उसके लिए रिजर्वेशन कर सकते हैं, राइट। Now there are provisions. अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं यार, डिटेल में again we are not going. तो यहाँ पे these are the provisions for reservation in appointment और the post for any backward class that is not adequately represented in the state services. अब यहाँ पे एक चीज ध्यान रखो, बहुत छोटी सी, आई डोंट नो आपने नोटिस करी या नहीं, यहाँ पे आर्टिकल जब हमने 15 की बात करी तो क्या कहा कि वुमेन, चिल्ड्रेन और सोशली और एजुकेशनली, ये लाइन जो है ना, सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए आप कर सकते हो, ठीक है।
बट यहाँ पे कह रहा है आर्टिकल 16 में कि जो भी कोई बैकवर्ड क्लास जो एडुकेटली रिप्रेजेंटेड नहीं है, जो ठीक से रिप्रेजेंटेड नहीं है स्टेट सर्विस में, उनके लिए यहाँ पे प्रमोशंस हो गए या फिर एम्प्लॉयमेंट में या फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज में रिजर्वेशन हो सकता है, राइट। उनके लिए आप जो है उन ये जो है फिर आपका सर्टेन एक्सेप्शंस में फॉल करता है। आर्टिकल 17 किसकी बात कर रहा है? Abolition of untouchability. Again abolish कर दिया गया है untouchability, forbids its practice in any form. अगर किसी भी फॉर्म में आ, क्या कहते हैं अनटचेबिलिटी ऑफ अलाउड नहीं है, बिल्कुल अलाउड नहीं है। आज ही यू नो व्हाट, आज I was taking one session जहां पे मद्रास हाई कोर्ट ने एक बात कही, और मद्रास हाई कोर्ट ने एक बात क्यों कही? क्योंकि एक दलित को, ठीक है, एक एससी पीपल को आ, पुडुकोटई एक जगह है, पुडुकोटई मद्रास में एक जगह है, ठीक है, वहां पे मंदिर में घुसने नहीं दिया। And when we hear such things यार, 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद Indian Constitution पढ़ रहे हैं, सारी चीजें हमें पता है, इक्वालिटी के बारे में पता है हमें, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, अभी भी हो रहा है यार। मतलब I was shocked after reading that particular case जहां पे एक दलित को घुसने नहीं दिया एक टेम्पल में, ऑफर नहीं करने दिया, मतलब प्रेयर ऑफर नहीं करने दी और वर्शिप नहीं करने दिया उसको और उसकी कम्युनिटी के लोगों को। एंड देन फाइनली कोर्ट ने कहा कि भाई शर्म के मारे डूब मरो, मद्रास हाई कोर्ट ने कहा, और ऑनरेबल जस्टिस पीटी आशा, ठीक है, इन्होंने बात कही कि शर्म के मारे डूब मरो कि इस टाइम पे नाउ आफ्टर इंडिपेंडेंस ऑफ पचहत्तर साल हो गए हमें आजाद हुए, उसके बाद भी तुम लोग कास्ट डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो, अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस हो रही है वहां पे। तो इसको यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हुए कोर्ट ने कहा कि ये अलाउड नहीं है, और फिर उन सारे दलित और उनकी कम्युनिटी के मेंबर को अलाउ किया गया कि भाई आप टेम्पल में जाओगे, पूजा करोगे और जो है आ, सारे टेम्पल फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट करोगे। Today only I have taken the session about this, right now. चलो आ, ये ध्यान रखना प्रीलिम्स के लिए आर्टिकल 17 में अनटचेबिलिटी की बात करी गई है और the enforcement of any disability arising out of untouchability shall be an offence punishable in law, punishable offence माना जाएगा, ठीक है। नाउ अबॉलिशन ऑफ टाइटल, अब आर्टिकल 18 में बात किया गया है कि अब टाइटल्स नहीं रहेंगे, ठीक है, जो टाइटल्स हुआ करते थे पुराने जमाने में वो टाइटल्स नहीं रहेंगे। Constitution of India ने अबॉलिश कर दिए titles and make four provisions in this particular regard. It prohibit the state from conferring any title on any citizen और फॉरेनर एक्सेप्ट मिलिट्री और एकेडमिक। मिलिट्री और एकेडमिक्स को छोड़कर अब किसी भी तरीके के कोई टाइटल नहीं मिलेंगे। ये प्रोहिबिट करता है सिटीजन को इंडिया के from accepting any title from the foreign state, और ये प्रोहिबिट कर रहा है कि भाई तुम जाके फॉरेन स्टेट से कोई टाइटल एक्सेप्ट ना करो, ठीक है, प्रोहिबिशन है यहाँ पे। अब आर्टिकल 18 को ध्यान रखना, अबॉलिशन, ये आपका आर्टिकल 18 जो है वो टाइटल्स की बात करता है और आर्टिकल 17 अनटचेबिलिटी की बात करता है। बस इतना ही पूछा जाएगा प्रीलिम्स में आपसे। Now talking about article 19, 20, 21 and 22, right to freedom, again बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग। अच्छा एक चीज और, एक चीज और रह गई, वो बता दूं मैं आपको, इंपॉर्टेंट जो है प्रीलिम्स के लिए, वो ये ध्यान रखना कि जो आर्टिकल आपका 15 है, ठीक है, आर्टिकल 15 में नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट से जोड़ा गया था कि जो आपका फ्रीडम है, इसका राइट टू फ्रीडम है, दैट इज आर्टिकल 19, या ये सुन लो, ये इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 19 क्लॉज जी, ठीक है, इसका जो है कुछ भी अफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है, नथिंग इन दिस आर्टिकल, ये पर्टिकुलर आर्टिकल, ये article in the, uh, sub clause G of article 19 shall prevent the state from making special provision, ये कुछ भी इसको अफेक्ट नहीं करेगा। आर्टिकल 15 में बात कही गई है क्लॉज 5 में कि वो जो है प्रोहिबिट नहीं करेगा स्टेट को कि वो स्पेशल प्रोविजन बनाए relates to the admission to educational institutes including private educational institute whether aided और unaided by the state other than minority educational institute referred in clause, uh, 1 of section article 30, ठीक है, उसको छोड़कर, तो ये ध्यान रखना। और यहाँ पे आर्टिकल 15 में और 16 में एक सौ थर्ड अमेंडमेंट से E W S economical weaker section को ऐड कर दिया गया है। ये कीवर्ड्स हैं, ये ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए ध्यान रखना। नाउ ये जो बात बताई है मैंने, ये one third, one hundred and third amendment से जो ई डब्ल्यू एस का जो जोड़ा गया है, ये पूछा जाएगा एग्जाम में, जेएलओ में पूछा जाएगा और हरियाणा का, अ, एडीए में पूछा जाएगा। मेरे पास फोन आया था और उन्होंने मुझे बताया कि ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है, तो पढ़ लेना, ये इंपॉर्टेंट है। Anyways, jokes apart, moving ahead to right to freedom, article 19, 20, 21 and 22। अब यहाँ पे प्रोटेक्शन ऑफ 6 राइट्स, कौन से 6 राइट्स हैं वो यहाँ पे कहता है कि आर्टिकल 19 में गारंटी किया है सारे सिटीजन को 6 right of freedom including right to freedom of speech and expression, कि भाई हर कोई के पास ये अधिकार है कि वो अपने व्यूज को एक्सप्रेस कर सकता है, अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सकता है, beliefs and conviction freely by, by word of mouth, writing, printing, picturing in any manner, किसी भी तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है। अगेन हर इसका ये एब्सोल्यूट नहीं है, फंडामेंटल राइट जो है आपका ये एब्सोल्यूट नहीं है, इसका रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्लॉज 2 में ही दे रखा है कि इंटीग्रिटी को बचाने के लिए, ठीक है ना, सिक्योरिटी और इंटीग्रिटी के लिए स्टेट के, कंट्री के, और पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं आपके बोलने पे भी। Now next is right to assemble peacefully without arms, ठीक है, includes the right to hold public meetings, demonstrations and take out processions which can be exercised only on the public land. आप जाके, अ, मीटिंग्स कर सकते हो, पब्लिक मीटिंग्स कर सकते हो, और धरना प्रदर्शन होता है जो पीसफुली, पीसफुली, ठीक है, वो कर सकते हो। It does not protect violent, disorderly or riotous assembly or strike. देखो वायलेंट असेंबली नहीं होनी चाहिए, अनलॉफुल असेंबली नहीं होनी चाहिए, और स्ट्राइक्स आपकी वायलेंट नहीं होनी चाहिए। पीसफुली अगर आप मार्च कर रहे हो कर लो, उसके लिए कोई मनाही नहीं है, right. Now right to form association and union और कोऑपरेटिव सोसाइटीज। कोऑपरेटिव सोसाइटीज कोई मुझे बता सकता है कि कौन से अमेंडमेंट से जुड़ा है, कौन से अमेंडमेंट से आया है? Anyone can tell me please, comment in the comment box कौन से अमेंडमेंट से आया है कोऑपरेटिव सोसाइटीज, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, बट अगर आप मुझे पहले बता दोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। Anyways, can tell me anyone, anyone can tell me? चलो एनीवेज आगे देखेंगे, कोई बता सकता है कि कौन से अमेंडमेंट से आया है?
Come on, come on. Anyone, everyone is sleeping or what? Oh, I am not seeing towards the chat. 74 amendments आया अमन। Okay, anyone else? 74 amendments तो नहीं आया है। Shabnam Shahid, very nice, 97 amendments आया, 97 अमेंडमेंट्स आया, श्योर। 45 अमेंडमेंट्स आया है, वेरी, सारे तुक्के लगा दो, सारे लगा दो। 74 अमेंडमेंट से तो नहीं आया है। Cooperative societies, I am asking, cooperative societies. चलो गुड गुड गुड। अच्छा, at least show some positive energy यार, बोल तो मैं रही हूँ, पढ़ा तो मैं रही हूँ। 97 अमेंडमेंट्स आया, very nice Anamika, Shabnam Shahid, very nice. चलो anyways, come back to the business. It includes the right to the form uh, and not to form political parties, companies, partnership firm, societies, ये सब कर सकते हो आप, फॉर्म कर सकते हो, ट्रेड यूनियन फॉर्म कर सकते हो, आपका अधिकार है और यह अधिकार आपको यहाँ पे इस क्लॉज में दे रखा है 19 के, ठीक है। Right to move freely throughout the territory of India, आप कहीं भी जा सकते हो, किसी भी कोने में जा सकते हो देश के। The freedom of movement has to be two dimensions. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, समझ लो, कहता है दो डायमेंशन में होना चाहिए। पहला internal, right to move inside the country, article 19 लगेगा, and external, right to move outside the country and right to come back into the country, वो आपका आर्टिकल 21 में फॉल करता है। यहाँ पर ये फर्क समझ लेना इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए, right. Right to reside and settle in any part of the territory, आपके पास ये अधिकार है, आप देश के किसी भी कोने में सेटल हो सकते हो, रिसाइड हो सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है। Now the right of outsiders to reside and settle in the tribal areas is restricted to protect the distinctive culture, distinctive culture and custom of scheduled tribes and to safeguard their traditional vocation and property against exploitation. Right? तो बेसिकली ये कुछ इंपॉर्टेंट राइट्स हैं जो आपको याद रखने हैं एग्जामिनेशन के लिए, जो आपको हेल्प, हेल्प करेंगे और इंपॉर्टेंट हैं। ये क्लॉज वाइज आपको याद होने चाहिए, तो वो क्लॉज वाइज आप याद कर लेना इसको, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। अब एक कैसे याद करें मैम, अगर हम इसको क्लॉज वाइज याद रखना हो तो कैसे याद करें? देखो मैंने एक स्टोरी बनाई है, मे बी वो आपको फनी लगे, बट मैंने तो इस तरीके से याद किया है, वही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखो पहला है आपका freedom of speech and expression, ठीक है। सबसे पहले ध्यान रखो, इमेजिन करो, देखो मैं, अ, हमेशा ना यार इतनी सारी चीजें एग्जाम में पूछी जाती हैं जुडिशियल एग्जामिनेशन में, राइट। फिर सिर्फ Constitution तो पूछा नहीं जाएगा, सीआरपीसी भी पूछी जाएगी, आईपीसी भी पूछी जाएगी, सब कुछ पूछा जाएगा। लेकिन आपको क्या ध्यान रखना है कि कुछ स्टोरी दिमाग में बनाया करो ताकि आपको याद रहे। तो इसके लिए मैंने क्या स्टोरी बनाई है, I am sharing that story, might be it sound funny to you maybe, but just listen to me once, right. तो freedom of speech and expression, imagine करो कि आप कहीं खड़े होकर भाषण दे रहे हो, ठीक है। जस्ट इमेजिन कि आप जो है कहीं खड़े होकर भाषण दे रहे हो और स्पीच दे रहे हो आप, ठीक है।
Then comes your freedom of assembly. और जैसे ही आपने भाषण देना शुरू किया, आपने स्पीच देना शुरू किया, वैसे ही लोग असेंबल होने लगे, ठीक है। आपने स्पीच देना शुरू किया, पहला freedom of speech and expression, दूसरा आप लोग जो है असेंबल होने लगे। Third is right to form association. अब आपने देखा कि लोग असेंबल हो रहे हैं, तो आपने उसमें से लोगों को एसोसिएशन बना दिया, उसके कुछ ग्रुप के, कुछ ग्रुप के, कुछ ग्रुप के लॉट्स आपने अपने दिमाग में बना लिया कि ये लॉट है, ये दूसरा लॉट है, तीसरा लॉट है, right. Now fourth is freedom of movement. Now जैसे ही आपने ये एसोसिएशंस बनाए, आपने कहा कि भाई जाओ, अब मेरी स्पीच खत्म हो गई, now you are suppose to go leave, ठीक है। आपने एसोसिएशन जो फॉर्म करे और एसोसिएशन से कहना शुरू कर दिया भाई जाओ, right freedom of movement. Next is, जैसे ही आपने कहा जाओ, तो यू हैव टोल्ड देम कि जाओ और किसी भी कहीं भी देश में, इस इंडिया में कहीं पे भी तुम जाके रिसाइड कर सकते हो। वो आपकी स्पीच से इतने इंप्रेस हो गए और आपने उनको इतना मोटिवेट कर दिया कि आपने उनको कह दिया कि जाओ आज के लिए जाओ और किसी मतलब कहीं भी देश के किसी भी कोने में तुम रिसाइड करो और सेटल हो जाओ। एंड द लास्ट इज, जब आप तुम रिसाइड हो ही गए हो तो अपने लाइवलीहुड के लिए, अपने बेचारे पेट के लिए कमा लो, ठीक है। उसमें लास्ट में आपका रखा है freedom of profession, occupation, trade और बिजनेस। तो ये एक छोटी सी स्टोरी है जिससे आपको ये लाइन से याद रहेगा। तो आपने क्या इमेजिन किया कि आप जो है स्पीच दे रहे हो, द मोमेंट आपने स्पीच देना शुरू करी लोग असेंबल हो गए। जैसे ही लोग असेंबल हुए आपने उनको एसोसिएशंस में डिवाइड कर दिया अपने हिसाब से और फिर उनसे कहा जाओ भाई जी लो अपनी जिंदगी, देश के किसी भी कोने में सेटल हो जाओ। और आप जब सेटल हो ही गए हो तो काम भी कर लो, ट्रेड भी कर लो, बिजनेस भी कर लो, प्रोफेशन कुछ भी कर लो। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे ये सारे ही क्लॉज याद हो जाएंगे। आई होप स्टोरी फनी लगी होगी, बट इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में क्लॉज वाइज पूछ लिया जाता है। एनीवेज, अच्छा, uh, now come back to this uh, particular last कहता है कि right to practice on any uh, profession और to carry any occupation, trade और business. It does not include the right to carry on profession that is immoral. Profession करने को कहा है, इमोरल एक्ट करने को नहीं कहा है। ये नहीं आप ट्रैफिकिंग करने लगो, आप लड़की खरीद बेच करने लगो, ये सब करने को मना किया है। आप बच्चे को की ट्रैफिकिंग नहीं कर सकते, आप ड्रग्स का काम नहीं कर सकते, जो इमोरल है वो मत करो। भाषण से इंप्रेस करो तो फिर जो है वो ऐसा पॉजिटिव इंप्रेस करना है, नेगेटिव इंप्रेस नहीं करना है, राइट। तो इस तरीके से आपको आई होप इस सिक्स के सिक्स जो है याद हो जाएंगे। नाइस, अच्छा समझ में आ गया मैम। स्टोरी बोरिंग थी पर आपके सुनने से मजा आ गया। अच्छा thank you so much. It relates to article 19। Yes, comedy video, let her comedy video, nice name यार, गुड। चलो एनीवेज, नेक्स्ट इज आर्टिकल 20। अब ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। अच्छा आर्टिकल 19 की कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉ सुन लो यार, बहुत इंपॉर्टेंट है।
आर्टिकल 19 के कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज जैसे कि Naveen Kumar Jindal versus Union of India, इस पर्टिकुलर केस में कहा गया था कि फ्रीडम है कि आप जो है नेशनल फ्लैग फ्लाई कर सकते हो, ठीक है, फ्रीडम है to fly national flag by citizen at his home, अपने घर पे कर सकते हो। इंपॉर्टेंट केस लॉ है, जॉट डाउन कर लेना। यहाँ पे कहता है next is K A Abbas versus Union of India, that is pre-censorship of films justified under Article 19 clause 2 on the ground that film have to be treated separately. अच्छा, आप ये सोच रहे होगे मैं नीचे क्यों देख रही हूँ। I would like to show you my notes. See, these are, these are my notes. ओहो, बहुत, uh, हेवी नोटबुक है। These are my nine my notes. तो मैं यहाँ से आपको बता रही हूँ, ठीक है। चलो, एनीवेज, नेक्स्ट इज, uh, इंपॉर्टेंट केस जो है Tata Press versus MTNL, important case है जहां पे बताया गया था कि कमर्शियल स्पीच जो है, जो कमर्शियल स्पीच है that is a part of this particular freedom, ठीक है। कमर्शियल स्पीच और advertisement is part of this particular freedom, right. Now next important case is Express newspaper versus Union of India, जहां पे बताया कि प्री सेंसरशिप, अगर न्यूज़पेपर की प्री सेंसरशिप कर रहे हो तो that is violative of article 19 clause 1 A, right, जहां freedom of speech and expression की बात कर रहा है उसका ये वॉयलेटिव है अगर आप न्यूज़पेपर की कर रहे हो, राइट, बट आप फिल्म्स की कर सकते हो, फिल्म्स की आप कर सकते हो, राइट। चलो, तो ये इंपॉर्टेंट केस है जो आप लिख लो, इंपॉर्टेंट है। नेशनल एंथम केस जहां पे बताया गया था, अगेन इंपॉर्टेंट केस है ये, फ्रीडम ऑफ साइलेंस में इंक्लूड होता है आपका आर्टिकल 19 क्लॉज 1 ए में, क्लियर। नाउ, नेक्स्ट इज, बस सब बता दिया मैंने, ऑलमोस्ट सब बता दिया। जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं वो सुन लो कि कौन से कौन से ग्राउंड्स पे आपको रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। आर्टिकल 19 जो है वो एब्सोल्यूट राइट नहीं है, इस पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं और वो आपका दे रखा है क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस है, क्लॉज 2 में दे रखा है, that is sovereignty and integrity of India, दूसरा security of the state, friendly relation with foreign states, public order, decency, morality in relation to contempt of court और डिफेमेशन और इंसाइटमेंट। ये आपको एज इट इज याद नहीं करने हैं, बट दो चार बार जब पढ़ोगे तो आपको खुद ही खुद याद हो जाएगा कि ये कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस है। कई बार स्टेट जुडिशरी एग्जामिनेशन में पूछा गया है यहाँ से question, right. Now next is next next is article 20, ठीक है। चलो ना, मैंने बता दिया कि 20 में, नाइन, आर्टिकल 19 में कौन से कौन से इंपॉर्टेंट केस है। Now come back to 20 article. Now protection in respect for of conviction for offences. Article 20 जो है वो ग्रांट करता है आपको प्रोटेक्शन अगेंस्ट आर्बिट्री और excessive punishment to the accused person. Accused person के फेवर में है यहाँ पे कि भाई उसको ज्यादा पनिशमेंट ना हो और आर्बिट्री तरीके से उसको पनिश ना किया जाए, उसके रिस्पेक्ट में ये है, वेदर चा-, चाहे वो सिटीजन हो या फिर फॉरेनर हो या फिर कोई भी लीगल पर्सन हो, कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट हो या कोई भी एसोसिएशन हो, कोई भी हो, सब, सब इसमें आते हैं, कंपनी कॉर्पोरेशन सब इसमें आते हैं। Now it provides that no person shall be convicted for any offense except for the violation of law in force at the time of the commission of the act. ठीक है, फालतू में किसी को आप पनिश नहीं करोगे, अगर उसने कोई लॉ को वायलेट किया है तो ही आप उसको पनिश करोगे, subject to the penalty greater than the prescribed by the law, right. Now no person shall be prosecuted और punished for the same offence more than once. अब आप एक ऑफेंस के लिए आप उसको दो या तीन से ज्यादा पनिशमेंट नहीं दे सकते, एक बार पनिशमेंट नहीं दी then that is done, dusted, ठीक है। आप किसी पर्सन को प्रोसिक्यूट और पनिश नहीं करोगे, सेम ऑफेंस के लिए एक से ज्यादा बार आप नहीं कर सकते। Last is no person accused of any offence shall be compelled to be witness against himself. आप खुद के अगेंस्ट विटनेस नहीं हो सकते। और ये तीनों ही इंपॉर्टेंट क्लॉज हैं आपके आर्टिकल 20 के। इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है कि जो पहला क्लॉज है वो बात करता है एक्स पोस्ट फैक्टो लॉज की, जो दूसरा क्लॉज है वो बात करता है डबल जिपार्डी की, और जो तीसरा क्लॉज है वो बात करता है, अ, सेल्फ इंक्रिमिनेशन की, राइट। सेल्फ इंक्रिमिनेशन की बात करता है, that is important for the prelims. तो यही आपका प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। यार देखो ये मत सोचना कि बहुत ऊपर ऊपर से, again it is a rapid revision class, I have already told you. Detail में अगर हम जाएँगे तो again it is impossible to complete the entire Indian constitution अगर हम डिटेल में कवर अप करें। तो प्रीलिम्स के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको साथ में बताती चल रही हूँ। Now moving ahead to a very important article, और मेरा फे-, फेवरेट आर्टिकल है ये आर्टिकल 21, क्योंकि सब कुछ आ जाता है इसमें, राइट। इसका एम्बिट इतना ज्यादा बड़ा है, इसका स्कोप इतना ज्यादा बड़ा है कि सारी चीजें आपके प्रोटेक्ट होके कहाँ जाती हैं, आर्टिकल 21 में जाती हैं। अच्छा, आर्टिकल 14, 19 और 21 को हम कहते हैं गोल्डन ट्रायंगल, हम कहते हैं गोल्डन ट्रायंगल, ठीक है, गोल्डन ट्रायंगल कहते हैं हम इसको। क्लियर। नाउ आर्टिकल 21 सिंपल सी बात कहता है, डिस्क्राइब कर रहा है कि no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure established by law. अब देखो ये जो वर्ड यहाँ पे यूज किया है प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ, ये एक बहुत ही बड़ा वाइडर कॉनोटेशन है, बहुत ही ज्यादा डिटेल में ये टर्म यूज किया जाता है और इसकी मीनिंग भी बहुत ज्यादा बता रखी है, बहुत डिटेल में बता रखी है। अच्छा, टेक्स्ट बुक अगर आप मुझसे पूछो कि कॉन्स्टिट्यूशन की टेक्स्ट बुक कौन सी रेफर करे, तो अगर आप कॉलेज में हो तो नरेंद्र कुमार या जे एन पांडे रेफर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप कॉलेज में हो तो नरेंद्र कुमार और जे एन पांडे रेफर कर सकते हो, that is a good book. Narendra Kumar में बहुत ज्यादा स्पून फीडिंग से बता रखी है चीजें, बहुत डिटेल में बता रखी है। जे एन पांडे में भी अच्छा इजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर रखा है, तो जे एन पांडे और नरेंद्र कुमार को आप रेफर कर सकते हो। क्लियर। नाउ अब जो ये राइट है आर्टिकल 921 का, ये किसको अवेलेबल है? ये दोनों को ही अवेलेबल है, बोथ सिटीजन और नॉन सिटीजन को अवेलेबल है। ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है आपका, ये प्रीलिम्स में आपसे पूछा जाता है। Clear. Now the right of life is not merely confined to animal existence और survival, but also include, include the right to life with human dignity. भाई पूरे डिग्निटी से रहने का अधिकार है, पूरे शान से रहने का अधिकार है। And also those aspects of life which go to the to make a man's life meaningful, complete and worth living. कि भाई वो सारे अधिकार, मैंने बताया नहीं, आर्टिकल 21 की झोली इतनी बड़ी है कि सारे राइट्स आके वहां पे गिर रहे हैं, राइट। सबको सब, इसका एम्बिट इतना बड़ा है, इसका स्कोप इतना बड़ा है कि सब इसमें फॉल करते हैं। प्रीलिम्स के लिए दैट इज इंपॉर्टेंट कि यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है procedure established by law, due process of law यहाँ पे यूज नहीं किया गया है, ये ध्यान रखना। और ये सिटीजन और नॉन सिटीजन दोनों को ही एप्लीकेबल होता है, ठीक है। अब बिफोर स्टार्टिंग विद दी आगे का सेक्शन, आगे के आर्टिकल्स पढ़ने से पहले, सॉरी आर्टिकल्स पढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, और मेरे लिए भी ये वन मिनट का ब्रेक है। दैट इज, ये इंपॉर्टेंट मेरे लिए नहीं है, आपके लिए ज्यादा है, क्योंकि StudyIQ Judiciary का लाइव फाउंडेशन बैच कल से स्टार्ट होने वाला है। तो अगर आप एक लॉ एस्पिरेंट हैं या फिर आप Judiciary की तैयारी करना चाहते हैं, प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक की तैयारी आपकी इस लाइव फाउंडेशन बैच में करा दी जाएगी। हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे, लेक्चर नोट्स दिए जाएंगे और ये सारे सब्जेक्ट्स बहुत ही ज्यादा डिटेल में पढ़ाए जाएंगे आपको इस लाइव फाउंडेशन बैच में। तो इसकी क्लासेस 12 जुलाई से स्टार्ट होने वाली है। जल्दी से जाके सेशन के बाद मम्मी पापा को कन्विंस करो और जाके एडमिशन लो। कोर्स का प्राइस है 24,999। यूज करके प्रोमो कोड श्री लाइव आपको मिलेगा सबसे ज्यादा डिस्काउंट। तो श्री लाइव कोड मत भूलना, इसको याद रखना और कोर्स परचेज करते टाइम यूज करना ताकि आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिले। और यहाँ पे आपको बहुत ही अमेजिंग यूनिक फीचर्स मिलते हैं, मेंटर मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, और साथ में आपको answer writing session, judgement writing session. तो अगर आप सीरियसली टारगेट कर रहे हो ना, तो एक बार एनरोल कर लो और फिर सारी टेंशन छोड़ के बस जैसा पढ़ाया जा रहा है वैसा फॉलो करना, पक्का पेपर निकलेगा, राइट। चलो now coming back to the business, article 21 किसकी बात करता है? आर्टिकल 21 बात करता है राइट टू एजुकेशन की, ठीक है। अब राइट टू एजुकेशन में क्या बता रहा है? ये कहता है that the state shall provide, important है, बहुत ही super mega ultra pro important है प्रीलिम्स के लिए। ये कहता है कि स्टेट की ये ड्यूटी है, shall mandatory provide free and compulsory education to all the children of age of 16 to 14 years. 6 साल से 14 साल के लोगों को फ्री एजुकेशन मिलेगी, बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। ये स्टेट की ड्यूटी है, ये स्टेट प्रोवाइड करेगा, राइट। इस प्रोविजन को बनाया गया है only elementary education a fundamental right and not the higher और द प्रोफेशनल एजुकेशन। अब ऐसा नहीं है कि आप जो है हायर एजुकेशन की बात करने लगोगे मुझे इंग्लैंड से पढ़ना है और स्टेट जो है उसका खर्चा उठाए, ऐसा नहीं है। स्कॉलरशिप्स होती है बट उसके लिए हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप्स भी होती है। एनीवेज हम कहीं दूसरी जगह जा रहे हैं, बट यहाँ पे कहता है कि बस एलिमेंट्री एजुकेशन को फ्री करवाने की बात कही गई है छह साल से तो चौदह साल के बच्चों के लिए। अब जो ये एज है ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है प्रीलिम्स में। अब ये कहता है जो ये प्रोविजन है ये ऐड किया गया था आपका फॉर 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो एजुकेशन वाली बात है आपकी, 86 अमेंडमेंट से ऐड करी गई थी। 86 अमेंडमेंट से पहले क्या था? 86 अमेंडमेंट से पहले the constitution contain the provision of free and compulsory education under article 45, जो आपका पार्ट 4 में फॉल करता है। तो पहले ये 45 में था पार्ट 4 में, बट अब वहाँ से हटा के इसको फंडामेंटल राइट कर दिया गया है और ये कहा गया है कि भाई 6 साल से 14 साल के बच्चों के लिए फ्री में एजुकेशन दिलाया जाएगा, दैट इज एलिमेंट्री एजुकेशन। ये 86 अमेंडमेंट वाली बात ध्यान रखना माय डियर, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Now moving ahead to article 22 जो बात करता है in respect of protection of person who is arrested और डिटेन, जिसको अरेस्ट कर लिया गया है और डिटेन कर लिया गया है। अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है आर्टिकल 22, अरेस्ट के अगेंस्ट जो है कुछ प्रोविजंस बताता है, यहाँ पे प्रोटेक्शन देता है और डिटेंशन के अगेंस्ट प्रोटेक्शन देता है। कह रहा है कि that detention is of two type, दो तरीके की डिटेंशन होती है, एक प्यूनिटिव जहां पे पनिशमेंट दिया, दिया जाता है ट्रायल के बाद और कन्विक्शन के बाद, एक होता है प्रिवेंटिव जिसको पहले ही प्रिवेंट किया जाता है, पहले ही रोका जाता है, जहां पे पनिशमेंट दिया जाता है बिना किसी ट्रायल और कन्विक्शन के। ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है the first part of the article 22, अगर आर्टिकल 22 को देखोगे तो काफी बड़ा आर्टिकल है, तो यहाँ पे कह रहा है जो पहला पार्ट है आर्टिकल 22 का वो डील करता है ऑर्डिनरी लॉज और उसमें क्या क्या चीजें इंक्लूड होती हैं कि भाई आप जो है किन ग्राउंड्स पे आपने अरेस्ट किया उस पर्सन को, उसको इन्फॉर्म करोगे, तो right to be inform on the ground of arrest, right to consult और be defended by a legal representative, उसका अधिकार है अरेस्टेड पर्सन का कि वो भी डिफेंड करे लीगल रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू, उसको प्रोड्यूस किया जाएगा मजिस्ट्रेट के सामने विद इन 24 आवर्स और उसको रिलीज किया जाएगा after 24 hours unless the magistrate authorise further detention, और 24 घंटे के बाद उसको रिलीज कर दिया जाएगा। अगर मजिस्ट्रेट ने कहा है कि फर्दर डिटेन करना है तो, तो ठीक है, अदरवाइज उसको 24 घंटे के बाद हर हालत में रिलीज किया जाएगा। तो ये कुछ राइट्स हैं आपके इन रिस्पेक्ट ऑफ ऑर्डिनरी, जो ऑर्डिनरी लॉ फर्स्ट पार्ट जो आपका आर्टिकल 22 का है वो बात करता है। नाउ सेकेंड पार्ट किसकी बात करता है? सेकेंड पार्ट आर्टिकल 22 का बात करता है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ की। ठीक है, प्यूनिटिव और प्रिवेंटिव। प्यूनिटिव में मैंने क्या बताया कि पनिशमेंट मिलती है ट्रायल और कन्विक्शन के बाद। प्रिवेंटिव में क्या बताया कि बिना ट्रायल और कन्विक्शन के पनिशमेंट दी जाती है। अब ये जो सेकंड पार्ट है आर्टिकल 22 का वो बताता है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज की। Protection under this article is available to both, ध्यान रखना दोनों को ही अवेलेबल है इसका प्रोटेक्शन। इस आर्टिकल में जो प्रोटेक्शन दिया गया है वो दोनों को ही अवेलेबल है, सिटीजन को भी है और नॉन सिटीजन को भी है। ठीक है, as well as aliens and includes the following person. क्या बात बताता है कि जो डिटेंशन है पर्सन का can not exceed 3 months, 3 महीने से ज्यादा नहीं हो सकता अनलेस द एडवाइजरी बोर्ड, अगर एडवाइजरी बोर्ड ने कह दिया है तो, तो हो सकता है 3 महीने से ज्यादा, अदरवाइज 3 महीने से ज्यादा नहीं हो सकता, राइट। अब एडवाइजरी बोर्ड में कौन कौन होता है? जज ऑफ हाई कोर्ट, ठीक है, वो होते हैं एडवाइजरी बोर्ड में। अगर उन्होंने रिपोर्ट कर दिया है कि फर्दर एक्सटेंशन की जरूरत है डिटेंशन की तो डिटेन किया जाता है, अदरवाइज 3 महीने से ज्यादा डिटेन नहीं किया जाता। Clear? Now the ground of detention should be communicated to the detainee. जिस ग्राउंड पे आपने डिटेन किया है उसको, जिस पर्सन को आपने डिटेन किया है उसको आप बताओगे कि क्या ग्राउंड्स हैं, और यहाँ पे उसको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, उसको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी दी जाएगी ताकि वो रिप्रेजेंटेशन कर ले अगेंस्ट द डिटेंशन ऑर्डर। ठीक है, उसको लीगल रिप्रेजेंटेटिव ले ले, लॉयर हायर कर ले, करने के लिए, अपने आप को डिफेंड करने के लिए। Article 23, prohibition of traffic in human being and forced labour, forced labour, इसको फर्दर डिवाइड किया गया है फॉलोइंग कैटेगरी में, that is human trafficking and beggar and such other forms of forced labour, जबरदस्ती आपसे लेबर कराई जा रही है, are prohibited by the virtue of this particular provision, by the virtue of article 23 clause 1, and any kind of violation of the provision shall be punishable offence. और अगर आपने ह्यूमन ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व हो या फोर्स लेबर करवा रहे हो किसी से, तो फिर आपको पनिशमेंट दी जाएगी, पनिशेबल होगा वो। क्लॉज 2 क्या कहता है? कुछ भी नहीं, नथिंग इन दिस आर्टिकल को कैसे पढ़ते हैं कि नथिंग इन दिस आर्टिकल, इस आर्टिकल का कुछ भी अफेक्ट नहीं करेगा, shall prevent the state from imposing compulsory services for the public purposes. ये कह रहा है कि स्टेट के ऊपर कोई भी रोक नहीं है, नथिंग इन दिस आर्टिकल, कुछ भी इस आर्टिकल का रोकेगा नहीं, किसको प्रिवेंट नहीं करेगा, रोकेगा नहीं किसको, स्टेट को, from imposing compulsory services for the public service, public purposes के लिए वो कंपल्सरी सर्विस को इंपोज कर सकता है। And imposing, imposing such services, the state shall make, shall not make any discrimination based on the ground of religion, race, caste and class of, uh, class of any of them. ये कहता है, अब इसको याद करना आर आर सी सी, ठीक है, इन ग्राउंड्स पे स्टेट जो है जब ये सर्विसेज इंपोज करेगा पब्लिक पर्पसेस के लिए, जो कंपल्सरी सर्विसेज इंपोज करेगा उसमें कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा इसके बेसिस पे। Now this provision not only protects the citizen from the state but also from the private citizen, ठीक है। तो ये बेसिकली ये दे रखा है आपका इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। आर्टिकल 24 किसकी बात कर रहा है? आर्टिकल 25, 24 बात कर रहा है prohibition of employment of children in factories. Again important है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कितने घंटे की क्लास चलेगी रंजीत? ये क्लास चलती रहेगी जब तक आपका जो है Indian Constitution कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है, ठीक है, I hope it is clear, जब तक कंप्लीट ना हो जाए। आर्टिकल 24 किसकी बात करता है? Prohibition of employment of children in the factory. Simple सी बात क्या रखी है कि कोई भी बच्चा जो है जिसकी उम्र 14 साल से कम है, ठीक है, वो अलाउड नहीं है फैक्ट्री और माइन में काम करने के लिए। The provision states that no child below the age of 14 years must be employed to work in any factory और माइन और engaged in any of the hazardous employment. उसको अलाउड नहीं है, ये इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए है। Now talking about freedom, right, right to freedom of religion, इसके रिस्पेक्ट में आर्टिकल 25 जो बात करता है freedom of conscience and free profession, practice and propagate. ये तीनों वर्ड ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, प्रोफेशन, प्रैक्टिस और प्रोपोगेट, राइट, ट्रिपल पी है ये, पी पी पी, ध्यान रखना। नाउ ये पर्टिकुलर आर्टिकल जो है ये गारंटी करता है freedom of conscience, freedom of profess, practice, propagate. आप प्रोफेस कर सकते हो, प्रोपोगेट कर सकते हो, आ, लोगों को बता सकते हो और प्रैक्टिस कर सकते हो आ, एक रिलीजन, मतलब कोई भी रिलीजन आप प्रोफेस कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोपोगेट कर सकते हो। क्लियर?
However this is subject to some restrictions. मैंने क्या बताया कि जो ये, अ, फंडामेंटल राइट है आपके, ये जो आपका दे रखा है आर्टिकल 19 में हो गया, ये आर्टिकल्स हो गए, इसमें ये आपके एब्सोल्यूट नहीं है, ये सब्जेक्टेड है कुछ रिस्ट्रिक्शन से। तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं, ये तीनों इंपॉर्टेंट हैं, super mega ultra pro important है प्रीलिम्स के लिए। जो रिस्ट्रिक्शन के ग्राउंड्स हैं वो यहाँ पे बस तीन दे रखे हैं, that is public order, health and morality. In ground पे आपको रिस्ट्रिक्ट, आपके इस राइट पे जो ये राइट दे रखा है फ्रीडम का, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का, कि आप प्रोफेस कर सकते हो, प्रोपोगेट कर सकते हो या फिर, अ, अ, प्रैक्टिस कर सकते हो, इन तीनों राइट को रिस्ट्रिक्ट भी किया जा सकता है इन तीन ग्राउंड्स पे। नाउ ये आर्टिकल जो है फर्दर मेंशन करता है that the state can make laws to regulate और restrict financial, economic, political और अदर सेकुलर एक्टिविटीज relating to religious practice. यहाँ पे स्टेट जो है लॉज बना सकता है इन चीज़ों के लिए। It further allows the social welfare and reform openings और of Hindu religious institute of public nature to all sections of class of Hindus, right. Now important जो है वो तीन कीवर्ड्स, प्रोफेस, प्रैक्टिस, प्रोपोगेट, ये ध्यान रखना। आर्टिकल 25 में रिलीजन की बात दे रखी है, ये ध्यान रखना, ये चीजें आपकी इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 26 में दे रखा है freedom to manage religious affairs. तो यहाँ पे कहता है कि इस पर्टिकुलर आर्टिकल में ये बता रखा है कि ध्यान रखते हुए रिस्ट्रिक्शंस क्या है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस क्या है यहाँ पे, morality, health, public order. Every religious denomination has the following right. इन सारे रिस्ट्रिक्शंस को ध्यान में रखते हुए, इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये इसके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं। हर जो आपका, अ, रिलीजियस डिनोमिनेशन है उसके पास ये फॉलोइंग राइट्स है। क्या क्या राइट्स है उसके पास? पहला कि वो फॉर्म कर सकता है या मेंटेन कर सकता है कोई भी इंस्टीट्यूशन रिलीजियस और चैरिटेबल इंटेंट के लिए, इस इंटेंशन से कि वो रिलीजियस है या फिर चैरिटेबल नेचर का है। राइट है उसके पास मैनेज करने का अपना खुद का affair in the matter of religion, religion के मसले में वो अपने से देखेंगे। राइट टू एक्वायर इमूवेबल और मूवेबल प्रॉपर्टी, दोनों चीजें इमूवेबल और मूवेबल प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, एक्वायर कर सकता है। Right to administer such property according to the law, ठीक है, और वो जो है एडमिनिस्टर कर सकता है उस प्रॉपर्टी को लॉ के हिसाब से। तो 26 को ध्यान रखना यार, इंपॉर्टेंट है। Again we are not going in detail, तो ये बात ध्यान रखना। आर्टिकल 21 को ह्यूमन राइट्स जुरिस्प्रूडेंस भी कहते हैं, ठीक है, ये मैंने बताना भूल गई थी मैं। आर्टिकल 21 को, अ, ह्यूमन, अ, राइट जुरिस्प्रूडेंस भी कहते हैं। अच्छा, एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ हमने आर्टिकल 19 के केस लॉज देखे, राइट, अब कुछ आर्टिकल 21 के केस लॉ सुन लो और उसको जॉट डाउन कर लो अभी अपने नोटबुक में। पहला केस देखो, यहाँ पे कह रहा है राइट टू स्पीडी ट्रायल, ये कौन से केस में कहा गया? तो ये आपका हो-, अ, होस्कोट के, होस-, होसे-, सॉरी, हुसैना खातून वाले केस में कहा गया था, राजदेव वाले केस में कहा गया था कि person have a right of speedy trial, right. Now right to travel abroad Maneka Gandhi वाले केस में कहा गया था ये बात, ठीक है। राइट टू डिग्निटी मेनका गांधी वाले केस में कही गई थी, एट द सेम, uh, मेनका गांधी वाले केस में कही गई थी, ध्यान रखना राइट टू डिग्निटी वाली बात और राइट टू ट्रैवल अब्रॉड वाली। Right to privacy Govind versus state of MP, ये आपका उसमें दे रखा है, ये सारा आपका आर्टिकल 21 के एम्बिट में आता है। राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट, ये आपका MC Mehta versus union of India वाले केस में कहा गया था। Right to livelihood is Ogla Telis case, that is pavement dweller case भी कहते हैं उसको, right. Right to education Mohini Jain versus, उन्नी कृष्ण वाले केस में कही गई थी, ठीक है। Right to die Ratinam versus Union of India, right against torture is Sunil Batra versus Union of India. ये सारे सुने होंगे आपने केसेस, बट इंपॉर्टेंट है, जॉट डाउन कर लीजिए। Right against bondage is Bandhua Mukti Morcha वाला केस, ठीक है। Right to legal aid is Sheila Basre versus Union of India, and the last case is right to food that is PUCL versus Union of India. तो ये सारे केस आपके इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। और जो आपका आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए है, that, that is freedom of speech and expression, उसमें आपका right to know, right to reply और राइट टू इंफॉर्मेशन तीनों चीजें आती हैं, ठीक है, वो आपकी इसमें तीनों चीजें आती हैं। Now my question to you is कि एंटिसिपेटरी बेल क्या इसको as a matter of right मानते हैं? क्या एंटिसिपेटरी बेल को as a matter of right मानते हैं? Anyone can tell me. Anticipatory bail is a matter of right. Kartik Mandal, thank you so much. क्या एंटिसिपेटरी बेल को मैटर ऑफ राइट मानते हैं? As a matter of right, is a statutory right, what it is? No. Very nice Rahul Saxena, very nice. उसको हम स्टैट्यूटरी राइट कहते हैं, ठीक है, स्टैट्यूट में दे रखा है हमें, सीआरपीसी में दे रखा है। क्लियर? सो ये कुछ इंपॉर्टेंट केस हो गए आपके। अच्छा, एक बहुत important case, Vishakha versus state of Rajasthan, right against sexual harassment, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, जॉट डाउन कर लेना। And Lata Singh versus state of UP, जिसमें बताया गया था right to life includes right to marriage, right to marriage, ठीक है। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट केस हो गए, आई होप क्लियर हो गया होगा। Gyan Kaur versus state of Punjab, right to die is not a fundamental right, ये बात इसमें कही गई थी। और right to die is a fundamental right, Rathinam versus Union of India वाले केस में कही गई थी, ठीक है। चलो ये सारी चीजें क्लियर हो गई, मुझे बताना था कि कुछ मिस आउट ना हो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। चलो नेक्स्ट इज आर्टिकल 27। बस ये ध्यान रखना आर्टिकल 27 में कि freedom as to the payment of taxes for promotion of any particular religion. See, ये इससे ज्यादा कभी क्वेश्चन आए नहीं है प्रीलिम्स में, बट बस इसका जो टाइटल है वो ध्यान रखना है एग्जामिनेशन के लिए। क्लियर? आर्टिकल 21 में freedom as to the attendance at religious instructions और religious worship in certain educational institute important है एग्जामिनेशन के लिए। ये इनेबल करता है कि एजुकेशनल जो एस्टैब्लिशमेंट है एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स की that are maintained by religious group to disseminate religious instruction, ठीक है, रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस देने के लिए। नाउ ये चीज जो है आपकी वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कुछ आर्टिकल्स, आर्टिकल 25, 26 इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट है। 27, 28 को आप जो है एक बार सिर्फ टाइटल से भी जा सकते हो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। अब आता है 29 कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। जब हम कल्चरल और एजुकेशनल राइट की बात करते हैं तो यहाँ पे बता रखा है कि ये प्रोटेक्ट कर रहा है इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज, माइनॉरिटीज के इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन की बात यहाँ पे करी गई है।
Uh, yeah, I'll surely send, I'll surely send, I'll surely send. Now यहाँ पे जिस आर्टिकल 29 में कहता है ये प्रोविजन है Constitution का जिसका बेसिक सा एम क्या है कि वो प्रोटेक्ट करेगा इंटरेस्ट किसके, माइनॉरिटीज के, माइनॉरिटी ग्रुप्स के, राइट। नाउ ये पर्टिकुलर प्रोविजन स्टेट करता है that any section of the citizen residing in India having a distinct culture, language और स्क्रिप्ट, ये तीनों ही वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना बेयर एक्ट में। कहता है जिसका डिस्टिंक्ट कल्चर है, लैंग्वेज है और स्क्रिप्ट है, have the right to conserve their culture, language और स्क्रिप्ट। उनके पास राइट है कि उसको कंजर्व कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसको बचा सकते हैं, राइट, सेव कर सकते हैं, राइट। नाउ आर्टिकल 29 क्लॉज 2 क्या कहता है, the provision mention that the state must not deny admissions, state deny नहीं करेगा एडमिशंस किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जो मेंटेन्ड है स्टेट द्वारा, और those that receive aid from any person based on the ground of race, religion, caste and language. अब यहाँ पे रेस, रिलीज, लैंग्वेज, कास्ट और रिलीजन, अब इसकी शॉर्ट फॉर्म बना के याद कर लेना। ये जो ग्राउंड्स के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन मना किया गया है ये प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है आपसे एग्जामिनेशन में, right. Now article 30, right of minorities to establish and administer educational institute. Minorities के पास राइट है कि वो एस्टैब्लिश कर सकते हैं और एडमिनिस्टर कर सकते हैं कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो ये राइट प्रोवाइड किया गया है माइनॉरिटीज को कि वो फॉर्म करें या गवर्न करें अपने खुद के educational institute, and that is why the said provision is known as charter of education right. अब ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सा आर्टिकल बात करता है चार्टर ऑफ एजुकेशन राइट्स के, तो that is your article number 30, that is your article number 30, right. Again we are not going in detail. Article 32 constitutional remedies की बात करता है, यहाँ पे आपके रिट्स के बारे में बता रखा है और वो रिट्स हम डिस्कस करेंगे। पांच तरीके की रिट्स होती हैं। सबसे पहले हेबियस कॉर्पस, इसका क्या मतलब होता है, टू प्रोड्यूस द बॉडी, ठीक है, to have the body of habeas corpus का एग्जैक्ट मतलब होता है, ठीक है। अब इस रिट के हिसाब से, इस पर्टिकुलर रिट के हिसाब से पांच तरीके की रिट होती है और ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट दोनों के पास ही पावर है। सुप्रीम कोर्ट की आर्टिकल 32 में दे रखी है, हाई कोर्ट की 226 में दे रखी है। हाई कोर्ट की वाइडर पावर है देन दी आर्टिकल 32, तो 226 जो है वाइडर है देन दी आर्टिकल 32, राइट। अब ये कुछ रिट समझ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है हेबियस कॉर्पस का क्या मतलब है, to, to produce the body. As per this particular writ the court has the authority to call upon, किसी भी पर्सन को बुला सकते हैं जिसको डिटेन किया गया है, who is being detained, to access the legality of their detention. अपने डिटेंशन की लीगैलिटी को एक्सेस करने के लिए किसी भी पर्सन को बुलाया जा सकता है। जैसे मान लो मैं कहूं कि आपको इलीगल तरीके से डिटेन कर लिया गया है, तो मैं कोर्ट जा सकती हूं हेबियस कॉर्पस के रिट लेके कि भाई इस पर्टिकुलर बॉडी को प्रोड्यूस किया जाए, उसको प्रोड्यूस किया जाए कोर्ट के सामने, राइट। नाउ सर्शियोरारी, सर्शियोरारी रिट का क्या मतलब होता है? अब सर्शियोरारी का मतलब होता है to be certified, to be certified. Now by the virtue of this particular writ, एक हायर कोर्ट, ठीक है, रिव्यू करता है केस को that has been tried in the lower court. Lower court एक केस को ऑलरेडी ट्राई कर चुका है, यहाँ पे हायर कोर्ट जो है रिव्यू कर रहा है उस पर्टिकुलर केस को। It is basically employed to seek judicial review of the decision given by the court और the government authorities. Clear? I hope it is clear. Now prohibition क्या है? Writ of prohibition is issued to prohibit, to stop, इसका मतलब होता है to stop, is issued by the court to restrict और to prohibit the lower court. Higher court issue कर रहा है लोअर कोर्ट को कि वो उसको रिस्ट्रिक्ट कर रहा है लोअर कोर्ट को, या फिर रोक रहा है, प्रोहिबिट कर रहा है किसी भी लोअर कोर्ट को, किसी भी ट्राइब्यूनल को या किसी भी क्वाजी जुडिशियल अथॉरिटीज को from acting beyond its legal authority. ठीक है, तो अगर कोई लोअर कोर्ट है जो अपनी लीगल अथॉरिटी के बियॉन्ड काम कर रहा है, बियॉन्ड एक्सरसाइज कर रहा है अपनी पावर को, तो यहाँ पे हायर अथॉरिटीज ये रिट इशू करके उसको रोक सकती है, उसको प्रिवेंट कर सकती है, उसको स्टॉप कर सकती है, उसको प्रोहिबिट कर सकती है लोअर कोर्ट को कि वो ऐसा ना करे। Is, uh, it is employed to check inactive, whereas the writ of mandamus checks the activity. Inactivity को चेक करता है प्रोहिबिशन वाला रिट, और मैंडमस जो रिट है वी कमांड जिसका मतलब होता है वो चेक करता है एक्टिविटी को। नाउ मैंडमस का क्या मतलब है? वी कमांड, लिटरल मतलब है इसका वी कमांड। नाउ ये जो है रिट जो है यूज की जाती है कोर्ट द्वारा डायरेक्ट करने के लिए किसी भी पब्लिक, पब्लिक ऑफिशियल को जो फेल हो गया है, जो ये रिफ्यूज कर रहा है अपना काम करने को, तो अपनी ड्यूटीज को या तो परफॉर्म कर रहा है ठीक से, ठीक है, या फिर अपने काम को रिज्यूम बैक करने के लिए, या फिर आ, अगर वो अपने पावर से ज्यादा पावर इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। तो बेसिकली मैंडमस का क्या है कि कोर्ट यूज करती है और डायरेक्ट करती है पब्लिक ऑफिशियल्स को, पब्लिक ऑफिशियल्स को जो फेल हो गए हैं या रिफ्यूज कर रहे हैं अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए, टू रिज्यूम हिज वर्क, कि भाई जो काम है तुम्हारा आके वो करो चुपचाप, ठीक है। Now the writ of mandamus is also issued against a public body, an inferior court, corporation, tribunal और अ government. तो रैंडमस, वो मैंडमस की रिट जो है वो इशू की जाती है इस पर्टिकुलर केस में कि कमांड करते हैं भाई जो काम का है तुम्हारा वो कर लो, ठीक है। This is what is writ of mandamus. So यहाँ पे आपका पार्ट थ्री जो है कंप्लीट होता है। Now will be moving ahead आपका directive principle of state policy, और इसकी भी मेरे पास एक बहुत ही अमेजिंग स्टोरी है, ठीक है। इसकी भी मेरे पास एक अमेजिंग स्टोरी है, और अमेजिंग स्टोरी इसकी ये है कि आपको सारे आर्टिकल याद हो जाएंगे। Directive principle of state policy की अगर आप ये स्टोरी फॉलो करोगे तो आपको याद हो जाएंगे और आप अपनी भी स्टोरी बना सकते हो, ठीक है। अब directive principle of state policy part four में दे रखा है। Before starting I would like to have just a sip of water, एक बार बस पानी पी लूं। अर्पिता इतना भी पढ़ लोगे तो बहुत है, जो मैं बता रही हूं उसको बस जॉट डाउन कर लो अपने उसमें।
Thank you. चलो कम बैक। अब directive principle of state policy पढ़ने वाले हैं। उसका पहले एक बेसिक सा बैकग्राउंड समझ लो। और बैकग्राउंड जो है उसका ये है कि हमने ये अडॉप्ट कहाँ से किया है, हमने ये बोरो कहाँ से किया है, ये तो हमें पता होना चाहिए कि हमने इसको बोरो कहाँ से किया है, राइट। तो हमने इसको बोरो किया है इरिश, इरिश Constitution से, ठीक है, इरिश Constitution से। नहीं, अगर आप सब लोगों का जोश हाई होगा ना सोनम, तो मैं बिल्कुल भी नहीं थकूंगी, मैं पूरा कंप्लीट करूंगी। सो आई रियली वांटेड कि आप इस सेशन को सबसे ज्यादा शेयर करो अपने फ्रेंड्स में, सबसे ज्यादा लोग इस सेशन को देखें और मेरा पढ़ाया हुआ एग्जाम में आए और आपकी मदद हो। And I will be having the entire full energy throughout the session, do not worry, ठीक है। हाँ, हमने इसको इरिश Constitution से अडॉप्ट किया है, मतलब बोरो किया है, ठीक है। The source of the concept of directive principle of state policies is the Spanish constitution. अगर हम सोर्स की बात करेंगे, क्या सोर्स है directive principle of state policy आया कहां से, तो बेसिकली स्पेनिश Constitution से आया था, from which it came in the Irish constitution. और इरिश Constitution में स्पेनिश से आया था, तो ये ध्यान रखना, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो स्पेनिश मत याद रखना, इरिश Constitution ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। Now the concept of directive principle of state policies emerged from Article 45 of Irish Constitution. तो Article 45 of Irish Constitution से आया है ये, क्लियर। अब यहाँ पे कौन से कौन से आर्टिकल्स बात करते हैं, आर्टिकल 36 से लेके 51 तक बात दे रखा है आपका directive principle of state policy में। आर्टिकल 37 किसकी बात करता है, ये बात करता है कि एप्लीकेशन ऑफ directive principles की। Now these principles aim at ensuring socio economic justice to the people and establishing India as a welfare state. Now before starting with the entire articles, एक बार मैं कहानी सुनाती हूँ आपको, ठीक है, उससे मेरा भी, मेरे को भी मजा आएगा कि फाइनली मैंने अपनी कहानी बता दी लोगों को, जो मैं पढ़ते पढ़ते अपने दिमाग में सोचा करती थी, ठीक है, अब वो फाइनली, अ, बाहर आ चुकी है सब में। तो मैं आपको एक बार बताती हूँ इसकी स्टोरी, ठीक है, जिससे आपको भी सारे ही आर्टिकल्स याद रहेंगे। थोड़ी सी अगेन डिस्क्लेमर दे रही हूँ मैं कि थोड़ी सी फनी है story, but this is how you remember the articles and the sections. So भाई कोई भगवान तो इनफैक्ट नहीं है, और वो जो शकलाका बुम बुम, अगर आप में से किसी ने देखी होगी वो शकलाका बुम बुम वाली सीरियल, राइट, तो उसमें एक जोजो आता था, वो क्या करता था, किताब को अपने कान पे रखता था और उसको सब याद हो जाता था। तो ये मेरा बचपन से ड्रीम है कि काश मुझे भी याद हो जाता ये जितने सारे आर्टिकल्स हैं, जितने सारे सेक्शंस हैं। नो डाउट आई नो, uh, मुझे बहुत सारे सेक्शंस और आर्टिकल्स याद हैं और इस तरीके से मुझे अपने प्रिपरेशन की तरफ, तरफ से ही याद हुए थे, ठीक है, और ऐसे ही फनी स्टोरीज बना के याद हुए थे, right. So let's see directive principle of state policy का एक बार फटाफट story, and then we will be discussing about each and, uh, every article, ठीक है। चलो यहां से पार्ट 4 आपका स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब देखो यहां पे आप, uh, if you come to article number 40, article number 40, अब आर्टिकल नंबर 40 से आप ये देखो कि हमने क्या किया, एक विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज करी। नाउ लिसन दिस स्टोरी, ठीक है, हो सकता है थोड़ी फनी हो। हमने एक विलेज पंचायत स्टैब्लिश करी, ऑर्गेनाइज करी एक विलेज पंचायत, ठीक है। उसके बाद उस विलेज पंचायत, जो विलेज है उसमें लोगों को काम दिया, पढ़ाया लिखाया और उनको हर तरीके का असिस्टेंस दिया, ठीक। तो आर्टिकल 40 से बता रही हूँ मैं आपको ये स्टोरी कि हमने जो है एक विलेज पंचायत को ऑर्गेनाइज किया, ठीक है, एक विलेज बना लो, मतलब याद कर लो कि एक विलेज बनाया मैंने। उसके बाद वहां पे काम दिया, लोगों को पढ़ाया लिखाया और पब्लिक असिस्टेंस दिया, ठीक है, उस विलेज में। उसके बाद जब हमने उनको वहां पे काम दिया तो काम देने की वजह से हमें उनको एक ह्यूमन कंडीशन भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, राइट। और जो महिलाएं हैं उनको मेटर्निटी रिलीफ भी देना पड़ेगा, अगर मान लो वो प्रेग्नेंट होती हैं तो उनको लीव भी देना पड़ेगा, मेटर्निटी रिलीफ्स देने पड़ेंगे, लीव्स भी देने पड़ेंगे, साथ में उनको एक प्रॉपर कंडीशन दोगे यार अगर किसी से काम करवा रहे हो तो, ठीक है। तो आर्टिकल 40 में हमने एक विलेज बनाया, विलेज बनाने के बाद उन्हें काम दिया, उन्हें पढ़ाया लिखाया, और जैसे ही उन्हें काम दिया तो ऑफकोर्स उसका एक आप प्रॉपर कंडीशन तो दोगे ना, जस्ट कंडीशन दोगे, जस्ट और ह्यूमन कंडीशन आपको देनी पड़ेगी काम करने के लिए। अब अगर आप काम करवाओगे किसी को तो उसको तनख्वाह भी तो देनी पड़ेगी, लिविंग वेज, आर्टिकल 43, ठीक है, उसको लिविंग वेज भी देनी पड़ेगी, आप काम करवाए तो पगार तो दोगे उसको, ठीक है। उसके बाद जैसे ही लोग काम वाम करने लगे तो अब विलेज में लोग काम कर रहे हैं तो फिर उनका जो वर्कर्स हैं उनका पार्टिसिपेशन भी हुआ मैनेजमेंट में, ठीक है। अब विलेज में लोग काम कर रहे हैं, फिर छोटी इंडस्ट्री बनी, फिर बड़ी इंडस्ट्री बन गई, तो यहाँ पे जो वर्कर्स हैं उनका पार्टिसिपेशन भी हुआ in the management of the industries, ठीक है। फिर हमने वीकर सेक्शन के लिए कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी बना दी, वीकर सेक्शन के लिए हमने जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी बना दी, हमने प्रमोट किया उसको। फिर हमने सबको समान कर दिया, ठीक। अब कोई भी भेदभाव नहीं, भेदभाव नहीं, भेदभाव, भेदभाव नहीं है, आई एम सॉरी, ठीक है, कोई भी भेदभाव नहीं है, सबको इक्वल कर दिया हमने। एक लॉ होगा जो सब फॉलो करेंगे, एक कॉमन कोड होगा जो सब फॉलो करेंगे, दैट इज योर यूसीसी, ठीक। अब जैसे ही हमने इक्वालिटी कर दी, जैसे ही हमने इक्वालिटी कर दी, उसके बाद हमने सबसे पहले प्रेफरेंस किसको दी, छोटे बच्चों को, ठीक है। हमने जो है अर्ली चाइल्डहुड केयर देखा और बच्चे को पढ़ाया, और छोटे से बच्चे को जो है पढ़ाया, राइट ना। उसके बाद प्रमोट किया हमने किसको, एससी और एसटी वाले पीपल को। हमने जो है वीकर सेक्शंस को, बच्चे के बाद हमने वीकर सेक्शंस को प्रमोट किया। उसके बाद क्योंकि वो वीकर सेक्शन है, उनको न्यूट्रिशन की जरूरत है, उनको न्यूट्रिशन की जरूरत है, तो वहां पे हमने रेस किया लेवल ऑफ न्यूट्रिशन उन वीकर सेक्शनों का, क्लियर। नाउ उसके बाद जैसे ही हमने सब कुछ कर लिया, उनको मजबूत कर दिया, खिला पिला के हमने न्यूट्रिशन का लेवल भी बढ़ा दिया, सब कुछ ठीक हो गया, तो फिर अब हमने क्या करना है, हम किधर चलने, किधर चलने लगे गाँव में, एग्रीकल्चर की तरफ। फिर हमने ऑर्गेनाइज किया agriculture and animal husbandry, clear. Now फिर जैसे ही एग्रीकल्चर की तरफ गए तो हमने देखा कि भाई एनिमल हस्बेंड्री कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जो है हम हेल्प कर रहे हैं इम्प्रूव करने में इन्वायरमेंट को। भाई इन्वायरमेंट को इम्प्रूव करोगे ना, राइट, एग्रीकल्चर हो रही है, खेती खेती हो रही है, हरियाली हो रही है, हर चीज़ हो रही है, तो वहां से हमने क्या देखा कि इम्प्रूवमेंट हुई इन्वायरमेंट की, राइट। उसके बाद जब ये सारी चीज़ें हो गई तो आपके आर्टिकल 40 से लेके आर्टिकल 48 ए तक आपको आई होप याद हो गया होगा। I hope, please give me a thumbs up अगर आपको समझ में आई और आप रिलेट कर पाए। अगर आपको समझ में आया आर्टिकल 40 से 40 ए तक, please give me a thumbs up. Come on come on come on come on. नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, कह दो यार नहीं समझ में आया, कोई जरूरी थोड़ी कि मेरी स्टोरी से आप भी रिलेट ही हो। अच्छा आया, okay, nice nice nice, perfect perfect, thank you thank you. So this is how you go from article 40 to 48A. तो आपको आपको याद रहेगा इस तरीके से आप भी अपनी कोई स्टोरी बना सकते हैं और आपको लाइन से कैसे प्रीलिम्स में याद रहेगा, क्योंकि प्रीलिम्स में यार हर जगह सेक्शन पूछ लेते हैं, राइट। तो आपको सेक्शन वाइज आपको याद हो जाएगा। आई होप आर्टिकल 40 से 48 तक, 49, 50 और 51 में मॉन्यूमेंट्स, सेपरेशन ऑफ judiciary और promotion of international peace and security की बात करी गई है। तो याद हो जाएगा अमन, हो जाएगा, क्योंकि अगर आप इस स्टोरी को बार बार देखोगे ना, अगर मैंने दो बार यहीं पे पढ़ दिया आपको याद हो जाएगा। सबसे पहले आर्टिकल 40 में, चलो एक बार और आ, समझो इस चीज को कि क्या क्या सीक्वेंस रखा था हमने, कि पहले हम ऑर्गेनाइज करेंगे एक विलेज को, ठीक है, पहले हम ऑर्गेनाइज करेंगे एक विलेज को, उसके बाद हम जो है, रुको मुझे एक बार रबर यूज करने दो, and this is my favourite part to do, I don't know why. Anyways चलो, सबसे पहले हमने एक विलेज ऑर्गेनाइज किया, ठीक है, विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज करी आर्टिकल 40 में। उसके बाद हमने उनको काम दिया, पढ़ाया लिखाया, पब्लिक असिस्टेंस दी 41 में। 42 में हमने क्या किया, जैसे ही उन्हें काम दिया तो काम दोगे तो भाई उसको कंडीशन में तो ठीक दोगे, मेटर्निटी रिलीफ्स भी तो दोगे वुमेन को, तो वो आ गया आपका आर्टिकल 42 में। अब काम करा रहे हो, कंडीशन ठीक से दोगे काम कराने की, तो जब आप काम करा रहे हो तो उसको पगार भी तो दोगे, तो आया आपका लिविंग वेज। उसके बाद जैसे जैसे लोग काम करने लगे तो उनका पार्टिसिपेशन बढ़ गया मैनेजमेंट में, और फिर हमने वीकर सेक्शन के लिए एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी बना दी। उसके बाद हमने जो है सबको समान कर दिया और एक कोड बना दिया कि अगर गांव में कोई भी एक्ट करेगा, इलीगल एक्ट करेगा, इमोरल एक्ट करेगा, कुछ भी करेगा, तो ये इस कोड से उसको गवर्न किया जाएगा, एक कॉमन कोड बना दिया।
उसके बाद जैसे ही हमने एक कॉमन कोड बनाया तो फिर हमने देखा, तो हमने देखा कि छोटे बच्चे जो बहुत छोटे हैं, छह साल से कम के, उनको हमें ध्यान देने की जरूरत है, उनको हमें पढ़ाने लिखाने की जरूरत है। तो हमने पहले सबसे छोटे बच्चे को उठाया उस गांव में से पढ़ाने लिखाने के लिए, छह साल से कम के। उसके बाद हमने देखा कि S C S T weaker section है, ठीक है, तो फिर हमने जो है प्रमोट किया वीकर सेक्शन को, एजुकेशनली और इकोनॉमिकली उनका जो है इंटरेस्ट बढ़ाया एस सी और एस टी वाले पीपल का और अदर वीकर सेक्शंस का। उसके बाद जैसे ही हमने उनकी प्रमोशन की बात करी वीकर सेक्शन की, तो फिर हमें उनके लेवल ऑफ न्यूट्रिशन को भी बढ़ाना पड़ा, क्योंकि बेचारे अगेन वीकर सेक्शन है, खा नहीं सकते या आ, इतना अच्छा अर्न नहीं कर रहे हैं, तो उनका लेवल ऑफ न्यूट्रिशन बहुत कम है, तो उसको हमने रेज किया लेवल ऑफ न्यूट्रिशन को, राइट। उसके बाद हमने जब ये सब काम कर लिया, बच्चों को भी पढ़ा दिया, छोटे बच्चों के लिए भी पढ़ाई लिखाई का इंतजाम कर दिया, वीकर सेक्शन को प्रमोट भी कर दिया, उसके बाद उनको लेवल ऑफ न्यूट्रिशन भी बढ़ा दिया। उसके बाद हमने क्या किया, एग्रीकल्चर में अपना ध्यान दिया, ठीक है। अब हमारे वो सारे काम हो गए, अब हम एग्रीकल्चर के लिए जा रहे हैं। जैसे हम एग्रीकल्चर के लिए गए तो इन्वायरमेंट ऑफकोर्स इंप्रूव हुआ, और बस ये आपकी बेसिक सेक्शंस हैं जो आपको आई होप आए होंगे। Now come back to the articles, ठीक है। अब आर्टिकल्स पे आ जाओ। आर्टिकल अगेन जो आपका ये आर्टिकल 37 है वो बात करता है कि इंश्योर uh, करता है सोशल इकोनॉमिक जस्टिस। अब प्रीलिम्स में आपसे सिर्फ आर्टिकल ही पूछा जाएगा, इसमें से और कुछ भी डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। इसमें से आपसे कुछ भी डिटेल में अब नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आर्ट, आर्टिकल पूछा जाता है इसमें, राइट। अब directive principles और स्टेट और fundamental rights में क्या डिफरेंस है, ये इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आपसे पूछा ही जाएगा केस लॉस के साथ। अभी कहता है कि fundamental rights, fundamental rights की बात अगर हम करें, ठीक है, then unlike fundamental rights the scope of directive principle of state policy is limitless, ठीक है, and it protects the right of citizen and work at micro level, macro level पे काम करती है, right. Now directive principle of state policy consist of ideals which the state should follow. कुछ आइडल्स हैं जो स्टेट को फॉलो करने हैं, ये स्टेट की ऑब्लिगेशन है, यहाँ पे सिटीजन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे ये स्टेट की ऑब्लिगेशन है कि ये सारी चीजें इंश्योर करे। And keep in mind while formulating the policies and enacting the law for the country. और जो कोई पॉलिसी बनाकर लाएं या कोई लॉ नया बनाएं तो ये सारी चीजें जो directive principle स्टेट में जो भी बातें कही गई हैं उनको ध्यान में रख के बनाएं। The directive principle are affirmative directions, on the other hand the fundamental rights are negative. तो ये अफर्मेटिव डायरेक्शंस हैं और fundamental rights are negative और you can say prohibitive in nature because they put limitations on the state, क्योंकि उस वो जो है fundamental rights कहीं ना कहीं लिमिटेशंस लगाते हैं स्टेट पे। That is why we are saying कि fundamental rights जो है वो एक नेगेटिव कॉनोटेशन भी यूज किया गया है और ये एक अफर्मेटिव राइट है आपका, अफर्मेटिव डायरेक्शंस हैं directive principle of state policy. Directive principle of state policy is not enforceable by law, enforceable नहीं है, it is non justifiable. Prelims में कई बार पूछा गया है तो ध्यान रखना, directive principle of state policy जो वो है वो आपका नॉन जस्टिफिएबल है। It is important to note that directive principle and F R goes hand in hand, साथ चलते हैं, ठीक है, साथ चलते हैं, go hand in hand. Directive principles is not subordinate to the fundamental right. ये मत, ये नहीं कह सकते आप कि directive principle जो है फंडामेंटल राइट के सबऑर्डिनेट है, ऐसा आप नहीं कह सकते, राइट।
Now classification of principle, अभी पूरे आर्टिकल्स जो भी आपके directive principle of state policy के में जो आर्टिकल्स दे रखे हैं उनको बेसिकली तीन प्रिंसिपल में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका सोशलिस्टिक प्रिंसिपल, दूसरा है गांधीयन प्रिंसिपल और तीसरा है लिबरल एंड इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल। अब इसमें कौन से कौन से, अ, आर्टिकल्स आते हैं, तो अगर हम बात करें सोशलिस्ट प्रिंसिपल में तो आर्टिकल 38 जो बात करता है कि state shall strive to promote the welfare of the people by securing and protecting a social order, by ensuring social, economic, social, political justice, and by minimizing the inequalities in income, status, facilities and opportunities. See, I would like to tell you कि इतना डिटेल में आपसे प्रीलिम्स में नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल पूछा जाएगा कि आर्टिकल में दे क्या रखा है, मतलब आर्टिकल का नाम क्या दे रखा है, ठीक है। आर्टिकल 39 इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके ये क्लॉजेस जो हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आर्टिकल 39 में बताता है कि state shall particularly direct it policies toward securing. State जो है पर्टिकुलरली डायरेक्ट करेगा जब अपनी पॉलिसीज बनाएगा या कोई इनैक्ट करेगा लॉ में, तो ये सारी चीजों का ध्यान रखेगा। पहली, right to adequate means of livelihood to all the citizens, ठीक है, सारे सिटीजन को एडुकेट मींस हो लाइवलीहुड के, ठीक है। दूसरा, ownership and control of the material resource shall be organized in a manner to severe, to serve the common good, right? Uh, common good. Next is the state shall avoid concentration of wealth. Avoid करना चाहिए उसको concentration of wealth को, right? Equal pay for equal work for both men and women. Now this is a catch here जो डी क्लॉज में दे रखा है 39 के, जो प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है आपसे, सिंपल सिंपल सीधे सीधे पूछ लिया जाता है यहाँ पे। Protection of the strength and health of the worker, और lastly childhood and youth shall not be exploited, ठीक है, चाइल्ड और यूथ को आप एक्सप्लॉइट नहीं करोगे। इसमें आर्टिकल 39 में डी क्लॉज इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। 41, right to work, to, uh, to education and public assistance in the case of unemployment, old age, sickness and disability, मैंने आपको कहानी में बताई दिया है। 42 बात करता है state shall make provision for securing just and human condition of work and for maternity relief. Prelims में पूछ लिया जाता है कि मैटरनिटी रिलीफ के बारे में कौन से आर्टिकल में दे रखा है, तो इट इज आर्टिकल 42, ठीक है। 43 में बता रखा है that to secure all the workers are living wage. Living wage कहाँ पे दे रखा है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स में, डायरेक्ट पूछ लेता है कौन से आर्टिकल में है, तो that is article 43। And a decent of standard of life को के बारे में भी आपका इसी आर्टिकल में दे रखा है। 43 ए प्रमोशन कि मैनेजमेंट में पार्टिसिपेशन हो रहा है वर्कर्स का, वो वाली बात करता है, participation of worker in the management of industries. 47 to raise the level of nutrition and standard of living of the poor people, ठीक है, और people and to improve public health, ये स्टेट की ड्यूटी है। Directive Based on Gandhian principle, तो सारे आपके सोशलिस्ट प्रिंसिपल पे थे। अब गांधीयन प्रिंसिपल पे कौन से कौन से आर्टिकल आते हैं? आर्टिकल 40 के ऑर्गेनाइज कर रहे हो आप विलेज पंचायत, 43 प्रमोट कर रहे हो कॉटेज इंडस्ट्रीज, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज वाली जो बात है आपकी, ठीक है। Next is 43 B cooperative societies. 46 जो बात करता है promote educational and economic interest of weaker section S T S C वाले के लिए। 47 to improve the public health, nutrition बढ़ाना, और इसमें ही आपका आता है prohibit consumption of intoxicating drinks and drugs that are injurious to health. तो कौन सा आर्टिकल है वो? आर्टिकल नंबर 47 है जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। 48 कहता है to prohibit the slaughter of cows, calves and other milch, जो uh, जो मिल्क uh, देती हैं, जो भी एनिमल्स मिल्क देते हैं, draught cattles and to improve their breeds, right. तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स की जो आर्टिकल्स हैं वो आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करता है। सिर्फ सीधे सीधे ये पूछा जाएगा कि आर्टिकल 44 किसकी बात करता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करता है, right. Article 45 early childhood care and education, this is important क्योंकि यहां पे जो एज दे रखी है that is age of six year, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है, राइट। तो आर्टिकल 45 ध्यान रखना। Article 48 to organise agriculture and animal husbandry, ये मैं आपको पूरा एक स्टोरी फॉर्म में सुना चुकी हूँ। मैम आर्टिकल 44 भी तो स्टार्ट होने वाला है यूनिफॉर्म सिविल कोड, हाँ यस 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 यस, ठीक है। Article 48 to promote and improve environment, environment को इंप्रूव करने के लिए। आर्टिकल 49 मॉन्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करने की बात करता है। 50 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट प्रीलिम्स में पूछा जाता है, that is separation of judiciary from executive. तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव और Judiciary तीन आपके ऑर्गन्स हैं government के, इसमें आपका इंडिपेंडेंट जो ऑर्गन है that is your judiciary. तो यहाँ पे आर्टिकल 50 में ये बात क्लियरली दे रखी है। 51 में कहता है कि भाई आपको स्टैब्लिश करना होगा इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी। अब मेरी बात सुनो जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो ये सारे आर्टिकल्स मैंने आपको बताए वो सिर्फ आपसे टाइटल पूछा जाएगा प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, ठीक है। और Mains में directive principle of state policy में मैंने तो अपने एक्सपीरियंस में कभी नहीं देखा, ठीक है। बट फंडामेंटल ड्यूटीज में आरजेएस में 2019 में आ गया था, ठीक है। आरजेएस 2019 में फंडामेंटल ड्यूटीज पे क्वेश्चन आया था यार, फंडामेंटल ड्यूटीज की पूरी लिखने को आ गई थी एज इट इज। और एमपीसीजे में भी पूछा गया है वो क्वेश्चन, एमपीसीजे में भी पूछा गया है फंडामेंटल ड्यूटीज, तो वो Mains के लिए इंपॉर्टेंट है। बट यहाँ पे प्रीलिम्स में आपसे क्या पूछा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ हेडिंग पूछ ली जाएगी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड कहाँ पे दे रखा है, लिविंग वेज कहाँ पे दे रखा है। इसी वजह से मैंने आपको स्टोरी बताई है ताकि आपको आर्टिकल नंबर याद रहे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक इंपॉर्टेंट चीज कि आर्टिकल 51 जो है, जो बात कर रहा है स्टैब्लिश करने के लिए इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी, इस पर्टिकुलर केस में आर्बिट्रेशन वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। इनकरेज करता है सेटलमेंट इंटरनेशनल डिस्प्यूट को किस तरीके से, आर्बिट्रेशन से, आर्बिट्रेशन मैकेनिज्म से इनकरेज किया जाता है कि इंटरनेशनल डिस्प्यूट को सेटल आउट कर लिया जाए। Clear? Now conflict between fundamental rights and directive principles, इससे कुछ एसोसिएटेड केसेस हैं जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। पहला, चंपारण Dorairajan versus state of Madras. अब इस पर्टिकुलर केस में क्या कहा था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, ये रूल किया था कि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा between the fundamental rights and the directive principle, the former will prevail. तो कौन जीतेगा? फंडामेंटल राइट जीतेगा। ये बात चंपारण वाले केस में कही गई थी, ठीक है, कि अगर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट आता है बिटवीन द fundamental rights और डीपीएसपी, तो उस पर्टिकुलर केस में फंडामेंटल जीतेगा। ये बात इस पर्टिकुलर केस में कही गई थी। It declares that the directive principle of state policies have to conform to and run as subsidiary to the fundamental right. इस पर्टिकुलर केस में कहा कि वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो है एक्ट करते हैं as a subsidiary to fundamental rights. It also held that the fundamental could be amended by the parliament by enacting the constitutional amendment act. ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आप चेंज कर सकते हो फंडामेंटल राइट को भी। Now Golaknath versus state of Punjab, ये एक इंपॉर्टेंट केस है, इसको prospective of overruling, overruling prospective case भी कहा जाता है इसको, राइट। इस पर्टिकुलर केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया कि fundamental could not be amended by the parliament. Fundamental right को आप अमेंड नहीं कर सकते पार्लियामेंट द्वारा, even for the implementation of directive principles. Directive principles को इंप्लीमेंट करने के लिए आप फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकते, ठीक है, पार्लियामेंट अमेंड नहीं कर सकती। And it was contradictory to its own judgement of Shankari Prasad case. तो ये जो जजमेंट आया गोलकनाथ वाले केस में, वो शंकरी प्रसाद वाले केस से जो है कॉन्ट्रडिक्टरी था, ठीक है। फाइनली केशवानंद भारती केस आया। इस पर्टिकुलर केस में कहा गया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट द्वारा, उन्होंने यहाँ पे गोलकनाथ वाले केस को ओवर रूल किया और ये कहा, डिक्लेयर किया कि parliament can amend any part of the constitution. Parliament किसी भी पार्ट को कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंड कर सकता है, but it can not alter its basic structure. वो बेसिक स्ट्रक्चर को ऑल्टर नहीं कर सकता। और उसके बाद ही जो है आपका right to property article 31 was eliminated from the list of fundamental right. जो अब आर्टिकल 31 में आ गया है वो आपका जो है एलिमिनेट कर दिया गया था। आर्टिकल जो 31 है, सॉरी सॉरी आर्टिकल 31 जो है राइट टू प्रॉपर्टी, वो आपका एलिमिनेट कर दिया गया था फंडामेंटल राइट की लिस्ट से, राइट। अब 300 ए में आ गया है, 300 ए में आ गया है, क्लियर। इसका अमेंडमेंट भी प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Then comes your Minerva Mills versus Union of India वाला केस। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ that the honourable supreme court ने ये कहा कि पार्लियामेंट जो है अमेंड कर सकता है कोई भी पार्ट कॉन्स्टिट्यूशन का, but it can not change the basic structure of the constitution. अब ये वाला केस जो है आपका केशवानंद भारती के बाद आया। अब ये सारे केस की जो ये लाइन, जो स्ट्रीम लाइन है, जो ये टाइम लाइन है इसकी, ये इंपॉर्टेंट है। पहले बात करी हमने चंपारण वाले केस की, उसके बाद हमने बात करी गोलकनाथ वाले वाले केस की, और गोलकनाथ वाला जो केस था वो ओवर रूल किया गया केशवानंद भारती वाले केस में, और जो गोलकनाथ वाला केस था वो शंकरी प्रसाद से कॉन्ट्रडिक्टरी था, ठीक है। उसके बाद आपका आया केशवानंद भारती केस, उसके बाद Minerva Mills versus Union of India वाला केस आया। And this is we have completed your part 4, ठीक है। Directive principle of state policy आपका कंप्लीट हो गया है। Now we are talking about fundamental duties. अब फंडामेंटल ड्यूटीज को कैसे याद करना है प्रीलिम्स के लिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले फंडामेंटल ड्यूटीज हमने चुराया कहाँ, सॉरी हमने बोरो कहाँ से किया है, हमने बोरो किया है रशिया से, कहां से बोरो किया है? रशिया से किया है। Directive principle of state policy हमने आयरिश Constitution से बोरो किया है। नाउ इसको याद कैसे करें, ये एक पूरी लिस्ट दे रखी है, इसमें 11 ड्यूटीज दे रखा है आपका, ठीक है। सिर्फ एक ही आर्टिकल है जो फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है, दैट इज आर्टिकल 51A, ठीक है, 51A इसको इंट्रोड्यूस किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। ये ध्यान रखना, 51A जो आर्टिकल है वो फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है और रशिया से लेकर आए थे हम, इसको बोरो किया था। ये तीनों पॉइंट आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नाउ इसको याद करने के लिए आप जो है एक बना सकते हो N N S N B R N B R N. I hope you can see, oh you can't see, अच्छा ठीक है, यहां लिखती हूं मैं N N S N B R N E E S P E E, ठीक है। अब ये क्या लिखा है मैंने, कौन सी भाषा लिखी है, भाषा तो इंग्लिश ही लिखी है, बट आप जो है आ, इसको इस तरीके से याद करते हो, that is national flag and national anthem. पहला वाला N stands for national flag and national anthem. Next is national struggle for freedom, next is sovereignty, S for sovereignty, ठीक है। Then to defend the country and render national services, harmony and the spirit of the common brotherhood against all, और to preserve the rich heritage, उसको प्रिजर्व करने के लिए इम्प्रूव करना national environment, spirit of inquiry and form scientific temper भी इसमें आता है आपका, ह्यूमनिज्म भी इसमें ही आता है, public property and to abjure in violence, ठीक है। Next is excellence towards all the spheres, और लास्ट वाला जो ये है ना, यही इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, जो 86 अमेंडमेंट से ऐड किया गया, that is opportunity for education to child और ward between the age of 16 to 14 years. तो ये 86। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट चीज बताती हूँ, जो ये मेरे इंपॉर्टेंट चीज जो एग्जाम में हेल्प करते हैं, ठीक है। 86 अमेंडमेंट से आपको प्रीलिम्स में कभी भी एजुकेशन पे कोई भी क्वेश्चन आए, कोई भी क्वेश्चन आए, 86 अमेंडमेंट से ऐड किया गया है। अगर ये क्वेश्चन आता है कि कौन से अमेंडमेंट से एजुकेशन की बात करी गई है, सारी एजुकेशन की बात 86 अमेंडमेंट से करी गई है, ठीक है, चाहे फिर ये इस वाले आर्टिकल में हो या कहीं पे भी हो, ये ध्यान रखना, ठीक है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से बहुत सारे चेंजेस हुए हैं और 44 अमेंडमेंट से सिर्फ दो इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं, एक इमरजेंसी की प्रोविजन में और एक आपका प्रॉपर्टी, राइट टू प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में। बाकी सारे forty second, mostly forty second amendment हुए हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी 97 से आया है, 73 74 आपका पंचायत और म्यूनिसिपैलिटी की बात करता है। तो ये सारे आपको याद हो जाएंगे अपने आप ही, बट ये बात ध्यान रखना है, एजुकेशन वाली ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछे एजुकेशन के अमेंडमेंट के रिस्पेक्ट में 86 मार्क करके आना बिल्कुल सही जाएगा, ठीक है। चलो पार्ट 5 यूनियन, अगेन पॉलिटी के पार्ट पे आ गए यार। देखो थोड़ी एनर्जी दिखाओ आप लोग भी, सो that कि मैं भी आपको अपनी एनर्जी दिखा सकूं, राइट। तो अब हम आ चुके हैं इंपॉर्टेंट पार्ट पे पॉलिटी वाले, ठीक।
पॉलिटी वाले इंपॉर्टेंट पार्ट पे, अ, 44 से कौन सा है अमन? दो चीजें इंपॉर्टेंट है 44 की, मेजरली जो पूछी जाती है, इमरजेंसी की प्रोविजंस और आपका right to property, right to property, ठीक है। यस यस यस, 42 को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। चलो एक बार फटाफट मुझे थम्स अप करके बताओ कि अभी तक समझ में आया, मजा आ रहा है। Give me a thumbs up so that we can move ahead with the polity part. Come on, show me your जोश नाउ। चलो अपना अपना बताओ कि कितना हाई हो जोश में। Come on come on come on come on, everyone is sleeping और व्हाट? ऑल क्लियर, परफेक्ट, ठीक है। मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, आ रहा है, चलो ठीक है, चलो ठीक है, cool cool cool, perfect. Now will be discussing part, uh, article 368। हाँ पढ़ेंगे मयंक, वो भी पढ़ेंगे, don't worry. Thank you so much for so many thumbs up, thank you. Explain in English language along with Hindi. अच्छा ओके, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं Sonam, thank you so much for such a twinkle twinkle little star हो, thank you Aman, thank you so much. चलो anyways get back to the business now. हम पढ़ेंगे पॉलिटी का पार्ट जो बहुत ही मजेदार है। और मजेदार क्यों है? क्योंकि यहाँ पे बताया गया है कि प्रेसिडेंट के पास क्या पावर है, गवर्नर के पास क्या पावर है, और साथ में वाइस प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट करता है, किसको नहीं करता है, ये सारी चीजें हम पॉलिटी में पढ़ते हैं, ठीक है। तो यूनियन एग्जीक्यूटिव वाला पार्ट पढ़ने जा रहे हैं अब हम। अब यहाँ पे आर्टिकल 52 से 51 ए हमने देख लिया, फंडामेंटल ड्यूटीज है। 52 से 78 तक जो है बात करता है यहाँ पे यूनियन एग्जीक्यूटिव की, ठीक। बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट ब्रांच है गवर्नमेंट की। ये कहता है कि जो यूनियन एग्जीक्यूटिव है इंडिया का वो कंसिस्ट करता है किन लोगों से। जो यूनियन ब्रांच है, जो हम बात कर रहे हैं union executive of India consist of president, head of the state, vice president, prime minister, council of ministers who governs the union and the attorney general. तो अभी हम इन चार लोगों की, चार पांच लोगों की इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस करने वाले हैं, इनकी क्वालिफिकेशन, इनका अपॉइंटमेंट, इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे। नाउ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एम्पावर करता है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट्स की एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को, but is not allowed to exercise it alone. वो प्रेसिडेंट जो है ना, हम कहते हैं कि इंडिया का जो प्रेसिडेंट है दैट इज अ पपेट, ठीक है, उसको एक्ट करना होता है हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पे वो एक्ट करता है, right. Now the prime minister supervises the council of minister. देखो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसको हेड करने वाले प्राइम मिनिस्टर हैं और यहाँ पे अलग से प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट जो है जनरली सारे डिसीजन जो है अकेले नहीं ले सकता, मतलब अकेले वो बहुत कम डिसीजन लेता है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पे जनरल टर्म में समझो कि प्रेसिडेंट जो है वो एक तरीके का पपेट है, वो एक्ट करता है सिर्फ एड और एडवाइस पे किसके, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हेड कौन है, प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। ये सिंपल सी बात, ठीक है। अब यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो हेल्प करता है प्रेसिडेंट को उसकी एक्सरसाइज करने में उसकी एग्जीक्यूटिव पावर। तो एग्जीक्यूटिव पावर जब प्रेसिडेंट अपनी एक्सरसाइज करने जाता है तो वो किसकी हेल्प लेता है, कोर्ट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की हेल्प लेता है, उसी के एड एंड एडवाइस पे काम करता है, उसी की जो, जो भी बताते हैं उसके बारे में उस, उससे, उसके रिस्पेक्ट में ही वो बात करता है, ठीक है। Now union executive of India consist of three members. तो अगर हम यूनियन एग्जीक्यूटिव की बात करें इंडिया के, तो यहाँ पे तीन मेंबर्स हैं। To set law and govern the administrative work. Law को सेट करने के लिए और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क को पार्लियामेंट के अंदर गवर्न करने के लिए तीन इंपॉर्टेंट मेंबर्स हैं, और वो कौन है? पहला, the president. The president is the head of the of the state and union executive who exercise the executive power under the supervision and the direction of Prime Minister and Council of Ministers. As I have told you कि प्रेसिडेंट जब भी अपनी एग्जीक्यूटिव पावर को इस्तेमाल करता है, एग्जीक्यूटिव पावर को एक्सरसाइज करता है, तो उस पर्टिकुलर केस में वो किसकी हेल्प लेता है, किसकी मदद लेता है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की मदद लेता है। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को हेड कौन करता है, प्राइम मिनिस्टर करता है। तो all the executive powers were implemented in the name of the president. उसके बाद जो है एग्जीक्यूटिव पावर को इंप्लीमेंट किया जाता है in the name of the president. Qualification, duration to hold office, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए? तो यहाँ पे कहता है कि प्रेसिडेंट को सिटीजन होना जरूरी है, पहली इंपॉर्टेंट बात। अब जो ये पॉलिटी वाला पार्ट है ना, जो हम ये पढ़ रहे हैं, यूनियन हो गया, स्टेट हो गया, इससे ना आपके आर्टिकल बेस्ड क्वेश्चन नहीं आते, इससे आपके थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे जो मैं ये क्वालिफिकेशंस वगैरह बता रही हूँ, रिजाइन किसको करेगा, क्या क्वालिफिकेशन है, कितने टाइम तक ऑफिस होल्ड करेगा, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। बहुत सारे स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन में जीएसजीके में पॉलिटी वाला पार्ट आता है, तो वहां पे के, वहां के लिए भी ये रेलिवेंट है। तो बेसिकली पॉलिटी वाले पार्ट से Constitution का जो ये यूनियन वाला पार्ट है, स्टेट लेजिस्लेचर हो गया, पार्लियामेंट हो गया, इन सारे पार्ट से आपसे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आर्टिकल बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। But if we talk about directive principle of state policy और फंडामेंटल ड्यूटीज, वहां से आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि डायरेक्ट आर्टिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो गेट बैक here, आर्टिकल 56 जो है वो बात करता है कि says that the minimum age of the president should be 35। Minimum age कितनी होनी चाहिए? 35 होनी चाहिए, और वो इंडियन सिटीजन होना चाहिए। Also he has to be qualified as the elective member of house of people. Now this is an important thing. President की क्वालिफिकेशन की बात हो रही है, कह रहा है कि 35 ईयर मिनिमम होनी चाहिए, साथ में वो जो है इलेक्टिव मेंबर होना चाहिए कहाँ का, हाउस ऑफ पीपल का इलेक्टिव मेंबर होना चाहिए और वो इंडियन सिटीजन होना चाहिए। ये तीन बेसिक क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, याद कर लेना। Now as per article 56 clause 1 ये कहता है कि जो प्रेसिडेंट है वो होल्ड कर सकता है ऑफिस फॉर फाइव ईयर्स, पांच साल के लिए वो होल्ड कर सकता है। फ्रॉम द डेट, उस दिन से जिस दिन से उसने चार्ज लिया है उस दिन से वो पांच साल तक के लिए ऑफिस को होल्ड कर सकता है। Now the office of president can be empty in case of resignation और impeachment and if he dies और disqualified by the Supreme Court. कब प्रेसिडेंट का ऑफिस जो है एम्प्टी हो जाएगा, कब प्रेसिडेंट का ऑफिस खाली होगा, या तो वो मर जाए प्रेसिडेंट साहब, ठीक, या फिर वो रिजाइन कर दें, या फिर उनका इम्पीचमेंट हो जाए, ठीक है, या फिर वो डिस्क्वालीफाइड हो जाए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उस पर्टिकुलर केस में उनका ऑफिस खाली होगा। क्लियर? पावर और फंक्शन की बात करते हैं। आर्टिकल 53 में बता रखा है कि प्रेसिडेंट जो है, हमारे Indian Constitution में बता रखा है, वो इंप्लीमेंट कर सकता है लॉज और orders in, in and is a policy maker. वो एक पॉलिसी मेकर है, पॉलिसी भी बनाता है, ठीक है, बट अगेन सब कुछ एड एंड एडवाइस पे करता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के। He can supervise the armed force as supreme commander. अब ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है कि armed force as he, he can supervise the armed force as a supreme commander and he can address both parliaments, और वो एड्रेस कर सकता है दोनों ही पार्लियामेंट्स को, लोकसभा को भी और राज्यसभा को भी। He can appoint जजेस of both the Supreme Court and the High Court and higher officials of India. तो यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास ही पावर है कि वो अपॉइंट कर सकता है हाई कोर्ट के जजेस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस और हायर ऑफिशियल्स जो इंडिया के हैं उनको अपॉइंट कर सकता है। Now the president can announce war and peace under the prime minister's direction and the council of minister. तो यहाँ पे प्रेसिडेंट जो है वॉर अनाउंस कर सकता है, बट उसको, उसको पर्टिकुलर केस में उसको किसके डायरेक्शंस होने चाहिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्शंस होने चाहिए। वो सम्मन कर सकता है एज वेल एज वो डिसॉल्व कर सकता है पार्लियामेंट को। ये सारी पावर्स की बात कर रहे हैं हम प्रेसिडेंट की, ठीक है। तो क्या कहता है, वो सम्मन दे सकता है और साथ में डिसॉल्व कर सकता है किसी भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट को by his legislative power. Now the president can also exercise special power in times of national, state and financial emergency. तो इमरजेंसी के केस में यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास स्पेशल पावर्स भी दे रखी है। जब हम इमरजेंसी पढ़ेंगे वो हम डिस्कस कर लेंगे। तो वो प्रेसिडेंट के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें हो गई, क्वालिफिकेशन हमको पता होनी चाहिए, टाइम कब तक होल्ड करेंगे वो ऑफिस पता होना चाहिए, और उनका ऑफिस खाली कब होगा, जब वो रिजाइन करेंगे, जब वो मर जाएंगे, या फिर जब वो, आ, क्या कहते हैं डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे सुप्रीम कोर्ट द्वारा, या फिर वो जो है आ, मर जाएंगे, रिजाइन कर देंगे, या फिर वो इनका इम्पीचमेंट हो जाएगा, राइट। चलो now next is your vice president. Vice president के लिए देखो आर्टिकल 63 और 65 दे रखा है। आर्टिकल 63 65 में क्या बताया कि वाइस प्रेसिडेंट जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in the vacancy of president's office. तो जैसे ही प्रेसिडेंट का ऑफिस अगर मान लो वेकेंट हुआ, अगर मान लो किसी वजह से वो वेकेंट हुआ, तो यहाँ पे vice president important role play करता है। ही मस्ट बी, उसको क्या इलेक्टिव मेंबर होना चाहिए, कहाँ का, हाउस ऑफ पीपल का, लोकसभा का। यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट के लिए क्या कह रहा है, वाइस प्रेसिडेंट के लिए कह रहा है कि he must be ex chairperson of Rajya Sabha, ठीक है। वो क्या होना चाहिए, he must be an ex Chairperson of the Rajya Sabha, वो एक्स चेयरपर्सन, वो राज्यसभा का रह चुका हो चेयरपर्सन, ठीक है। He can exercise the function of the president in his absence. अगर मान लो प्रेसिडेंट नहीं है तो उसके एब्सेंस में वाइस प्रेसिडेंट एक्सरसाइज कर सकता है function. And in situation including his illness as well as death, resignation from his office. अगर मान लो मर गए हैं प्रेसिडेंट साहब, रिजाइन कर दिया है प्रेसिडेंट साहब ने, या फिर वो बीमार हैं, तो उस पर्टिकुलर केस में वाइस प्रेसिडेंट जो है प्रेसिडेंट के पावर्स फंक्शंस को परफॉर्म कर सकता है, एक्सरसाइज कर सकता है, ठीक है। Now prime minister, prime minister के बारे में 73 में दे रखा है। Prime minister is selected by the representative of the people. कौन सेलेक्ट करता है? रिप्रेजेंटेटिव पीपल, जो, जो भी लोगों के रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं among the member of Lok Sabha, वो रिप्रेजेंट, वो अपॉइंट करते हैं किसको? प्राइम मिनिस्टर को। जनता वोट करती है, right. He is the chief head of the government, वो गवर्नमेंट के चीफ हेड होते हैं, and head the council of minister, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड होते हैं आपके प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। ही एडवाइजेस दी प्रेसिडेंट, और ये एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को। जैसे मैंने बताया कि प्रेसिडेंट हमेशा जो है एड एंड एडवाइस पे काम करता है। Qualification and duration to hold office, उसके रिस्पेक्ट में क्या बताया यहाँ पे, ये कहता है कि प्रेसिडेंट जो प्राइम मिनिस्टर है has to be a member of Rajya Sabha और लोकसभा, उसका मेंबर होना जरूरी है राज्यसभा में या फिर लोकसभा में। He has to be of 25 years of age, minimum 25 साल का होना चाहिए, ठीक है। And in case is a member of Lok Sabha और मोर, तो उसको 30 ईयर्स का होना चाहिए। If is in case of Rajya Sabha का कैंडिडेट तो 30 साल की उम्र होनी चाहिए, और लोकसभा का कैंडिडेट है तो 25 साल होनी चाहिए। सिटीजन होना चाहिए इंडिया का। He can not be a part of any office that runs of for profit, ठीक है, कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वो होल्ड ना करे। Under Indian government of any state, किसी भी स्टेट के गवर्नमेंट के में वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड ना करे। He can not hold the office for indefinite time, वो इनडेफिनेट टाइम के लिए ऑफिस होल्ड नहीं करता है, ठीक है। But has to gain confidence of president and Lok Sabha, तो उसको प्रेसिडेंट और लोकसभा का कॉन्फिडेंस होना उस पर्टिकुलर केस में होना चाहिए। तो प्राइम मिनिस्टर के केस में ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नाउ पावर एंड फंक्शन की बात करें तो प्राइम मिनिस्टर जो है बिकम्स अ कम्युनिकेशन लिंक, वो एक कम्युनिकेशन लिंक के बीच में काम करता है बिटवीन किसके, पार्लियामेंट के और प्रेसिडेंट के। तो जो प्राइम मिनिस्टर है वो एक तरीके से एक कम्युनिकेशन लिंक है किसके बीच में, पार्लियामेंट के बीच में और प्रेसिडेंट के बीच में। Now he is responsible for advising the president, वो रिस्पॉन्सिबल है, कौन रिस्पॉन्सिबल है, प्राइम मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल है कि वो जो है एडवाइस करेगा प्रेसिडेंट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए काम दूसरे दूसरे मिनिस्ट्रीज में working under the Indian government. तो कौन सी कौन सी मिनिस्ट्री किसको किसको देनी है, क्या क्या वर्क डिस्ट्रीब्यूट करना है अंडर वेरियस मिनिस्ट्रीज, वो कौन एडवाइस करता है, प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करता है प्रेसिडेंट को। Clear? Now the Council of Union Executive must give all information regarding the union affairs or decision taken for the cabinet meetings administration. तो यहाँ पे जो यूनियन है ऑफ द काउंसिल एग्जीक्यूटिव वो क्या करेगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन देगा जो भी यूनियन अफेयर्स, जो भी अफेयर्स चल रहे हैं, जो भी डिसीजन लिया है मीटिंग में उसके बारे में। नेक्स्ट अथॉरिटी जो आपकी तीन इंपॉर्टेंट मेंबर्स है, तीसरी इंपॉर्टेंट मेंबर क्या है आपकी, एडवोकेट अटॉर्नी जनरल, ठीक है। Now attorney general advises the government of India on legal matters. Attorney general का क्या काम है कि वो लीगल मैटर्स में एडवाइस करेगी गवर्नमेंट को। लीगल मैटर्स में कौन एडवाइस करेगा, अटॉर्नी जनरल एडवाइस करेगा, ठीक है।
And represent this in front of the Supreme Court, और वो केसेस को रिप्रेजेंट करेगा सुप्रीम कोर्ट के सामने। Now they are nominated by the president on the recommendation of union cabinet and, uh, uh, and they are at the discretion of the president. और वो किसके डिस्क्रिप्शन पे है? प्रेसिडेंट की डिस्क्रिप्शन पे है। तो अटॉर्नी जनरल के लिए ये इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो भी देश के हमारे government के जो भी लीगल मैटर्स है उनको रिप्रेजेंट करना है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने, या उस पर एडवाइस चाहिए लीगल मैटर्स पे, तो कौन देगा? अटॉर्नी जनरल वो व्यक्ति है, वो देगा, ठीक है। उसको नॉमिनेट कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। किसके रिकमेंडेशन पे? यूनियन कैबिनेट के रिकमेंडेशन पे। और किस किस, किस पे, आ, किसके प्लेजर पे रहता है वो? प्रेसिडेंट के डिस्क्रिप्शन पे रहता है, ठीक है। नाउ क्वालिफिकेशन और ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो he has to be qualified for the role of as a जज इन सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। Thus he had to be a high court justice for 5 years, ठीक है, 5 साल वो हाई कोर्ट में जज रहा हो, और एन अटॉर्नी फॉर 10 इयर्स, या फिर उसने वकालत करी हो 10 साल की, और एन आउटस्टैंडिंग जूरिस्ट या फिर एमिनेंट जूरिस्ट हो वो। Now there is no presided duration for the attorney general of India. अब ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो ऐसा कोई स्पेसिफिक ड्यूरेशन नहीं दे रखा है अटॉर्नी जनरल के लिए। क्लियर? पावर और फंक्शन क्या पावर्स अटॉर्नी जनरल की? तो अटॉर्नी जनरल एडवाइस करता है government को लीगल इंप्लीकेशंस को लेकर, लीगल मैटर्स को लेकर। Now they also carry out the president's legal responsibilities. तो प्रेसिडेंट की जितनी भी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है कौन कैरी आउट करता है? अटॉर्नी जनरल करता है उसको। The attorney general does not have the right to attend in all the Indian courts. उसके पास अब यहाँ पे दिस इज इंपॉर्टेंट, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि अटॉर्नी जनरल जो है उसके पास राइट नहीं है कि वो अटेंड करे in all the Indian court, सारे इंडियन कोर्ट को अटेंड करने का उसके पास पावर नहीं है। And to join parliament session, ठीक है, and to join the parliament session but do not vote. Join कर सकता है पार्लियामेंट सेशन को बट वो वोट नहीं कर सकता। The attorney general represents the government in all the Supreme Court proceeding. और सुप्रीम कोर्ट की अगर कोई प्रोसीडिंग होती है तो यहाँ पे अटॉर्नी जनरल ही रिप्रेजेंट करता है government की तरफ से, ठीक है, वो ही आ, वो करता है government की तरफ से, वही रिप्रेजेंट करता है। Now council of minister, again a very important article, article number 74। The Council of Minister, Council of the Union Executive is a constitutional body in the Parliament. ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है आपकी पार्लियामेंट में। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो बिलोंग करता है टू 60 टू 70 मेंबर्स होते हैं approximately, including the state ministers as well as the cabinet ministers and deputy ministers. तो ये सारे मिला के कम से कम 60 से 70 मेंबर्स बेसिकली होते हैं। नाउ क्वालिफिकेशन ड्यूरेशन क्या होती है, ये ऑफिस कब तक होल्ड करते हैं? तो यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है must qualify to be member of either house of the parliament, किसी भी हाउस के, लोकसभा के या राज्यसभा के मेंबर हो, सिटीजन होने चाहिए इंडिया के, कोई भी स्पेसिफिक ड्यूरेशन नहीं दे रखा है उनके लिए। And the prime minister can ask any minister to resign and the president can appoint any minister. तो प्राइम मिनिस्टर कह सकता है कि तुम जाके रिजाइन कर दो किसी भी मिनिस्टर को, और यहाँ पे कह रहा है कि प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट कर सकता है किसी भी मिनिस्टर को, ठीक। तो प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करने के लिए कह सकता है और प्रेसिडेंट अपॉइंट भी कर सकता है किसी भी मिनिस्टर को।
पावर और फंक्शंस क्या है? पावर और फंक्शंस में as the union executive of India consist of council of minister, they can exercise combined power with the legislative assembly. ये लेजिस्लेटिव असेंबलीज के साथ मिलकर कंबाइंड पावर एक्सरसाइज कर सकते हैं। And the true power in the country is held by the council of minister. मैंने क्या कहा कि सारे काम किसके एडवाइस पे होंगे, किसकी मदद से होंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस और uh, मदद से होंगे, राइट। तो उस पर्टिकुलर केस में जो ट्रू पावर है वो uh, इस कंट्री की वो किसके पास है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास है। Ministers rather than the governor take maximum decision in the cabinet. तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है सबसे ज्यादा डिसीजन लेते हैं कैबिनेट में। नाउ बिफोर मूविंग अहेड, एक इंपॉर्टेंट चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बैच स्टार्ट होने वाला है 12 जुलाई को। अगर आपको एनरोल करना है तो जल्दी से जाके एनरोल करो। कल बैच स्टार्ट होने वाला है शाम को 4 बजे से। आज अपने पेरेंट्स से बात कर लो, अपने माइंड मेकअप कर लो। अगर प्रिपरेशन करनी है डिटेल में, एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो trust me, just go and enroll to this life foundation batch. Use करो promo code Shri live. Shri live promo code से मिलता है सबसे ज्यादा डिस्काउंट और आपको ये कोर्स मिल जाएगा चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। और यहाँ पे आपको hand written notes, lecture notes, daily MCQ practice कराई जाएगी, सब कुछ आपको मिलेगा इस लाइफ फाउंडेशन बैच में। आपको सिर्फ पढ़ना होगा। एक बार एनरोल करने के बाद आपके पास बस ये काम होगा कि आपको पढ़ना है, आपको टेंशन नहीं लेनी कि कहाँ से क्या, सब कुछ पढ़ाया जाएगा जो भी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, राइट। तो कल से क्लास स्टार्ट होने वाली है 4 बजे से, आईपीसी और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट स्टार्ट होने वाला है। जल्दी से जाके एनरोल कर लेना इस लाइफ फाउंडेशन बैच में और यूज करना promo code Shri life for the maximum discount, right. Now चलो मूविंग अहेड, आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे पार्लियामेंट के बारे में। तो ये तो हमने पढ़ा है यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में। Now we are going to study about parliament. Parliament के बारे में पढ़ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Thank you Sonam, thank you. Now parliament के बारे में हम आ, बात करेंगे तो हम ये देखेंगे कि यहाँ पर जो पार्लियामेंट है आपका वो एक सुप्रीम लेजिस्लेटिव बॉडी है, ठीक है, वो एक सुप्रीम लेजिस्लेटिव बॉडी है। The parliament is the legislative organ of the union government and the parliament of India is the supreme legislative body. Parliament को हम एक सुप्रीम लेजिस्लेटिव बॉडी कहते हैं, राइट। अगेन उससे तो ऊपर कुछ है नहीं, तो इसलिए लेजिस्लेटिव बॉडी जहां पे लॉज बनाए जा रहे हैं, लेजिस्लेटिव का मतलब क्या है कि जहां पे लॉज बनाए जा रहे हैं, जहां पे लॉज फॉर्मुलेट किए जा रहे हैं, that is why we are saying that it is a supreme legislative body. Clear. अब यहाँ पे फर्स्ट पार्लियामेंट, अगेन ये थोड़ा आपका बहुत ज़्यादा डिटेल में हो जाएगा कि first elected parliament came into existence in April 1979, 1952। ये इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए पहला इलेक्टेड पार्लियामेंट जो है वो कब एग्जिस्टेंस में आया था? अप्रैल 1952 में आया था। नाउ जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है वो दे रखा है आपका आर्टिकल 79 से लेके 122 में in part 5 of the constitution, ठीक है। तो ये सारे आर्टिकल्स बेसिकली बात करते हैं पार्लियामेंट के बारे में, ठीक है। इसमें बता रखा है कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन होता है, क्या आ, कैसे कॉम्पोजिशन होता है पार्लियामेंट का, क्या ड्यूरेशन होता है, कौन ऑफिस होल्ड करता है, क्या प्रिविलेजेस होते हैं, ये सारी बातें आपकी आर्टिकल 79 से लेके 122 तक बता रखी हैं। Now frame of reference for parliament, the framers of the Indian constitution Relied on the British pattern of parliament. अब अगर हम पार्लियामेंट को देखें कि पार्लियामेंट के रिस्पेक्ट में हमने कहाँ से आइडिया लिया, तो यहाँ पे जो हमारे इंडियंस हैं, जो, अ, फ्रेमर्स हैं Constitution के, उन्होंने किस पर रिलाई किया? ब्रिटिश पार्लियामेंट पे। ब्रिटिश का जो पार्लियामेंट है जिस पैटर्न पे चलता है उस तरीके से हमने उसको एनालाइज किया और फिर हमने इनकॉर्पोरेट किया rather than the American pattern. हम अमेरिकन पैटर्न पे नहीं गए, हम किस पैटर्न पे गए? हम जो है ब्रिटिश पैटर्न पे हमने अब, अ, देखा कि वहां पे किस तरीके से किस तरीके से काम होता है, right. Now the president is not an integral part of the legislature in USA. President जो है वो यूएसए में लेजिस्लेचर का इंटीग्रल पार्ट नहीं है, इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है। प्रेसिडेंट जो है यूएसए में लेजिस्लेचर का इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, बट इंडिया में है, बट इंडिया में है, राइट। तो अगर हम बात करें यूएसए के रिस्पेक्ट में, तो यूएसए में अगर हम लेजिस्लेचर की बात करें, जहां पे लॉज बनाए जाते हैं वहां की बात करें, तो वहां पे जो प्रेसिडेंट है आपका वो इंटीग्रल पार्ट नहीं है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, बट इंडिया में है, राइट। तो ये ध्यान रखना। ऑर्गन्स ऑफ पार्लियामेंट, अब दो इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, that is Rajya Sabha and Lok Sabha. Rajya Sabha को आप काउंसिल ऑफ स्टेट भी कहते हो, ठीक है, काउंसिल ऑफ स्टेट भी कहते हो। अब राज्यसभा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात समझ लो जो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, जो समझ में आपको अच्छे से आएगा। दैट इज, इसको आप अपर हाउस भी कहते हो, सेकेंड चैम्बर और you can say house of elders भी कहा जाता है राज्यसभा को। एंड ये रिप्रेजेंट करता है स्टेट को और यूनियन टेरिटरीज को ऑफ द इंडियन यूनियन, ठीक है। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट करता है। अब राज्यसभा को आप कह सकते हो permanent house of the parliament. Parliament का परमानेंट हाउस कहा जाता, कहा जाता है, अ, राज्यसभा को। क्यों? क्योंकि ये जो है डिसॉल्व नहीं होता, ये कभी पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होता, ठीक है। तो पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होता, इस वजह से इसको क्या कहा जाता है? परमानेंट हाउस भी कहा जाता है। Clear? Fourth schedule of the Indian Constitution deals with the allocation of seat in Rajya Sabha to the state and the union territories. ठीक है, तो आपका शेड्यूल 4 जो है बेसिकली बात करता है एलोकेशन ऑफ सीट्स की। कॉम्पोजिशन की बात करें तो जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो राज्यसभा की दैट इज 250 प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें से 238 मेंबर्स जो हैं वो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं कहाँ के? स्टेट के और यूनियन टेरिटरीज के, जिनको इलेक्ट किया जाता है इनडायरेक्ट तरीके से। और यहाँ पे 12 जो मेंबर्स होते हैं उनको कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। और अगर हम करंट स्ट्रेंथ की बात करें, प्रेजेंट की करंट स्ट्रेंथ की बात करें राज्यसभा की, तो इट इज 245, जिसमें से 229 मेंबर्स जो हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को, ठीक है, सॉरी स्टेट को, और 4 मेंबर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं यूनियन टेरिटरीज को, और 12 जो है नॉमिनेटेड हैं प्रेसिडेंट द्वारा। तो जो ये फिगर है ना आपकी, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। नाउ इलेक्शन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, अब इलेक्शन की अगर हम बात करें तो ये कहता है कि representative of states are elected by the members of state legislative assemblies. कौन, अ, कौन इलेक्ट करता है? स्टेट लेजिस्लेटिव, अ, असेंबलीज, ठीक है, इलेक्ट होते हैं by the members of the state legislative assemblies, right. Now अब जो ये रिप्रेजेंटेटिव हैं यूटी के, हर एक एक यूटी के in the Rajya Sabha are indirectly elected, उनको इनडायरेक्ट तरीके से इलेक्ट किया जाता है by the member of electoral electoral college specially constituted for that particular purpose, ठीक है। ओनली थ्री यूटीज, अब ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। Only three UTs that is Delhi, Puducherry और Jammu and Kashmir have representation in the Rajya Sabha, other do not have enough population. और बाकी यूनियन टेरिटरी से क्यों नहीं है? क्योंकि उनके पास पॉपुलेशन ही नहीं है, इस वजह से उन, उनकी तरफ से कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं है। Now the member nominated by the president are those who are, who have special knowledge, जिनके पास स्पेशल नॉलेज है और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है। कौन से कौन से एरियाज में? आर्ट में, लिटरेचर में, साइंस में, सोशल सर्विसेज में, इन इस पर्टिकुलर एरियाज में जिसके पास स्पेशल नॉलेज है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, उसको जो है प्रेसिडेंट साहब नॉमिनेट करते हैं। नाउ यहाँ पे एमिनेंट पर्सन होना चाहिए ऑफकोर्स, जिसके पास स्पेशल नॉलेज है, एक्सपीरियंस है बहुत साल का इन सारे एरियाज में, उसको ही जो है प्रेसिडेंट नॉमिनेट कर देते हैं। फंक्शन क्या है राज्यसभा का? तो Rajya Sabha has an important role in reviewing और altering the law initiated by Lok Sabha. तो लोकसभा जो लॉ इनिशिएट करती है उसको रिव्यू करने का काम किसका है? राज्यसभा का है। और दूसरा उसको ऑल्टर करने का काम किसका है? राज्यसभा का है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। It also, it can also initiate the legislation. यहाँ पे इनिशिएशन भी हो सकता है राज्यसभा में, ठीक है। लॉ को आप इनिशिएट भी कर सकते हो राज्यसभा में। And a bill is required to pass through the Rajya Sabha in order to become a law. अब अगर मान लो किसी भी बिल को पास होना है तो सबसे पहले हमने क्या, बेसिक सी बात समझो कि पहले जो है रखा गया लोकसभा में, राज्यसभा में पास हो गया, उसके बाद जो है एसेंट हो गई प्रेसिडेंट की और वो बिल बन गया। ये सब जानते होंगे बेसिक सी बात, राइट। तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर एक बिल को लॉ बनना है तो वो राज्यसभा से पास होना उसका जरूरी है, ठीक है। पावर स्टेट रिलेटेड मैटर्स के रिस्पेक्ट में राज्यसभा के पास ही पावर है, ठीक है। राज्यसभा जो है वो प्रोवाइड करता है representation to the states, therefore any matter that affects the state must be referred to it for its consent. तो क्योंकि यहाँ पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्टेट को राज्यसभा, तो कोई भी मैटर जो अफेक्ट करता है स्टेट को, उस पर्टिकुलर केस को राज्यसभा के सामने रेफर करना ही पड़ता है। द रीजन बीइंग उसके कंसेंट और उसके अप्रूवल के लिए। क्यों? क्योंकि वो रिप्रेजेंट कर रहा है स्टेट को, right. Now if the union parliament wishes to remove, transfer a matter from the state list, अगर मान लो यूनियन पार्लियामेंट है, ठीक है, पार्लियामेंट अगर जो है वो उसकी उस, ये ख्वाहिश है कि वो रिमूव करना चाहती है कोई भी मैटर या ट्रांसफर करना चाहती है कोई भी मैटर किसी भी लिस्ट से। सेवन स्केड्यूल में तीन लिस्ट दे रखे हैं, union list, concurrent list, state list, right. अब इन तीनों लिस्ट में से अगर मान लो पार्लियामेंट जो है ट्रांसफर करना चाहती है कोई भी मैटर एक लिस्ट से दूसरे लिस्ट में डालना चाहती है, तो उस पर्टिकुलर केस में राज्यसभा का अप्रूवल जरूरी है, इट इज नेसेसरी। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं, कुछ की पॉइंट्स आपको याद रखने पड़ेंगे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। Now talking about Lok Sabha, house of people कहते हैं इसको, ठीक है, लोअर हाउस के नाम से भी जा, जाना जाता है, and it is the first chamber और द पॉपुलर हाउस, ठीक है, उसको सेकंड चैम्बर कहते हैं, इसको फर्स्ट चैम्बर कहते हैं।
और इसको पॉपुलर हाउस भी कहते हैं। And it represents the people of India as whole, और ये पूरी जनता को रिप्रेजेंट करता है, राइट। लोकसभा जो है it represents the people at whole. Clear? Composition की हम बात करें तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है लोकसभा की इज फिक्स्ड एट 550, जिसमें से 530 जो है वो मेंबर होते हैं, वो are the member to be representative of the states, और 20 होते हैं आपके यूनियन टेरिटरीज से, ठीक है। तो इतने इतने मेंबर्स यहाँ पे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज होते हैं। करंट स्ट्रेंथ लोकसभा की 543 है, आउट ऑफ विच 530 जो है मेंबर रिप्रेजेंट हो रहे हैं स्टेट से और 13 रिप्रेजेंट हो रहे हैं यूनियन टेरिटरी से। Now these are the figures which you have to remember और आपको याद करनी पड़ेगी, वो आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फंक्शन क्या है लोकसभा का, लोकसभा करती क्या है? One of the most important function of Lok Sabha is to elect the executive. बहुत ही, uh, is to select the executive, sorry, executive को सेलेक्ट करने का सबसे इंपॉर्टेंट काम है लोकसभा का, राइट। तो one of the most important function of Lok Sabha is to select the executive, a group of a person who works together to implement the law made by the parliament. कि भाई जो भी लॉ पार्लियामेंट ने पास किया है उसको इंप्लीमेंटेशन को लेकर, ठीक है, यहाँ पे और एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे कह, कहता है कि लोकसभा का जो मेजर फंक्शन है that is to select the executive. Executive को सेलेक्ट करने का यहाँ पे मेजर फंक्शन है। Clear? Now this executive is often what we have in the mind when we use the term government. तो जब भी हम सरकार की बात करते हैं और हमारे दिमाग में जो पिक्चर आती है, this is what executive we are talking about here. Clear? Now powers की अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिसीजन इन ज्वाइंट सिटिंग, अब ये प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, this is important. Joint sitting हो गया, मनी बिल हो गया, इस पे क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में, राइट। अगर डिसीजन होगा ज्वाइंट सिटिंग को लेकर, क्या डिसीजन के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे कहता है कि any ordinary law needs to be pass by both the houses. कोई भी ऑर्डिनरी लॉ है तो उसका दोनों हाउस से पास होना जरूरी है। However in case of any difference between the house, अगर मान लो कोई डिफरेंस हो रहा है दोनों हाउस में, लोकसभा और राज्यसभा में, the final decision is taken by calling a joint sitting. तो फाइनल डिसीजन कैसे लेंगे? अगर मान लो राज्यसभा और लोकसभा में आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, किसी चीज को डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर वो कैसी चीज डिसाइड होगी? ज्वाइंट सिटिंग से उसको डिसाइड किया जाता है, राइट। तो ज्वाइंट सिटिंग सेशन होगा दोनों ही हाउस ऑफ पार्लियामेंट का। Due to a larger strength, क्योंकि बहुत ज्यादा लार्जर स्ट्रेंथ है, the view of Lok Sabha is likely to prevail in such meeting. क्योंकि स्ट्रेंथ अगर हम देखें राज्यसभा और लोकसभा में, तो स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा है? लोकसभा की ज्यादा है। अगेन यही बात यहाँ पे कह रहा है क्योंकि view of the Lok Sabha is likely to prevail, हमेशा जो है लोकसभा का व्यू प्रिवेल करता है because of its larger strength. 550 लगभग वहां पे लोग हैं तो उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है, तो ऑफकोर्स किसका व्यू ज्यादा होगा, उसका ज्यादा होगा। तो ज्वाइंट सेशन में जनरली व्यू जो है लोकसभा का प्रिवेल करता है।
Power in case of money matter, power in case of joint sitting देख लिया हमने। Now we are talking about power in case of money matter. यहाँ पे कहता है कि लोकसभा एक्सरसाइज करता है more power in money matters. Money matters में ज्यादा पावर को इस्तेमाल किया जाता है। वंस द लोकसभा पासेस, अगर मान लो यहाँ पे एक बार लोकसभा ने पास कर दिया बजट गवर्नमेंट का और एनी मनी रिलेटेड लॉ या कोई भी मनी रिलेटेड लॉ को पास कर दिया, the Rajya Sabha can not rejected. तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट और बहुत ही स्ट्रॉन्ग पावर है लोकसभा के पास कि जब भी कोई मनी रिलेटेड होता है लॉ या फिर जब भी कोई बजट की बात होती है तो एक बार अगर आ, पास कर दिया लोकसभा ने तो फिर राज्यसभा उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता। Clear? Now Rajya Sabha can only delay it by 14 days और सजेस्ट चेंजेस इन इट। अब राज्यसभा क्या कर सकता है, हद से हद मनी बिल के बारे में बता रही हूँ, मनी मैटर्स के बारे में बता रहे हैं कि राज्यसभा उसको डिले कर सकता है चौदह दिन, चौदह दिन के लिए या फिर सजेशंस दे सकता है कुछ चेंजेस करने के लिए। हाउएवर, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या चीज है, that the former may or may not accept these changes. तो कोई जरूरी नहीं है कि राज्यसभा ने जो भी सजेशंस दिए हैं उसको लोकसभा एक्सेप्ट करे ही करे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। हो सकता हो एक्सेप्ट कर ले वो सजेशंस, हो सकता हो ना करे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है in respect of money matters. Now power over council of minister. अब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के ऊपर पावर के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो जो लोकसभा है आपका वो कंट्रोल करता है पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को, ठीक है। अगर मान लो कोई मेजोरिटी है, ठीक है, if the majority of the Lok Sabha members says that no confidence in the council of minister, अगर मान लो they have no confidence in the council of minister में उनका कोई भी कॉन्फिडेंस नहीं है, तो all the ministers including the prime minister have to quit. तो फिर वहां पे सारे ही council minister, in fact prime minister को अगर वो कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं तो वहां पे सबको ही ऑफिस को छोड़ना पड़ता है। The Rajya Sabha does not have this power, but Rajya Sabha के पास ये पावर नहीं है, ठीक। तो ये है in respect of your council of ministers के ऊपर पावर, मनी मैटर्स के ऊपर पावर और उसके उसके ऊपर हमने पावर देख ली लोकसभा की। नाउ प्रेसिडेंट के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे कह रहा है president of India is not a member of either house of parliament, ये किसी भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट का मेंबर नहीं होता। Does not sit in the parliament to attend the meetings, यहाँ पे ये पार्लियामेंट में बैठता भी नहीं है, मीटिंग्स पे अटेंड नहीं करता। बट अगर वो चाहे, बट वो जो है उसको इंटीग्रल पार्ट माना जाता है पार्लियामेंट का, क्योंकि अगर पार्लियामेंट की जो आपकी आर्टिकल यूज करी गई है उसमें साफ साफ लिखा है parliament includes president and both the houses, Lok Sabha भी और राज्यसभा भी। तो इंटीग्रल पार्ट है ये पार्लियामेंट का, बट ये जो है अटेंड नहीं करता है मीटिंग्स में और ना ही बैठता है मीटिंग्स में और ना ही किसी भी हाउस का ये मेंबर होता है, ठीक है। He is the head of the state and the highest formal authority in the country. तो प्रेसिडेंट जो है अगेंस्ट द हाईएस्ट अथॉरिटी है, इससे ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं है और यहाँ पे ही इसको हेड ऑफ द स्टेट माना जाता है। अपॉइंटमेंट की अगर हम बात करें तो elected member of parliament MPs जो होते हैं और elected member of legislative assemblies that is MLAs, वो इलेक्ट करते हैं प्रेसिडेंट को। तो प्रेसिडेंट को कौन अपॉइंट करता है? एमपीज और एमएलएज अपॉइंट करते हैं। पावर की बात करें अगर हम बिल को पास करने की बात करें तो उसमें आपको कंसेंट लेनी होती है प्रेसिडेंट की। अब bill pass by both the house of parliament can not become law, वो लॉ नहीं बन सकता जब तक प्रेसिडेंट उसकी कंसेंट ना दे दे, प्रेसिडेंट की एसेंट ऑब्टेन ना हो जाए। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट की पावर है। Summoning and prorogation of houses, उसके पास ये पावर है कि वो सम्मन कर सकता है, प्रोरोगेट कर सकता है बोथ दी हाउसेस को, डिसॉल्व, uh, कर सकता है लोकसभा को और इशू कर सकता है ordinance when houses are not in session. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है जो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है कि ये सम्मन कर सकता है किसी भी हाउस को, ठीक है, साथ में कह रहा है इसके पास ये पावर है कि वो डिसॉल्व कर सकता है लोकसभा को और इशू कर सकता है ऑर्डिनेंस। जब दोनों ही हाउस जो है पावर में नहीं, जब दोनों ही हाउस जो है सेशन में नहीं है, तो उस पर्टिकुलर केस में यहाँ पे वो जो है ऑर्डिनेंस भी इशू कर सकता है। Clear. Now membership of parliament, qualification की बात करें अगर हम राज्यसभा में तो यहाँ पे एटलीस्ट थर्टी ईयर्स चाहिए, ठीक है। ही और she should make an oath और अफर्मेशन स्टेटिंग दैट जो भी बात बता रहा है वो सब कुछ ट्रू है, ठीक है, और गुड फेथ में बना रहा है, ये सारी चीजें उसको ओथ में कहनी पड़ेंगी। According to the representative of the representation of representation of people's act, इसको अगर हम देखें उसको रजिस्टर करना पड़ेगा as a voter in the state from which he is seeking to election, to elect for the Rajya Sabha, ठीक है, जहां पे भी वो कोशिश कर रहा है इलेक्ट करने के लिए, वहां पे उसको रजिस्टर करना पड़ेगा एज अ वोटर उस पर्टिकुलर स्टेट में। अब यहाँ पे लोकसभा के बारे में बात करें तो एज मिनिमम क्या है, 25, उसको डिक्लेयर करना पड़ेगा ओथ से और अफर्मेशन से कि जो भी बात बता रहा है वो गुड फेथ में कर रहा है, ट्रू है, अपहोल्ड करने के लिए sovereignty and integrity of the India, वो प्रोसेस कर सकता है। दूसरी qualification as may be laid by the parliament and must registered as a voter in the constituency of in India, ठीक है, उसको रजिस्टर करना पड़ेगा। Person contesting from the reserve seat should belong to the SC और ST tribe as the case may be. तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है प्रीलिम्स के लिए, जो चीज़ है वो आपने आपको बता दी, एज वगैरह इंपॉर्टेंट है, क्वालिफिकेशन वगैरह इंपॉर्टेंट है, वो ध्यान रखना। डिस्क्वालिफिकेशन, अब ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, यहां से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनल ग्राउंड पे, ठीक है। इफ शी और he holds the office of profit, अगर वो यूनियन में या फिर स्टेट गवर्नमेंट में वो होल्ड करता है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, तो उस पर्टिकुलर केस में उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। दूसरा, अगर वो अनसाउंड पर्सन है या कोर्ट ने उसको डिक्लेयर कर दिया है अनसाउंड, या फिर वो जो है डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गया है कोर्ट द्वारा उस पर्टिकुलर केस में, या फिर वो अब सिटीजन नहीं रहा देश का, या फिर वो डिस्क्वालीफाइड है किसी भी लॉ द्वारा जो पार्लियामेंट ने बनाया है, तो इन सारे सिचुएशन में कॉन्स्टिट्यूशनल ग्राउंड पे उस पर्सन को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। स्टैट्यूटरी ग्राउंड्स जो आपके रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में दे रखे हैं, अगर उसको किसी करप्ट प्रैक्टिस में गिल्टी फाउंड किया गया, ठीक है, या इलेक्शन ऑफेंसेस में उसको पकड़ा गया, कन्विक्ट किया गया किसी पर्टिकुलर ऑफेंस के लिए resulting into two और more years of इम्प्रिजनमेंट, ठीक है। जैसे कि अभी हमने डिफेमेशन वाला केस देखा, राइट, राहुल गांधी का, तो वो सेम यहाँ भी इसी में फॉल करता है आपका। अगर उसको डिसमिस किया गया है गवर्नमेंट से, सर्विस से, बिकॉज ऑफ उसके खिलाफ करप्शन चार्जेस लगे हैं या फिर डिसलॉयल्टी है टूवर्ड्स द स्टेट, कन्विक्शन हुआ है उसको promoting enmity between different groups और for the offence of bribe, अगर ब्राइब लेते हुए पकड़ा गया है या फिर एनिमिटी क्रिएट कर रहा है डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में उस पर्टिकुलर केस में, या पनिश किया गया है फॉर प्रीचिंग और practising social crimes such as untouchability, dowry और सती। तो इन सारे केस में स्टैट्यूटरी ग्राउंड पे इस पर्टिकुलर एक्ट में पर्सन को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, फिर वो मेंबर नहीं रहेगा पार्लियामेंट में, राइट। नाउ टेन्योर की बात करते हैं। अगर हम टेन्योर की बात करें तो राज्यसभा का क्या टेन्योर है? राज्यसभा का टेन्योर होता है अराउंड सिक्स ईयर्स, ठीक है। इसको ये पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होता, मैंने आपको पहले भी बताया। यहाँ के जो है वन थर्ड मेंबर जो है रिटायर करते हैं हर दो साल पे। इस राज्यसभा के वन थर्ड मेंबर जो है रिटायर करते हैं एवरी टू ईयर्स, ये इंपॉर्टेंट है। They are entitled to contest again for the membership, और अगेन दोबारा वो मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लोकसभा की बात करें तो इसका पांच साल का टेन्योर रहता है, but the president on the advice of council of minister may dissolve it before the expiry of five years. ये क्या कहता है कि यहाँ पे प्रेसिडेंट को बताया कि बट प्रेसिडेंट जो है on the advice of whom, council of minister के एडवाइस पे प्रेसिडेंट जो है वो डिसॉल्व कर सकता है पांच साल से पहले। टेन्योर क्या रहता है? पांच साल रहता है। Clear. Now next is in case of national emergency. National emergency अगर लगी हुई है देश में मान लो, तो it can be extended for one more year. तो एक साल के लिए इसको एक्सटेंड किया जा सकता है, but it will not exceed six months after the emergency is over. तो इमरजेंसी खत्म हो गई तो छह महीने से ज्यादा एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, और अगर मानो नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है तो एक साल तक इसको एक्सटेंड किया जा सकता है, इसके पीरियड को, लोकसभा के पीरियड को, टेन्योर को एक साल तक एक्सटेंड किया जा सकता है। क्लियर। नाउ मूविंग अहेड, अब ये सारी कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान रखनी है। ऑफिशियल्स राज्यसभा के बारे में, तो वाइस प्रेसिडेंट जो है उसको मैंने क्या बताया कि वो एक्स ऑफिशियल पर्सन होता है, चेयरपर्सन होता है राज्यसभा का, ठीक है, और वो प्रिसाइड करता है राज्यसभा में मीटिंग्स में, राज्यसभा की मीटिंग्स में वो प्रिसाइड करता है, मतलब वो चेयर करता है उस, उस मीटिंग को। अगर वो एब्सेंट है तो उस पर्टिकुलर केस में deputy chairman elected by the members, उसकी वही उसके जो मेंबर्स होते हैं वही इलेक्ट करते हैं डिप्टी चेयरमैन को, वो प्रिसाइड करता है सारी मीटिंग्स को हाउस की। लोकसभा के केस में प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है? स्पीकर होता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। लोकसभा के केस में प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है? लोकसभा स्पीकर होता है। राज्यसभा के केस में वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन होते हैं वो प्रिसाइड करते हैं मीटिंग्स को। अब यहाँ पे ये ध्यान से समझो, ये कहता है कि मान लो Lok Sabha speaker, if she और he remains a speaker even after the Lok Sabha is dissolve till the next house elects a new speaker in his or place. मान लो लोकसभा जो है वो डिसॉल्व कर गई तो वो स्पीकर जो है वो होल्ड करेगा ऑफिस आगे तक के लिए जब तक नई लोकसभा नहीं आ जाती, ठीक है। In the speaker's absence, अगर मान लो स्पीकर जो है एब्सेंट होता है, उस पर्टिकुलर केस में कौन होता है, डिप्टी स्पीकर उसके आगे जो है चलाता है, ठीक है, डिप्टी, डिप्टी स्पीकर प्रेसाइड करता है मीटिंग को। सिंपल सी बात है, डिप्टी चेयरपर्सन होता है, डिप्टी स्पीकर होता है, उनके मेंबर्स ही उनको इलेक्ट करते हैं, अपॉइंट करते हैं। अगर वो एब्सेंट है, मर गए हैं, रेजिग्नाइजाइन कर रखा है, इन सारी सिचुएशन में ये सारे डिप्टी स्पीकर और डिप्टी चेयरपर्सन जो है पिक्चर में आते हैं, ठीक है, प्रेसाइड करने के लिए मीटिंग को। Now power and functions of parliament. Power and functions of parliament की अगर हम बात करें क्या पावर और फंक्शंस है पार्लियामेंट के, तो सबसे पहले बात करते हैं लेजिस्लेटिव फंक्शंस की। तो यहाँ पे कहता है only parliament can make laws on the subject of union list. Union list, state list, concurrent list, तीन लिस्ट सेवन स्केड्यूल में दे रखी है। अब ये कहता है कि जब भी यूनियन लिस्ट की बात आएगी तो किसके पास पावर है, सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो लॉ बना सकता है on the subject of union list, right. Along with the state legislature the parliament is empowered to make, uh, laws on the concurrent list. But यहाँ पे आगे देखो, स्टेट लेजिस्लेचर के साथ मिलकर पार्लियामेंट जो है उसके पास ये पावर है कि वो कॉन्करेंट लिस्ट पे भी लॉ बना सकता है, क्योंकि कॉन्करेंट लिस्ट पे दोनों लॉज बना सकता है, स्टेट भी बना सकता है, यूनियन भी बना सकता है, right. In a subject not mention in any list, मान लो कोई सब्जेक्ट जो है किसी भी लिस्ट में मेंशन नहीं है, उस पर्टिकुलर केस में the residuary power are vested with the parliament. तो उस पर्टिकुलर केस में जो बची कुची पावर है, मान लो कोई मैटर है उसका कहीं भी किसी भी लिस्ट में नाम नहीं है, ठीक है, किसी भी लिस्ट में वो फॉल नहीं कर रही है, तो उस पर्टिकुलर केस में जो रेजिडरी पावर, जो बची कुची पावर है वो किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। वो किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। नाउ ये तो हमने बात करी लेजिस्लेटिव फंक्शन की। अगर हम बात करें फाइनेंशियल फंक्शंस की, तो it is a custodian of the public money. Parliament is a custodian of public money. Government can neither impose any tax on the public nor spend money without the approval of the parliament. तो देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट काम है पार्लियामेंट का, कितना इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि भाई जितना भी पैसा है, ठीक है, वो जितना भी पब्लिक मनी है, जितना भी आपका और हमारा पैसा है, इस सब का कस्टोडियन कौन है, पार्लियामेंट है। तो यहाँ पे कह रहा है कि गवर्नमेंट ना तो टैक्स इंपोज कर सकती है, ना ही कोई पैसा खर्च कर सकती है बिना पार्लियामेंट के अप्रूवल के। इसी वजह से देखो the budget is approved by the parliament every year. इसी वजह से बजट जो है हर साल पार्लियामेंट अप्रूव करती है, ठीक है, इसी वजह से ये पार्लियामेंट जो है हर साल अप्रूव करती है। नाउ इलेक्टोरियल फंक्शंस की बात करें अगर हम, तो it participates in the election of the president of India. Parliament participate करती है in the election of the president, ठीक है, and also elects the vice president, और वाइस प्रेसिडेंट को भी इलेक्ट करती है। नाउ लोकसभा जो है वो इलेक्ट करती है स्पीकर को और डिप्टी स्पीकर को, and Rajya Sabha elects deputy chairman. मैंने बताया कि जो लोकसभा है उसके मेंबर ही स्पीकर डिप्टी स्पीकर को अपॉइंट करते हैं। सिमिलरली जो च-, अ, आपका राज्यसभा है उसमें राज्यसभा ही उसके मेंबर्स जो हैं वो डिसाइड करते हैं डिप्टी चेयरमैन के पर्पस के को अपॉइंट करते हैं, इलेक्ट करते हैं। Clear. Now power of removal important है एग्जाम के लिए। कहता है that certain functionaries may be remove from the office on the initiative of parliament. तो ये भी फंक्शन है यहाँ पे पार्लियामेंट का, ये भी पावर है पार्लियामेंट के पास।
It can remove president, president को रिमूव कर सकते हैं, जजेस of supreme court, high court through impeachment for the violation of the constitution. कि भाई अगर आपने देश के संविधान को वायलेट किया है, ठीक है, देश के संविधान का के जो प्र-, ये आर्टिकल्स हैं इनको वायलेट किया है, वायलेशन किया है आपने Constitution का, तो इम्पीचमेंट के माध्यम से प्रेसिडेंट को रिमूव किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को, अ, रिमूव किया जा सकता है। किस ग्राउंड पे? वायलेशन ऑफ Constitution के ग्राउंड पे। यही प्रीलिम्स में आपसे पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, ठीक है, यही पूछा जाता है एग्जामिनेशन में। Now amendment of the constitution, most important parts of the constitution can be amended by the parliament by special majority. कैसे अमेंड होंगे? पार्लियामेंट द्वारा, अ, अमेंड हो सकते हैं जो provisions है Constitution के बाय स्पेशल मेजॉरिटी। कुछ ऐसे provisions हैं that can only be amended by the parliament with the approval of the states, और कुछ ऐसे provisions हैं Constitution में जो सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट ही अमेंड कर सकती है स्टेट्स के अप्रूवल लेने के बाद, ठीक है। Now parliament can not change the basic structure of the constitution, और ये बात केशवानंद भारती वाले केस में ऑलरेडी बताई गई है। क्लियर? तो यहाँ पे कह रहा है कि पार्लियामेंट चेंज नहीं कर सकती बेसिक स्ट्रक्चर, एल्स वो, एल्स वो जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से चेंजेस कर सकती है प्रोविजन में, और उसको कभी-कभी कुछ provisions के सर्टेन provisions में उसको स्टेट का अप्रूवल भी लेना होता है। नाउ पावर ओवर एग्जीक्यूटिव। अब देखो मैंने पहले भी बताया कि आपको जो ये सारे आर्टिकल्स हैं, जो ये पॉलिटी वाला पार्ट है, उसमें आर्टिकल से डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको जो क्वेश्चन आएगा वो थ्योरेटिकल नेचर का ही आएगा, राइट। नाउ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज पढ़ने वाले हैं अब हम, दैट इज पार्लियामेंट जो है वो एक्सरसाइज करती है कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव, ठीक है। कैसे? Through question hours, zero hours, calling attention, notice, adjournment motion etcetera. इसके थ्रू जो है, इन सारे मोशंस के थ्रू, इन सारे जीरो आवर, क्वेश्चनिंग आवर के थ्रू जो है पार्लियामेंट क्या करती है, एक्सरसाइज करती है कंट्रोल किस पे, एग्जीक्यूटिव पे। Now the government always take these motions very seriously. जब भी government है, ठीक है, government जो है वो इन सारे मोशंस को बहुत ही ज्यादा सीरियसली लेती है। क्यों, क्यों लेती है? क्योंकि जो गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं उनको क्रिटिसाइज किया जाता है बिकॉज ऑफ दिस, और इसकी वजह से बहुत ज्यादा इम्पैक्ट पड़ता है गवर्नमेंट पे, ठीक है। अल्टीमेटली फेस किसको करना पड़ता है, गवर्नमेंट को फेस करना पड़ता है। इसी वजह से गवर्नमेंट जो है हमेशा ए जीरो आवर हो गया, क्वेश्चनिंग आवर हो गया, ये एडजर्नमेंट मोशन हो गया, इन सब चीज, इन सारी चीजों को बहुत ही ज्यादा सीरियसली लेती है। नाउ लीडर्स इन पार्लियामेंट, अगर हम लीडर्स इन पार्लियामेंट की बात करें कि कौन लीडर्स होते हैं पार्लियामेंट में, तो leaders of the house, house में कौन कौन लीडर्स हैं। अब यहाँ पे under the rules of Lok Sabha, Lok Sabha की बात करें, the leader of the house means the prime minister. तो अगर आपसे कोई सवाल पूछे कि भाई लीडर ऑफ द हाउस कौन है, क्या आंसर होगा उसका? प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। और any other minister who is the member of Lok Sabha and is nominated by the prime minister to function as the leader of the house. या तो फिर प्राइम मिनिस्टर ने किसी को अपॉइंट कर रखा है कि भाई आप जो है, अ, क्या कहते हैं, पीएम ने नॉमिनेट कर रखा है कि परफॉर्म करने के लिए फंक्शंस लोकसभा के, उसको आपको कैसे जानोगे? प्राइम मिनिस्टर ने कह रखा है भाई ये पर्सन जो है वो लीडर ऑफ द हाउस है। तो उस पर्टिकुलर केस में वरना जनरल रूल क्या है? जनरल रूल अगर आपसे कोई पूछे कि लीडर ऑफ द हाउस कौन है, the answer is prime minister Lok Sabha में, ठीक है। Now there is also a leader of house in Rajya Sabha. Rajya Sabha में कौन होता है leader of house? Who is a minister and a member of Rajya Sabha and is nominated by the prime minister to function as such. जहां पे प्राइम मिनिस्टर ने उसको नॉमिनेट कर रखा है फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए, उस पर्टिकुलर केस में वो वाला जो मिनिस्टर होगा जो मेंबर भी है राज्यसभा का, वो मिनिस्टर है, वो मेंबर है राज्यसभा का और उसको प्राइम मिनिस्टर ने नॉमिनेट किया है, वो होगा आपका लीडर ऑफ द हाउस। वो क्या होगा? लीडर ऑफ द हाउस कहलाएगा। नाउ वो एक्सरसाइज कर सकता है direct influence on the conduct of the business, ठीक है। The office of the leader of the house is not mentioned in the constitution. अच्छा, लीडर ऑफ द हाउस के बारे में ऐसा कहीं से डायरेक्टली आपको Constitution में नहीं मिल जाएगा, but it is in the rules of the house. तो लोकसभा और राज्यसभा के जो रूल्स बना रखे हैं उसमें ये बात कर रखी है लीडर ऑफ द हाउस के, के रिस्पेक्ट में। Constitution में कोई डायरेक्ट रेफरेंस नहीं दे रखा है इसके रिस्पेक्ट में। तो लीडर्स ऑफ ऑपोजिशन, ऑपोजिशन के लीडर्स कौन होते हैं? Now the leaders of the largest opposition party having not less than 110 seats of the total strength, ठीक है, 1/10, ये ध्यान रखना प्रीलिम्स के लिए। Not having the 110 seat of the total strength of the house is recognized as the leader of the opposition in the house, ठीक है, उसको आप leader of the opposition of the house कहोगे। Now this is not very much important for the examination, बस 1/10 वाली स्ट्रेंथ की बात ध्यान रखना, clear. Now sessions of parliament, अगर हम सेशंस की बात करें, समनिंग, उसके रिस्पेक्ट में summoning is a process of calling all the members of the parliament to meet, कि भाई सम्मन किया है आपने कि सारे मेंबर्स पार्लियामेंट के मिलेंगे। The summoning of the parliament is given under article 85 of the constitution. President जो है वो सम्मन करता है each house of parliament from time to time. किसके पास पावर है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, प्रेसिडेंट के पास ही पावर है कि वो सम्मन करता है दोनों ही हाउस के, हाउस ऑफ पार्लियामेंट को टाइम टू टाइम, ठीक है। हाउएवर मैक्सिमम जो गैप रहेगा between the two session of the parliament can not be more than 6 months, और ये प्रीलिम्स के लिए आपका इंपॉर्टेंट है। क्या कहता है कि जो मैक्सिमम गैप रहेगा दोनों सेशन से पार्लियामेंट के, वो आपका 6 महीने से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Clear. Sessions, India does not have a fix parliamentary calendar. देखो इंडिया में ना कोई पार्लियामेंट्री कैलेंडर जो है वो फिक्स नहीं है, राइट, वो फिक्स नहीं है आपका। बाय कन्वेंशन, कन्वेंशन से parliament meets for 3 sessions in a year, तीन बार तीन सेशंस होते हैं बेसिकली जो पॉपुलर हैं, और ये है आपके कन्वेंशन से, कहीं पे ऐसा फिक्स कैलेंडर नहीं है पार्लियामेंट का। Budget session, that is the longest session, जिसको हम लॉन्गेस्ट सेशन भी कहते हैं, ठीक है। Start towards the end of January and concludes by the end of April, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। मानसून सेशन कब स्टार्ट होता है, ये इसको आप सेकंड सेशन के नाम से कहते हो, बिगिन होता है जुलाई में और अगस्त में खत्म हो जाता है। और विंटर सेशन जो है थर्ड सेशन कहलाता है, वो आपका नवंबर से दिसंबर चलता है। तो सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा है आपका? Budget session. Clear.
नाउ एडजर्नमेंट किसे कहोगे? An adjournment suspends the work, work in the sitting of the specified time for the specified time which may be for hours, days or week. Adjournment का मतलब भी बेसिकली क्या होता है, कोर्ट में एडजर्न हो गया मैटर, अगली तारीख लग गई, वही यहाँ पे उसी के रेफरेंस में यहाँ पे मतलब है कि एडजर्नमेंट क्या करता है, सस्पेंड कर देता है काम को in the sitting for the specified time, specified time के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ घंटों के लिए, कुछ, आ, कुछ आवर्स के लिए सस्पेंड कर देता है। Now when the meeting is terminated, अब जिस टाइम पे सस्पेंड हो गया है काम विदाउट एनी डेफिनेट टाइम, कोई डेफिनेट टाइम नहीं दे रखा, कोई डेट फिक्स नहीं कर रखी नेक्स्ट मीटिंग की, तो इसको आप क्या कहते हो, adjournment sine die, adjournment sine die forever, क्योंकि टाइम कोई फिक्स नहीं कर रखा है इस वजह से। नाउ जो ये पावर है एडजर्नमेंट की as well as the adjournment sine die lies with the presiding officer. किसके पास ये पावर है? प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पाव-, के पास पावर है एडजर्नमेंट की। और प्रिसाइडिंग ऑफिसर लोकसभा में कौन है? स्पीकर, और राज्यसभा में कौन है? चेयरपर्सन, ठीक है, उसके पास ये पावर दे रखी है। नाउ प्रोरोगेशन क्या होता है? जैसे एडजर्नमेंट, जैसे जैसे एडजर्नमेंट होता है उसके रिस्पेक्ट में जो हमने पढ़ा उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे देखो that prorogation terminates a sitting as well as the session of the house, ठीक है, पूरी सिटिंग को टर्मिनेट कर देता है और हाउस को भी टर्मिनेट कर देता है। और ये प्रोरोगेशन करता कौन है? सम्मन प्रोरोगेशन कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है इंडिया के। नाउ ये जो है डिफरेंट होता है डिसोल्यूशन से। ऐसा अगर प्रोरोगेशन हुआ है तो आप ऐसा नहीं मानोगे कि लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, ऐसा नहीं मानोगे, ठीक है, that is all together a different thing. Prorogation का मतलब ये है कि टर्मिनेट कर दिया गया है सिटिंग को और सेशन को भी टर्मिनेट कर दिया गया, और ये करता कौन है? प्रेसिडेंट करता है। कोरम का क्या मतलब होता है? कोरम का मतलब होता है that quorum refers to the minimum number of members required to be present for conducting a meeting, कि भाई इतने लोग तो होने चाहिए अगर मीटिंग कंडक्ट हो रही है तो इतने लोगों का, इतने मेंबर्स का प्रेजेंट होना जरूरी है, that is what is quorum, ठीक है। Now the constitution हैज fixed 110 strength as quorum for both the houses, that is Rajya Sabha and Lok Sabha. तो ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है दैट इज 110 स्ट्रेंथ, ठीक है, 110 स्ट्रेंथ होनी ही चाहिए फॉर कंडक्टिंग अ मीटिंग, और ये दोनों हाउस के लिए है, लोकसभा के लिए भी है और राज्यसभा के लिए भी है। Clear. Now joint session of parliament, अगर हम ज्वाइंट सेशन की बात करें तो ये आपका आर्टिकल 108 में दे रखा है। ये प्रोवाइड करता है joint sitting of Lok Sabha and Rajya Sabha. And Lok Sabha और राज्यसभा मान लो किसी बात पे नहीं, अ, सहमति पे आ पा रहे हैं तो उस पर्टिकुलर केस में ज्वाइंट सिटिंग कॉल कर दी जाती है। अब यहाँ पे कह रहा है कि मान लो to break the deadlock between the two, deadlock हो गया है, मान नहीं रहे हैं, वो भी नहीं मान रहे, ये भी नहीं मान रहे, दोनों हाउस नहीं मान रहे, टसल हो रहा है उनके बीच में, तो फिर एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है। ज्वाइंट सिटिंग कौन बुलाता है? प्रेसिडेंट बुलाता है। और प्रिसाइड कौन करता है ज्वाइंट सिटिंग को? ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, लोकसभा स्पीकर जो है प्रिसाइड करता है, ठीक है, लोकसभा स्पीकर जो है प्रिसाइड करता है। और जनरली ज्वाइंट सिटिंग में बेसिकली क्या होता है, जीतता कौन है? लोकसभा जीतता है, क्योंकि वहां पे स्ट्रेंथ ज्यादा होती है लोकसभा की, that is why. Now if the speaker is absent, अगर मान लो ज्वाइंट सीटिंग में स्पीकर नहीं है तो कौन बैठेगा? डिप्टी स्पीकर बैठेगा लोकसभा का, वो प्रिसाइड करेगा मीटिंग को, ठीक है। एंड अगर मान लो दोनों नहीं है, in the absence of both it is presided over by the deputy chairperson of the Rajya Sabha. तो जब स्पीकर भी नहीं है लोकसभा का, डिप्टी स्पीकर भी नहीं है, तो कौन प्रिसाइड करेगा उसको? Deputy chairman of the Rajya Sabha.
वो प्रिसाइड करेगा मीटिंग को। नाउ लेम डक सेशन, इसके बारे में किसी ने सुना होगा तो please let me know. Lame duck session क्या होता है? It refers to the last existing, last session of the existing Lok Sabha. तो जो लोकसभा आपकी एग्जिस्ट कर रही है उसका लास्ट सेशन होता है after a new Lok Sabha has been elected. ठीक है भाई, न्यू, न्यू लोकसभा इलेक्ट हो गई है, उससे पहले जो एग्जिस्टिंग लोकसभा है उसका लास्ट सेशन, इसको रेफर करता है यहाँ पे। ये कहता है those members of existing Lok Sabha who could not get re-elected, जिनका री-इलेक्शन नहीं हुआ है नए लोकसभा में, उनको क्या कहते हैं? लेम डक्स कहते हैं। उनको क्या कहते हैं? लेम डक्स कहते हैं। Clear? Now devices of parliamentary proceedings, question hour किसे कहोगे? मैंने क्या कहा कि जो पार्लियामेंट है ना वो, वो इन सारे क्वेश्चन, जो गवर्नमेंट इन सारे क्वेश्चंस को बहुत ज्यादा सीरियसली लेती है। क्वेश्चन आवर क्या होता है? The first hour of every parliamentary sittings is termi-, uh, is termed as question hour. तो जो पहला घंटा होता है, पहला घंटा जो होता है हर पार्लियामेंट्री सिटिंग का, उसको आप क्वेश्चन आवर कहते हो, right. Now it is mention in the rules of procedure of the houses, जो हाउसेस के रूल हैं उसके में मेंशन कर रखा है। ड्यूरिंग दिस टाइम, अब क्वेश्चन आवर चल रहा है अगर मान लो, then the member ask the question and minister usually give the answer. तो ब-, जो मेंबर्स हैं वो क्वेश्चन पूछते हैं और मिनिस्टर उसका जवाब देते हैं। जीरो आवर क्या होता है? Zero hour is an Indian parliamentary innovation. ये इंडियन पार्लियामेंट्री का खुद का इनोवेशन है, खुद से इनोवेट किया उन्होंने। It is not mention anywhere in the parliamentary rule book. Parliamentary rule book में कहीं नहीं दे रखा। अब इसके अंडर क्या होता है, जो एमपीज होते हैं वो रेस कर सकते हैं मैटर बिना किसी प्रायर नोटिस के। तो जीरो आवर में बिना प्रायर नोटिस दिए एमपी जो है सवाल पूछ सकते हैं, that is what is zero hour. और ये पार्लियामेंट्री का, पार्लियामेंट्री मेंबर्स का खुद का ही इनोवेशन है, ठीक है, कहीं पे मेंशन नहीं कर रखा। जीरो आवर स्टार्ट कब होता है? तो क्वेश्चन आवर पहला घंटा हो गया, तो जीरो आवर आपका immediately after the question hour, जैसे ही क्वेश्चन आवर खत्म होता है उसके तुरंत बाद आपका, अ, जो है जीरो आवर स्टार्ट हो जाता है। और लास्ट कब तक जीरो आवर चलता है? Until the agenda of daily regular business of the houses is taken up. तब तक सारे जो भी रेगुलर बिजनेसेस हैं, जो भी रेगुलर इश्यूज हैं, तब तक वो टेकन अप नहीं हो जाते, तब तक आपका जीरो आवर चलता है। Clear? Half an hour discussion, इसका मतलब होता है that it meant for discussing a matter of sufficient public importance. तो कोई ऐसा मैटर है जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का है उसको डिस्कस करने के लिए होता है, which has been subjected to lot of debates, right, and answer to which need, uh, need explanation on the matter of fact, you can say. Now speaker जो है वो अलॉट करता है तीन दिन in a week for such discussions. तो तीन वीक में तीन दिन अलॉट किए जाते हैं ऐसे डिस्कशंस पे, जो डिस्कशन होना है, जो डिबेट्स होनी है on the question of public importance. There is no formal motion और वोटिंग बिफोर द कोर्ट, इसमें कोई फॉर्मल मोशन और वोटिंग नहीं होती है इस पर्टिकुलर केस में।
Short duration discussion, it is also known as 2 hour discussions. At the time allotted for such, uh, discussion should not exceed 2 hours. तो 2 ही घंटे का डिस्कशन यहाँ पे इसमें अलाउड होता है। मेंबर जो होते हैं पार्लियामेंट के वो रेस कर सकते हैं discussions on the matter of urgent public importance. तो अर्जेंट पब्लिक मैटर के, के ऊपर डिस्कशंस करने के लिए यहाँ पे शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशंस होते हैं, ठीक है। स्पीकर जो है यहाँ पे 2 दिन अलॉट किया करता है वीक में, उसके लिए 3 दिन, इसके लिए 2 दिन for such discussion. And it is neither formal discussion, कोई फॉर्मल मोशन की जरूरत नहीं होती है कोर्ट के सामने और ना ही कोई वोटिंग होती है, ठीक है। और ये आपका एग्जिस्ट कर रहा है since 1953। Clear? Now moving ahead, legislative procedure. अब लेजिस्लेटिव प्रोसीजर क्या है पार्लियामेंट का, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे कहता है जो लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है वो आइडेंटिकल है in both the houses of parliament, Rajya Sabha में भी लोकसभा में भी सेम प्रोसेस है। Every bill has to pass through some stages in each house. हर एक बिल को एक स्टेज से गुजरना होता है एंड दिस इज इंपॉर्टेंट, और ये आपका मेंस एग्जामिनेशन के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है rather than prelims examination, right. Identical होता है दोनों का process. Bill is a proposal of the legislation, ठीक है। एक बिल में आपने ड्राफ्ट बनाया कि भाई ये सारे सेक्शन आप इनकॉर्पोरेट करना चाहते हो, सारी बातें उसमें लिखना चाहते हो। दैट बिकम्स एन एक्ट और लॉ व्हेन ड्यूली इनेक्टेड। तो जब बिल जो है इनैक्ट हो जाता है, जब उसको एसेंट मिल जाती है प्रेसिडेंट से, तब वो लॉ बन जाता है। टाइप्स ऑफ बिल, कितने तरीके के बिल होते हैं? तो जो बिल है वो इंट्रोड्यूस होता है पार्लियामेंट में आर ऑफ 2 टाइप्स, दो तरीके के होते हैं, ठीक है। जो पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किए जाते हैं बिल वो दो तरीके के होते हैं। एक होता है आपका public bill, that is government bill, जिसको गवर्नमेंट बिल भी कहा जाता है, और दूसरा होता है प्राइवेट बिल। और ये पब्लिक बिल और प्राइवेट बिल क्या होता है उसको देखो। क्लासिफिकेशंस, जो बिल इंट्रोड्यूस किए जाते हैं पार्लियामेंट में उसको 4 कैटेगरीज में डिवाइड किया है, फर्दर 4 कैटेगरीज में डिवाइड किया है। पहला ordinary bill. Ordinary bill concern with any matter other than financial matter. तो ऑर्डिनरी बिल में कुछ भी होगा बट फाइनेंशियल मैटर को छोड़कर, ठीक है, आ, को छोड़कर। Thank you Sonam, thank you so much. I just drink water and I start with the bill, ठीक है। I just drink water. सभी बच्चों को नींद आ रही है, अच्छा, और मुझे, और मुझे नींद नहीं आ रही। I just take a break for 1 minute. चलो बैक आ जाओ बिल समझने के लिए। Come on come on come on, break, break is over, break खत्म हो गया भाई, कंप्लीट भी करना है ना इसको। चलो नाउ बिल, बिल की बात करें तो ऑर्डिनरी बिल क्या है? ऑर्डिनरी बिल बेसिकली वो सारे बिल हैं बट उसमें फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स नहीं इंक्लूड होंगे। ऐसा कोई बिल जिसमें फाइनेंशियल सब्जेक्ट्स इंक्लूड नहीं है वो आपका ऑर्डिनरी बिल है, राइट। नाउ मनी बिल की बात करें, अगेन मनी बिल है, नाम ही बता रहा है किसके रिस्पेक्ट में होगा, फाइनेंशियल मैटर्स लाइक टैक्सेशन हो गया, पब्लिक एक्सपेंडिचर हो गया, ये सारी चीजें हो गई आपकी मनी बिल में। Thank you Rajat, once I will complete the class I eat, don't worry, ठीक है। Financial bill concern with the financial matters, but ये डिफरेंट होता है आपका मनी बिल से, बट ये जो है आपका डिफरेंट होता है मनी बिल से, right. Now constitutional amendment bill, अब इसमें होता है Constitution की प्रोविजंस को जो भी अमेंड करना है आपको, उसके रिस्पेक्ट में इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल के में बात होती है, क्लियर। अब जैसे मैंने बताया कि प्राइवेट बिल और पब्लिक बिल, अब ये चार्ट दिख रहा है आप लोगों को, प्राइवेट बिल और पब्लिक बिल, इसके रिस्पेक्ट में ये कहता है that it is introduced in the private bill. पहले हम पब्लिक बिल की बात कर रहे हैं, ठीक है। It is, it is introduced in the parliament by the minister. तो जो पब्लिक बिल होता है उसको कौन इंट्रोड्यूस करता है? मिनिस्टर करता है। जो प्राइवेट बिल होता है वो कोई भी मेंबर कर सकता है पार्लियामेंट का, other than minister, other than minister, ठीक है। जो आपका पब्लिक बिल है वो रिफ्लेक्ट करता है क्या चीजें, पॉलिसीज ऑफ द government, ठीक है। और ऑफ कोर्स रूलिंग पार्टी की जो की बात हो रही है, रूलिंग पार्टीज की जो पॉलिसीज के रिस्पेक्ट में वो रिफ्लेक्ट करता है पब्लिक बिल में। It reflects the mood of the political parties on the public matter. Private bill में वो रिफ्लेक्ट करता है जो पॉलिटिकल पार्टीज का जो भी, आ, का, जो भी कंसर्न है in respect of public matters. अब जो पब्लिक बिल है आपका, it has a greater chance to be pass by the parliament. Public bill जो है उसमें ज्यादा चांसेस हैं कि वो पार्लियामेंट द्वारा पास हो जाए, बट प्राइवेट बिल में लेस चांस होता है। और इसको इंट्रोड्यूस किया जाता है in the house requires seven days notice. तो अगर आपको पब्लिक बिल लाना है पार्लियामेंट में तो आपको सात दिन का नोटिस देना होगा। प्राइवेट बिल को रिक्वायर करने के लिए एक महीने प्रायर नोटिस देना होगा। पब्लिक बिल को लाने के लिए सात दिन का, प्राइवेट बिल को लाने में एक महीने का प्रायर नोटिस देना होता है, ठीक है। It is drafted by the concern department in consultation with the law department, ठीक है। अब जो पब्लिक बिल है उसको ड्राफ्ट किया जाता है लॉ डिपार्टमेंट की हेल्प से, और यहाँ पे जो ये प्राइवेट बिल है it is its drafting is the responsibility of the member concern. जो मेंबर होते हैं उनकी बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ड्राफ्ट करने के लिए प्राइवेट बिल को, क्लियर। नाउ मनी बिल और फाइनेंशियल बिल में मैंने आपको डिफरेंस बताया, ठीक है। और वो डिफरेंस क्या है यहाँ पे समझो, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए भी, in fact I would say mains के लिए भी आपके, आपको, आपको समझ में आएगा क्लैरिटी से। देखो मनी बिल और फाइनेंशियल बिल अलग होता है, एक तो पहली बात यही समझ लो, ठीक है। कैसे अलग होता है? अगर हम मनी बिल की बात करें और उसके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की बात करें तो आर्टिकल 1110 में दे रखा है मनी बिल के बारे में, ठीक है। और फाइनेंशियल बिल वन और फाइनेंशियल बिल टू यहाँ पे दो क्यों दे रखे हैं मैं बता देती हूँ, क्योंकि आर्टिकल 117 क्लॉज 1 डील करता है फाइनेंशियल बिल से, और जो ये सेकंड फाइनेंशियल बिल है ये दे रखा है आपका आर्टिकल 117 क्लॉज 3 जो डील करता है फाइनेंशियल बिल क्लॉज टू से, फाइनेंशियल बिल टू से। नाउ फाइनेंशियल बिल वन क्या है, टू क्या है, अब इसको समझो।
जो आपका आर्टिकल 110 है जो डील करता है मनी बिल से, deals only with the provision of article 110। सिर्फ 110 में ही मनी बिल की बात करी गई है और वहीं पे बात खत्म हो गई है। बट जो फाइनेंशियल बिल है उसमें मैंने आपको बताया कि 117 का क्लॉज ए और 117 का क्लॉज 3, इसके रिस्पेक्ट में कहता है कि also deals with general legislature along with the provision of 110। इसमें 110 के अलावा भी दूसरे लेजिस्लेशन की बात करी गई है। और जो आपका क्लॉज 3 है उसमें बात करी गई है प्रोविजन जो इन्वॉल्व करते हैं expenditure from the consolidated fund of India, but जो आपके 110 में इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, ये फर्क है। यहाँ पे जो ये फ-, फाइनेंशियल बिल 2 है वो किसकी बात कर रहा है, वो बेसिकली बात कर रहा है वो सारे प्रोविजन उसमें इन्वॉल्व होते हैं फाइनेंशियल बिल 2 में, जहां पे जो प्रोविजन जहां पे एक्सपेंडिचर हो रहा है कहां से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, और जो आपका 110 में इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, जो आपके प्रोविजंस 110 में इंक्लूडेड नहीं है, वो एक्सपेंडिचर आपके, अ, जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से हैं, बट वो आपके 110 में मनी बिल में इंक्लूड नहीं कर रखे हैं। Right now in respect of money bill, he and she decides whether the, whether a bill is a money bill और नॉट। अब यहाँ पे सर्टिफिकेशन ऑफ द स्पीकर कौन डिसाइड करेगा, स्पीकर डिसाइड करेगा वो मनी बिल है या फिर नहीं। फाइनेंशियल बिल 1 में कोई सर्टिफिकेशन रिक्वायर्ड नहीं है और फाइनेंशियल बिल 2 में भी कोई सर्टिफिकेशन रिक्वायर्ड नहीं है। मनी बिल वाले केस में सर्टिफिकेशन रिक्वायर्ड है। मनी बिल जो है आपका इंट्रोड्यूस किया जाता है सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में, ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है। फाइनेंशियल बिल 1 जो है आपका वो इंट्रोड्यूस किया जाता है लोकसभा में, और जो फाइनेंशियल बिल 2 है वो दोनों ही हाउस में इंट्रोड्यूस किया जाता है। ठीक, तो ये बात ध्यान रखना। नाउ प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन मनी बिल में needed to introduce them, money bill introduce करना है, प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए। फाइनेंशियल बिल 1 में भी रिक्वायर्ड है बट फाइनेंशियल बिल 2 में रिक्वायर्ड नहीं है। Bill in Rajya Sabha can not amended और रिजेक्टेड। मनी बिल राज्यसभा से कोई मतलब नहीं है, राज्यसभा ना तो अमेंड कर सकती है ना ही उसको रिजेक्ट कर सकती है। फाइनेंशियल बिल 1 जो है वो अमेंड हो सकता है और रिजेक्ट हो सकता है राज्यसभा में। सिमिलरली फाइनेंशियल बिल 2 जो है अमेंड हो सकता है और, अ, अ, रिजेक्ट हो सकता है राज्यसभा में। Clear? I hope it is clear. Now president की पावर मनी बिल को रिस्पेक्ट में देखो, यहाँ पे कहता है that can either accept or reject a money bill but cannot return for its con-, reconsideration. ये कह रहा है कि प्रेसिडेंट के रिस्पेक्ट, प्रेसिडेंट की क्या पावर है in respect of money bill, तो वो या तो एक्सेप्ट कर सकता है या फिर रिजेक्ट कर सकता है मनी बिल को, बट वो रिटर्न नहीं कर सकता रिकंसिडरेशन के लिए। But in case of financial bill 1 can return it for reconsideration, और फाइनेंशियल बिल 2 के लिए भी प्रेसिडेंट के पास ही पावर है कि वो रिटर्न कर सकता है रिकंसिडरेशन के लिए। Now joint sitting of house, कोई भी प्रोविजन नहीं है जो रिजॉल्व करेगा डेडलॉक मनी बिल के केस में। यहाँ पे प्रेसिडेंट सम्मन कर सकता है फाइनेंशियल बिल 1 में और फाइनेंशियल बिल 2 में, ठीक है, सम्मन कर सकता है।
Now joint sitting of both the houses, जो ज्वाइंट सिटिंग है it's an extraordinary machinery कि जहां पे भी डेडलॉक हो रहा है दोनों हाउस में तो, अ, ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है, ठीक है। कौन सी कंडीशन में डेडलॉक होता है, डेडलॉक मतलब कौन सी कंडीशन में टस बैठ जाती है लोकसभा और राज्यसभा में जिसकी वजह से ज्वाइंट सिटिंग बुलानी पड़ती है, वो कंडीशंस कौन सी है कि मान लो अगर बिल जो है रिजेक्ट कर दिया गया है दूसरे हाउस द्वारा उस पर्टिकुलर केस में, या फिर if the house is finally disagreed as to the amendment to be made in the bill, कि भाई एक हाउस जो है वो मना कर रही है, वो बिल्कुल एग्री नहीं कर रही इस चीज पे कि इस बिल में कोई अमेंडमेंट होना चाहिए, या फिर more than 6 months have elapsed from the date on the receipt of the bill by other house without bill being have passed by date. तो इन सारे सिचुएशन में आपका बेसिकली एक डेडलॉक बैठ जाता है, फिर ज्वाइंट सिटिंग बुलानी पड़ती है। एप्लीकेबिलिटी, जो प्रोविजन है आपका ज्वाइंट सिटिंग का, ये एप्लीकेबल होता है ऑर्डिनरी बिल्स पे और फाइनेंशियल बिल्स पे सिर्फ, ठीक है। तो जो ये ज्वाइंट सिटिंग का जो प्रोविजन है वो किस पे एप्लीकेबल होता है, सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल बिल पे होता है और ऑर्डिनरी बिल्स पे होता है, नॉट टू मनी बिल और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, अमेंडमेंट बिल। अब ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि जो ज्वाइंट सिटिंग की एप्लीकेबिलिटी है, ठीक है, ज्वाइंट सिटिंग कब एप्लीकेबल होगा, ओरिजिनल बिल के केस में, फाइनेंशियल बिल के केस में, सिर्फ मनी बिल में और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल में वो एप्लीकेबल नहीं होगा। And in case of money bill, money bill की अगर हम बात करें तो Lok Sabha has the overriding power, Lok Sabha के पास ज्यादा पावर है मनी बिल के केस में, while the constitutional amendment bill must be pass by each house separately. और कॉन्स्टिट्यूशनल हाउस के, के, अ, अमेंडमेंट वाले बिल के रिस्पेक्ट में दोनों ही हाउस से उसको पास होना जरूरी है। स्पीकर का रोल, लोकसभा का स्पीकर प्रिसाइड करता है ज्वाइंट सिटिंग के ऊपर, ये इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अगर वो नहीं है तो डिप्टी स्पीकर करता है, ठीक है। कोरम हम डिसाइड कर चुके हैं, 1/10 कोरम होता है। Now talking about parliamentary privileges, तो यहाँ पे कुछ इम्यूनिटीज दी जाती हैं, कुछ इम्यूनिटीज दी जाती हैं, अ, कुछ राइट्स दिए जाते हैं पार्लियामेंट के मेंबर्स को इंडिविजुअली और collectively. So that is why यहाँ पे उसको पार्लियामेंट्री प्रिविलेज कहा गया है, so that they can effectively discharge their function. और ये पावर, ये इम्यूनिटीज, ये राइट्स इसको इसलिए दिए गए हैं ताकि वो इफेक्टिव तरीके से अपनी पावर्स, अपने फंक्शंस को डिस्चार्ज कर सके, राइट। नाउ आर्टिकल वन, वन नॉट फाइव, uh, Constitution का, सॉरी, Constitution का आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194 पार्लियामेंट के केस में, स्टेट लेजिस-, पार्लियामेंट के केस में आर्टिकल 105 और स्टेट लेजिस्लेचर के केस में आर्टिकल 194 जो है बात करता है प्रिविलेजेस ऑफ Constitution के। Clear? And before starting with this, uh, आगे के आर्टिकल्स को पढ़ने से पहले ही मैं बता दूं कि देखो लाइव फाउंडेशन बैच 2 की क्लासेस कल स्टार्ट हो जाएंगी शाम को 4 बजे। और अब इस सेशन को खत्म करने के बाद जब भी हम खत्म करेंगे, जब भी हम पूरा Constitution खत्म करेंगे, तो उसके बाद आप सब तो डेफिनेटली सो जाओगे। तो कल सुबह उठ के अपने पेरेंट्स से बात करना, जो भी कोई डिसाइड करता है आपके घर में, उनसे बात करना और ये कहना कि मुझे तैयारी करनी है Judiciary की। और अगर आपको Judiciary की प्रिपरेशन करनी है तो StudyIQ आपकी मदद करता है और आपके लिए लाइव फाउंडेशन बैच 2 की क्लासेस लेकर आया है, जिसकी, अ, जिसकी जो है क्लासेस आपको शाम को 4 बजे से स्टार्ट हो जाएंगी, जिसकी क्लासेस 4 बजे से स्टार्ट हो जाएंगी। और अगर आपको प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक तैयारी करनी है और इस कोर्स को अफोर्डेबल प्राइस में खरीद सकते हो आप S H R, I L I V E Shri live code use करके, आपके यहाँ पे डिटेल में तैयारी कराई जाती है। एग्जामिनेशन के हर एस्पेक्ट को ध्यान में रखा जाता है, प्रीलिम से लेके इंटरव्यू, डेली एमसीक्यू की प्रैक्टिस, आपको hand written notes, lecture notes, ये सारी चीजें प्रोवाइड करी जाती हैं। एक मेंटर अलग से अलॉट किया जाता है जो आपको इस पूरी जर्नी में हेल्प करता है। तो अगर आप एक जुडिशियल एस्पिरेंट हो, लॉ का एग्जाम को टारगेट कर रहे हो, Judiciary के किसी भी स्टेट Judiciary के एग्जामिनेशन को, तो I would say you must go and enrol. इस कोर्स का ड्यूरेशन है आपका 2 साल का, एक साल में पूरा कोर्स कवर अप कर दिया जाएगा और एक साल आपके पास इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी। अफोर्डेबल प्राइस में ये कोर्स मिल रहा है, सारी चीजें GS, GK, legal current affair, answer writing, judgement writing, सब कुछ कवर कर रखा है इस लाइव फाउंडेशन बैच में। तो अगर आप टारगेट कर रहे हो एग्जाम को तो I would say you must go and enrol to this live foundation batch. Use promo code SHRILIVE for the maximum discount. Now let's come back to chapter 3 which talks about legislative power of the president. ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं legislative power of the president की और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है ये, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, मेंस एग्जामिनेशन के लिए। नाउ ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है बेसिकली, राइट? तो ordinance is an authoritative order और यू कैन से डिक्री जो एग्जिस्ट करता है बहुत ही छोटे टाइम के लिए, ठीक है। That is promulgated by the President of India on the recommendation of the Union Cabinet. जैसे मैंने बताया कि प्रेसिडेंट खुद से तो कुछ डिसाइड करता नहीं है, उसको सब कुछ जो है कौन एड और एडवाइस करता है, यूनियन कैबिनेट एड और एडवाइस करती है, राइट। आर्टिकल 123 Indian Constitution का जो एम्पावर करता है प्रेसिडेंट को कि वो, अ, लगा सकता है ordinance, right, when the parliament is in recess, जब दोनों हाउस सेशन में नहीं है तो वो ऑर्डिनेंस लगा सकता है। It is a very important legislative power of the president, और बहुत इंपॉर्टेंट लेजिस्लेटिव पावर है ये प्रेसिडेंट की। तो आखिरकार कब ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया जाता है, ठीक है। जेएलओ की स्पेशल क्लास। अच्छा एक चीज बताती हूं मैं आप लोगों को, एक इंटरेस्टिंग चीज बताती हूं। देखो देखो before starting with the ordinance, before starting with the ordinance, यहां पे देखो StudyIQ Judiciary का,
देखो before starting with the ordinance, before starting with the ordinance, यहाँ पे देखो StudyIQ Judiciary का,
ओके, सॉरी माय बैड, ठीक है। नाउ यहाँ पे देखो StudyIQ Judiciary का ये वेबसाइट, ये पेज है ना judiciary का, राइट। अब इस judiciary के पेज पे अगर जो जिन्होंने पूछा कि जेएलओ की स्पेशल क्लास होगी या नहीं होगी, उनको मैं आंसर कर रही हूँ यहाँ पे। तो जैसे ही ना आप जाओगे, जैसे ही आप जाओगे यहाँ प्लेलिस्ट पे, ठीक है, प्लेलिस्ट पे देखो नीचे देखो यहाँ पे रैपिड रिवीजन कंप्लीट सीरीज, ये दिख रहा है ना, rapid revision complete series by Shrimi Srivastava, ठीक है। इसमें आप जाओ और आप देखो कि इसमें सेलेक्ट करो इसको। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे आपको दिख रहा है जो, अ, Indian Constitution की लाइव क्लास चल रही है, वो तो चल ही रही है अभी। सीपीसी पूरा कंप्लीट है यहाँ पे, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की पूरी सीरीज है, आईपीसी पे पूरा कंप्लीट आईपीसी है रैपिड रिवीजन, सीआरपीसी का पूरा कंप्लीट रैपिड रिवीजन है, इंडियन एविडेंस एक्ट का पूरा कंप्लीट रैपिड रिवीजन है, लॉ ऑफ टॉर्ट्स और एसआरए का, इतने सारे एक्ट्स आपके जो ऑफकोर्स जेएलओ में मेजॉरिटी ऑफ एक्ट्स आपके यहाँ पे कवर है, तो आप इन सीरीज से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो आप इन सीरीज से ये जो, <clears throat> जो रैपिड रिवीजन है उससे आप रिवाइज कर सकते हो अपने एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। चलो come back now, back to the session. अच्छा, ऑर्डिनेंस कब प्रोमलगेट किया जाता है, कब लगाया जाता है ऑर्डिनेंस? तो दो ही कंडीशन है। पहली, जब दोनों ही हाउस ऑफ पार्लियामेंट जो है वो सेशन में नहीं होते, ठीक है, और even when one of the house is not in session और इस प्रोग्रोड, अगर मान लो, अ, जो है, जो मैंने बताया ना कि सम्मन करके बुला लेते हैं, प्रेसिडेंट के पास ये पावर दे रखी है या प्रोरोगेशन की पावर है प्रेसिडेंट के पास, उस टाइम पे जो है आपका, अ, ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया जाता है। Now this is because the bill needs to pass through both the house before it can be presented for the presidential essence, assent. अब बेसिकली क्या कह रहा है यहाँ पे कि जो ये दोनों ही जो बिल हैं उनको दोनों ही हाउस से पास होना है, ठीक है, और उसके बाद फिर प्रेसिडेंट की एसेंट चाहिए, इस वजह से पहली कंडीशन। दूसरी, the president can promulgate an ordinance only when he is satisfied, तभी जब वो सेटिस्फाई होता है कि ऐसे सर्कमस्टेंसेस एग्जिस्ट करते हैं for an immediate action in the form of ordinance, कि भाई इमीडिएट एक्शन लेने की जरूरत है in the form of ordinance. Clear? तो इन दोनों कंडीशन में जो है ऑर्डिनेंस को लगाया जाता है। Now parliamentary approval during sessions, ordinance must be approved by parliament within 6 weeks of reassembling. अब ये प्रीलिम्स के जो ये टाइमलाइन है ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ये कह रहा है कि पार्लियामेंट जो है, parliamentary approval during the session ordinance must be approved, approve हो जानी चाहिए 6 हफ्तों के अंदर ऑफ रीअसेंबलिंग और they shall cease to operate, ठीक है, खत्म होने से पहले, ठीक है, उनके ऑपरेशन को खत्म, खत्म होने से पहले यहाँ पे 6 हफ्ते से पहले ही हो जाए, 6 हफ्ते वाली बात ध्यान रखना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और बाकी यहाँ पे कि, अ, they, they will also cease to operate in case of resolution disapproving the ordinance are passed by both the houses. Now if the houses are reassembled on different dates, अगर मान लो हाउसेस जो हैं अलग-अलग डेट्स, डिफरेंट डिफरेंट डेट्स पर reassemble हो रहे हैं, the period of 6 weeks is calculated from the later of the two dates. तो उस दिन से हम कैलकुलेट करते हैं। This is not important for the prelims examination. अब यहाँ पे बस 6 वीक वाली बात ध्यान रखना जो इंपॉर्टेंट है। Now we are going to talk about union judiciary, ठीक है।
ठीक है, यूनियन Judiciary की हम बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट अगेन इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए, Judiciary से क्वेश्चन आता है क्योंकि अगेन जज का पेपर देने जा रहे हो तो क्वेश्चन तो आएगा ही ना। तो Judiciary से कौन अपॉइंट करता है, कैसे रिजाइन होता है, कैसे, कैसे क्या ड्यूरेशन होता है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, इन सब के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाता है। ठीक, सुप्रीम कोर्ट की बात करें, एपेक्स कोर्ट है, उससे ऊपर कोई कोर्ट नहीं है। तो Supreme Court of India is the highest court of the land as established by part 5 chapter 4 of the Indian Constitution. Now, according to the Indian Constitution, the role of Supreme Court is that of the federal court, guardian of the Constitution and the highest court of appeal. अगर सुप्रीम कोर्ट ने आपके फेवर में जजमेंट नहीं दिया तो आप किसी और कोर्ट में अपील कहीं और जा ही नहीं सकते अपील के लिए, मतलब उसकी वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है। गार्डियन माना जाता है Constitution का, क्योंकि अगर मान लो कोई भी फंडामेंटल राइट आपका वायलेट होता है तो आप रिट लेके कहाँ जाते हो, या तो हाई कोर्ट जाते हो या फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हो, राइट। तो सुप्रीम कोर्ट जो है उसको एपेक्स कोर्ट माना गया है, इसको इससे, इससे बड़ा कोई कोर्ट नहीं है। नाउ जो आपका आर्टिकल 124 है, आर्टिकल 124 से लेके 147 तक Indian Constitution के, यहाँ पे बता रखा है कि किस तरीके से कॉम्पोजिशन होता है, क्या जुरिस्डिक्शन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की। Primarily it is an appellate court which takes up appeal against judgment. Appellate court क्यों कहा जा रहा है, एपेलेंट कोर्ट का मतलब क्या है, यहाँ पे एपेलेंट वर्ड जो है अपील से ही आया है, right, which takes up the appeal against the judgment of the provisional high court, but it also take writ petition in case of serious human rights violation. Fundamental rights का वायलेशन होता है तो फिर यहाँ पे रिट भी लेती है supreme court under article 32 of the constitution. Clear? Now composition of the court कैसे इसको, कैसे क्या क्या कौन कौन लोग कंसिस्ट होते हैं इस पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट में, तो यहाँ पे कहता है कि Supreme Court consist of Chief Justice of India and until parliament by law prescribe a larger number more than other than 7 जजेस। तो पहले 7 जजेस था, अब तो चेंज हो गया है आपका। Thus the parliament increase the number, increase कौन करता है नंबर, पार्लियामेंट इंक्रीज करती है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, right. Now thus the total number of judges in a Supreme Court is at present is 34, 34 total है, including the Chief Justice of India, and the uh, Constitution does not provide the minimum number of judges. ये नहीं बता रखा कि मिनिमम नंबर ऑफ जजेस कितने होंगे, ठीक है। पहले 7 थे, फिर उसके बाद इंक्रीज हुआ दो दिन, एक बार 17 हो गए, फिर 35 हो गए, नाउ 17 हो गए, इसके बाद एक और नंबर इंक्रीज हुआ और अब फाइनली प्रेजेंटली 34 हैं आपके, राइट। नाउ क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है सुप्रीम कोर्ट जज बनने की, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपका 124 क्लॉज 3 में दे रखा है। कभी कभी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में ना क्वालिफिकेशन का क्लॉज पूछ लेते हैं, तो ये ध्यान रखना 124 क्लॉज 3 में क्वालिफिकेशन की बात करी गई है। सिटीजन होना चाहिए ऑफ कोर्स, उसके पास एटलीस्ट 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए as a जज ऑफ हाई कोर्ट और of 2 और मोर सच कोर्ट्स इन सक्सेशन के एक से एक, एक के बाद एक, दो या दो से ज्यादा कोर्ट में वो हाई कोर्ट में जज रहा है, ठीक है। 10 साल एज एन एडवोकेट उसके पास आ, होना चाहिए एक्सपीरियंस, ठीक है। एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट, ये ध्यान रखना, ठीक। और लास्ट में कहता है he is an he is in the opinion of the president a distinguished jurist, eminent personality है कोई, ठीक है, कोई एमिनेंट जूरिस्ट है, ठीक। तो वो और किसके ओपिनियन में, प्रेसिडेंट के ओपिनियन में अगर वो एमिनेंट जूरिस्ट है तो वो जो है जज हो सकता है सुप्रीम कोर्ट का। नाउ रिमूवल, इंपीचमेंट, रिमूवल कैसे होता है सुप्रीम कोर्ट जजेस का, ये दे रखा है 4 और 5 क्लॉज में। ये क्लॉज नंबर याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। 3 में क्वालिफिकेशन, 4 और 5 में रिमूवल के बारे में बात करी हुई है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे क्या कह रहा है, दैट अ जज may only be removed from his office by the order of the president. कौन रिमूव करेगा? प्रेसिडेंट रिमूव कर सकता है, ये हमने प्रेसिडेंट की पावर्स में भी पढ़ा था। On the ground of proven misbehaviour और इनकैपेसिटी, दो ग्राउंड जिसके बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट का जज रिमूव किया जा सकता है। रिमूवल की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। दो ग्राउंड क्या है, प्रूवन मिसबिहेवियर, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और फिर इनकैपेसिटी। इन दो ग्राउंड्स पे प्रेसिडेंट जो है रिमूव कर सकता है, आ, क्या कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट जज को। Now the order of the president, जो ये ऑर्डर है प्रेसिडेंट का, can only be passed after it has been addressed to both house of the parliament. तो पहले अगर मान लो किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को आपको रिमूव करना है तो उस पर्टिकुलर केस में प्रेसिडेंट रिमूव करेगा, ये बात ठीक है। इन दो ग्राउंड्स पे करेगा, इनकैपेसिटी पे, प्रूवन मिसबिहेवियर पे, इन दो ग्राउंड्स पे करेगा, ये भी बात ठीक है। बट यहाँ पे दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट से पास होना चाहिए, वो जो ऑर्डर प्रेसिडेंट का है वो दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट से पास होना चाहिए सेम सेशन में, एक ही सेशन में दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट उसको पास कर दें और हाँ कह दें कि भाई जज को हटाना है। The address must be supported by majority of total membership of that house, that is, and also by the majority of two, not less than two third. तो सिंपल मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी, दोनों मेजोरिटी से होना चाहिए और जो भी मेंबर प्रेजेंट है और वोट कर रहे हैं, ठीक है, तभी जो है रिमूव होगा जज सुप्रीम कोर्ट का। Now jurisdiction of Supreme Court, अब जुरिस्डिक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। आर्टिकल 129 स्टेट करता है that Supreme Court to be the court of record, ठीक, और 219 जो है हाई कोर्ट में बात करता है to be court of record. Now the Supreme Court shall be a court of record and shall have all the powers of such court including the power to punish for the contempt for itself, ठीक है। तो उसके बाद सारी पावर है पनिश करने की और इंक्लूड करता है उसमें power to punish for the contempt of itself, right. Now the Supreme Court has original, appellate और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन एज वेल। इसके अलावा उसके पास ओरिजिनल, एपेलेंट और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन भी है और वो दे रखा है आपका आर्टिकल 131 में Constitution के, जो ये कहता है कि original jurisdiction subject to the provision of the Constitution. इस लाइन का क्या मतलब है कि जो Constitution के प्रोविजंस हैं उनको ध्यान में रखते हुए the Supreme Court shall, to the exclusion of any other court, to have original jurisdiction in any dispute.
किसमें, कौन से डिस्प्यूट में यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन रहेगा, जहाँ पे डिस्प्यूट हो रहा है between the government of India और बिटवीन वन और मोर स्टेट, एक से या एक से ज्यादा स्टेट में और government of India के बीच में लड़ाई हो रही है, डिस्प्यूट हो रहा है, ठीक है, या फिर between the government of India and any state और state on one side और more than more than one और मोर देन वन और more than one states on the other side. एक तरफ स्टेट है, एक तरफ कुछ, एक तरफ कुछ स्टेट है, एक तरफ स्टेट और government of India है, या फिर दो, दो, दो या दो से ज्यादा स्टेट्स के बीच में आपस में लड़ाई हो रही है, वहां पे सुप्रीम कोर्ट के पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होता है, वहां ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होता है, right. Now appellate jurisdiction, article 132 बात करता है एपेलेंट जुरिस्डिक्शन की, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल नंबर भी इंपॉर्टेंट है, राइट। नाउ यहाँ पे कहता है कि Supreme Court in appeal from the high court in certain cases, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, हाई कोर्ट के से अगर आप मान लो हाई कोर्ट के डिसीजन से आप अग्रीव्ड हो तो आप अपनी अपील लेके सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, बट सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन से आप एग्रीव्ड हो तो फिर आप कहीं भी नहीं जा सकते क्योंकि वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है, right. Now article 132 clause 1, an appeal shall lie to the Supreme Court from any judgment, किसी भी जजमेंट से लाई कर सकता है अपील सुप्रीम कोर्ट में, किसी भी डिक्री से, किसी भी फाइनल ऑर्डर से हाई कोर्ट के, in the territory of India, whether in a civil, criminal और अदर प्रोसीडिंग, सिविल केस हो या फिर क्रिमिनल केस हो या फिर कोई दूसरी प्रोसीडिंग हो। Now if the high court certifies under article 134 A, तो अगर हाई कोर्ट सर्टिफिकेशन दे देता है, सर्टिफाई, सर्टिफाई कर देता है आर्टिकल 134 ए में कि जो है वो इन्वॉल्व करता है एक सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ, कि वो ऐसा जजमेंट है, ठीक है, जिस जजमेंट, जिस ऑर्डर, जिस डिग्री के खिलाफ आप जा रहे हो सुप्रीम कोर्ट में अपील लेकर, वो जो जजमेंट है, जो ऑर्डर है, वो उसको यहाँ पे हाई कोर्ट ने सर्टिफाई कर दिया है आर्टिकल 134 ए में कि वो जो है कंटेन करता है, इन्वॉल्व करता है उसमें substantial question of law as to the interpretation of the constitution. तो उस पर्टिकुलर केस में आप जो है जा सकते हो अपील में, राइट। अब यहाँ पे 133 देख लेते हैं, appellate jurisdiction of the Supreme Court in appeals from the high court in regard to civil matters की बात कर रहा है यहाँ पे, उसमें भी अगर इन्वॉल्व करता है सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ और लॉ और, और ऐसा कोई क्वेश्चन, क्वेश्चन अराइज हुआ है जो जनरल इंपॉर्टेंस का है, तो उसमें आप अपील में जा सकते हो। क्लियर। नाउ 133, 134 बात करता है appellate jurisdiction of Supreme Court in case of criminal matters. तो पहला वाला आर्टिकल है जो सबकी बात कर रहा है, सिविल जजमेंट की बात कर रहा है, सिविल हो जाए, क्रिमिनल हो जाए, दूसरी प्रोसीडिंग्स हो। उसके बाद फिर सिविल जजमेंट की बात, सिविल मैटर्स की बात हो रही है, फिर क्रिमिनल मैटर्स की बात हो रही है, राइट। तो यहाँ पे कह रहा है कि अपील में जा सकते हो किसी भी जजमेंट, फाइनल ऑर्डर या फिर सेंटेंस है क्रिमिनल प्रोसीडिंग में हाई कोर्ट में, अगर हाई कोर्ट जो है बता देता है, या फिर यहाँ पे high court on has on appeal reversed an acquittal, मान लो हाई कोर्ट के पास वो मैटर आया लोअर कोर्ट से और हाई कोर्ट ने उस मैटर को रिवर्स कर दिया है या फिर उसको कन्विक्शन का था एक्विटल कर दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में उस चीज़ से आप एग्रीव्ड होकर जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट के पास, राइट। तो ये बेसिकली आपके अभी के लिए जो है वो टाइटल और इतना ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये सारा पार्ट जो है आपका मेंस एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। स्पेशल लीव पिटिशन कहाँ पे दे रखी है? आर्टिकल 136 में दे रखी है। Special leave to appeal by Supreme Court, ठीक है। यहाँ पे कहता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है उसके पास डिस्क्रिशन है, डिस्क्रिशनरी पावर है, इन डिस्क्रिशन ग्रांट कर सकता है special leave to appeal from any judgment, decree, determination, sentence और order in any cause और मैटर और made by any court और tribunal in the territory of India. तो किसी से भी एग्रीव्ड होके यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के पास ये डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो अलाउ कर सकता है अपील अपने सामने, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, that is nothing in clause 1, जो भी कुछ आपका क्लॉज 1 में दे रखा है shall apply to any judgement, वो कुछ भी अप्लाई नहीं होगा जो क्लॉज 1 में, जो इस यहाँ पे जो बात दे रखी है वो अप्लाई नहीं होगी किसी भी जजमेंट, किसी भी डिटर्मिनेशन, किसी भी सेंटेंस, किसी भी ऑर्डर जो पास हुआ है या फिर किसी भी कोर्ट ने बनाया है, ट्राइब्यूनल जो कॉन्स्टिट्यूट हुआ है under the law relating to armed force, तो आर्म्ड फोर्स पे आपका 136 एप्लीकेबल नहीं होता है, ठीक है। Now 137 review of judgment और the orders by the Supreme Court, ये रिव्यू रिव्यू की बात कर रखा है और ये बस आपका जो टाइटल है that is important for the prelims. 137 talks about review of judgments और orders by the Supreme Court. 141 जो है आपका स्टायर डिजीज कहते हैं इसको, डिसाइसिस कहते हैं इसको, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जो precedent basically doctrine of precedent में बेस्ड है, ये कहता है law declared by Supreme Court to be binding on all courts, तो जो भी लॉ डिसाइड किया है सुप्रीम कोर्ट ने वो सारे ही कोर्ट्स पे आपका बाइंडिंग होगा। Law declared by Supreme Court shall be binding on all courts within the territory of India, तो वो एक ऐसा प्रेसिडेंट मानेंगे कि भाई कोर्ट ने डिसाइड किया सुप्रीम कोर्ट ने, सब लोग उसको, सब सारे कोर्ट उससे बाइंडिंग होंगे। एडवाइजरी जुडिशन की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 143 में दे रखा है, आर्टिकल नंबर इंपॉर्टेंट है जो प्रीलिम्स में पूछा जाता है। यहाँ पे कह रहा है कि पावर है प्रेसिडेंट के पास कि वो कंसल्ट कर सकता है टू कंसल्ट सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। प्रेसिडेंट यहाँ पे कंसल्ट कर सकता है किससे, सुप्रीम कोर्ट से। तो यहाँ पे आर्टिकल 143 स्टेट करता है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ध्यान से सुनना, that if at any time it appears to the president, किसी भी टाइम प्रेसिडेंट को ऐसा लगता है that the question of law और ऑफ फैक्ट हैज अराइजन, कि भाई क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है और लॉ अराइज हो रहा है, और is likely to arise which is of such a nature that uh, of such a public importance that it is expedient to obtain the opinion of the Supreme Court. कोई ऐसा क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट कुछ ऐसा अराइज हुआ है जो इंपॉर्टेंट है, जो पब्लिक इंपॉर्टेंस है उसकी, ठीक है, बहुत ज्यादा पब्लिक इंपॉर्टेंस है उसकी, और जरूरी है सुप्रीम कोर्ट का ओपिनियन लेना अपॉन दैट पर्टिकुलर मैटर जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का है, तो वो रेफर कर सकता है उस क्वेश्चन ऑफ लॉ या फैक्ट को to the court for consideration, वो सुप्रीम कोर्ट को दे सकता है कंसिडरेशन करने के लिए, एंड द कोर्ट में after hearing it thinks fit report to the president अपना ओपिनियन। तो उसके बाद जो प्रेसिडेंट को अपना ओपिनियन, प्रेसिडेंट को जो है कोर्ट उसको कंसिडर करने के बाद अपना ओपिनियन प्रेसिडेंट को बता सकती है। तो प्रेसिडेंट यहाँ पे पावर है प्रेसिडेंट की, वो किसी भी मैटर पे, पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर पे, question of fact question of law ऐसा है जहाँ पे पब्लिक इंपॉर्टेंस इन्वॉल्व है, का मैटर इन्वॉल्व है, तो उस पर्टिकुलर केस में वो कंसल्ट कर सकता है सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट मैटर को सुनने के बाद रिपोर्ट कर देगी प्रेसिडेंट को उसका क्या ओपिनियन है। क्लियर। नाउ द प्रेसिडेंट में, अब यहाँ पे मे वर्ड यूज किया, मतलब डिस्क्रिशन है, ठीक है, डिस्क्रिशन है यहाँ पे। The president may notwithstanding anything in the proviso of 131, 131 का प्रोवाइजो क्या था, ठीक है, 131 का प्रोवाइजो भी हम देखते हैं, refers to the dispute of kind mentioned in the said proviso to Supreme Court for the opinion of Supreme Court shall after hearing it report the president its opinion. तो यहाँ पे कह रहा है उसके प्रोवाइजो के रिस्पेक्ट में भी जो 131 में दे रखा है उसके रिस्पेक्ट में भी यहाँ पे आपका ओपिनियन लिया जा सकता है और फिर उस ओपिनियन को रेफर कर दिया जाएगा प्रेसिडेंट को। क्लियर? नाउ हाई कोर्ट की बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट एपेक्स है, हाई कोर्ट स्टेट में एपेक्स है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट इंडिया में एपेक्स है और स्टेट्स में हाई कोर्ट एपेक्स है। सिंपल सी बात कही गई है कि ये स्टेट में आपका हाईएस्ट कोर्ट माना जाता है, ठीक है। Now below the high courts are the hierarchies of subordinate court. High court के बाद कौन आते हैं? छोटे छोटे सबऑर्डिनेट कोर्ट्स आते हैं, सच एज सिविल कोर्ट्स हो गए, फैमिली कोर्ट्स हो गए, क्रिमिनल कोर्ट्स हो गए, वेरियस अदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, ये सारे किसके नीचे आते हैं? हाई कोर्ट के अंडर आते हैं। High court is instituted as a constitutional court under part 6 chapter 5 and article one दो सौ चौदह ऑफ द Indian Constitution, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली पावर होती है पनिश करने की, इनफैक्ट डेथ पेनल्टी भी दे सकता है हाई कोर्ट। क्लियर? जुरिस्डिक्शन की बात करें, 226 में रिट जुरिस्डिक्शन की बात करी गई है, यहाँ पे भी सेम 5 रिट्स हैं आपकी, उसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है डिटेल में। हेबियस कॉर्पस हो गया, मैंडमस हो गया, प्रोहिबिशन हो गया, क्यो वारंटो, सर्शियोरारी, ये सारी रिट की बात करी गई है कि अगर फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप जो है हाई कोर्ट में जा सकते हैं इन्फोर्स कराने के लिए अपने फंडामेंटल राइट को, ठीक है। रिट के थ्रू ट्वेंटी टू ट्वेंटी सिक्स में आप हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकते हो। जो ये पावर आपके हाई कोर्ट हाई कोर्ट की है रिट जुरिस्डिक्शन की, वो जो है आपकी वाइडर पावर है कंपैरेटिवली टू दी आर्टिकल 32, ठीक है। 227 में बात कर रखा है power of superintendence over all the courts by the high court, ठीक है। यहाँ पे हाई कोर्ट के पास पावर है कि पावर है सुपरिटेंडेंस की over all the high courts. तो हर जो हाई कोर्ट है, मतलब हर स्टेट में एक हाई कोर्ट है, उसके बाद सुपरिटेंडेंस पावर है ओवर ऑल द कोर्ट्स और tribunal throughout the territory in relation to which it exercises jurisdiction. तो सुपरिटेंडेंस पावर है, मतलब वो सारे इसके जो जितने भी उस स्टेट में हाई कोर्ट है उसके नीचे जितने भी सबॉर्डिनेट कोर्ट है उसके ऊपर सुपरिटेंडेंस पावर किसके पास है? हाई कोर्ट के पास है। और ये सुपरिटेंडेंस की पावर आपकी दे रखी है 227 में। नाउ लोअर कोर्ट्स की अगर हम बात करें, जी सर, अगर हम लोअर कोर्ट्स की बात करें तो स्टेट जो है वो डिवाइड किया गया है डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है। नाउ अब हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होंगे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जजेस होंगे, राइट। सिंपल सी बात है, सिंपल सा नॉर्मल से फिनोमेना कि भाई डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जजेस होंगे। नाउ सेशन जज जो होगा वो प्रिसाइड करेगा किसके, किस केसेस में? क्रिमिनल केसेस के केसेस में, क्रिमिनल केसेस में या कह लो आप क्रिमिनल कोर्ट में सेशन जज प्रिसाइड करता है। क्लियर? The जजेस are appointed by the governor in consultation with the state high court. Governor जो है स्टेट हाई कोर्ट के जजेस से, के चीफ जस्टिस से कंसल्ट करके अपॉइंट करता है जजेस को, ठीक है। Now district courts are subordinate to the authorities of their high courts. तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सबऑर्डिनेट होते हैं हाई कोर्ट के, तो हाई कोर्ट आता है, फिर आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आता है, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स आते हैं, right. Now CAG, controller computer controller and auditor general of the India, ठीक है। अब कैग के रिस्पेक्ट में यहाँ पे देखो क्या कहता है कि एक तो आर्टिकल नंबर इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, ठीक। अब हु इज कैग?
इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है। अब ये पॉइंटर्स हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इंडिपेंडेंट अथॉरिटीज है Constitution में, ठीक है। दूसरा, he is the head of Indian audit and accounts. तो जो भी अकाउंट्स हैं आपके सारे, ठीक है, अकाउंट्स हो गए, जो भी ऑडिट है, अकाउंट डिपार्टमेंट हो गया, इस सबका हेड होता है ये CAG, right. And the chief guardian of public purse, right. It is an institution through which the accountability of the government and other public authorities to parliament and state legislature, uh, and through them to the people are ensured. Basically जितना भी अकाउंट है, खाता है, ये सब, सबका गार्डियन कौन है, ये कैग है, right. Shri Girish Chandra Murmu is an incumbent, uh, CAG of the India. Exam में पूछे तो आर्टिकल नंबर ध्यान रखना। आर्टिकल 148 ब्रॉडली कैग से डील करता है, उसके अपॉइंटमेंट से, ओथ से और उसकी कंडीशन के रिस्पेक्ट में। 149 डील करता है ड्यूटीज और पावर्स, क्या ड्यूटीज और क्या पावर्स हैं कैग की, राइट। 150 जो है बताता है कि अकाउंट्स ऑफ द यूनियन, ठीक है, यूनियन के अकाउंट और स्टेट के account shall be kept in such form as the president may on the advice of the CAG prescribe. तो यहाँ पे अगेन प्रेसिडेंट की पिक्चर है, कहता है कि प्रेसिडेंट जैसा बताएगा, प्रेसिडेंट में डिस्क्रिशनरी पावर है, ठीक है, प्रेसिडेंट में on the advice of the CAG prescribe. तो जितना भी अकाउंट है यूनियन का या फिर स्टेट का, वो कौन, uh, shall be kept in such form, इस तरीके से रखा जाएगा जैसे प्रेसिडेंट प्रिस्क्राइब करेगा। और प्रेसिडेंट किसके, किसके, किसके एडवाइस लेगा, यहाँ पे कैग की एडवाइस लेगा, ठीक है। नाउ 151 रिपोर्ट्स जो भी कैग की है relating to accounts of the union shall be submitted to president. किसको सबमिट की जाएंगी? प्रेसिडेंट को सबमिट करी जाएंगी। Who shall cause to be laid in before the each house of, each house of the parliament. तो वो जो रिपोर्ट है वो दोनों हाउस में, अ, रखी भी जाएंगी, ठीक है, वहाँ दोनों हाउस से पास होनी चाहिए। क्लियर? तो बेसिकली ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं कैग को related. 279 calculations of net proceed is ascertain and certified by CAG. तो जो ये नेट प्रोसीड्स की कैलकुलेशन है उसको सर्टिफाइड कौन करता है? कैग करता है, ये ध्यान रखना। ये सारी उसकी पावर्स बता रही हूं मैं, ठीक है। Who is whose certificate is final, तो कैग का सर्टिफिकेट उसके रिस्पेक्ट में फाइनल होता है। क्लियर? थर्ड स्केड्यूल में अगर हम देखा जाए तो section 4 of the third schedule of the, uh, the constitution prescribe करता है कि क्या फॉर्म है, uh, ओथ का और अफर्मेशन का जो कैग करेगा, जो, uh, जो जजेस बनाएंगे सुप्रीम कोर्ट और, uh, कैग जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के, और क्या ओथ लेंगे जजेस सुप्रीम कोर्ट के और CAG at the time of assumption of the office. तो क्या ओथ लेनी है वो सर आपको बता रखा है थर्ड स्केड्यूल में in respect of CAG and for the, uh, जजेस of the Supreme Court. Clear? Now six schedule में भी अब यहाँ पे देखो, how independently does the office of CAG function, किस तरीके से इंडिपेंडेंटली करता है फंक्शन वो कैग का ऑफिस। तो बहुत सारे प्रोविजन है जो सेफ गार्ड करते हैं इस चीज को, कैग की इंडिपेंडेंस को सेफ गार्ड करते हैं, ठीक है। Now the CAG is appointed by the president, president appoint करता है by warrant under his hand and seal, और प्रोवाइड करता है उसका टेन्योर जो होता है वो 6 इयर्स का होता है या फिर 65 years of age whichever is earlier. 6 साल या फिर जब 65 साल का हो गया, जो भी जल्दी आएगा उसके हिसाब से उसका टेन्योर रहेगा, राइट। अगर उसने 65 इयर्स पहले अटेंड कर लिए तो उस टाइम तक उसका टेन्योर रहेगा या फिर 6 साल तक के लिए रहेगा। क्लियर? इसको अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। This is important. Clear? Now कैग को रिमूव कौन कर सकता है? Now CAG can be removed by the president only in accordance with the procedure. तो कैग को रिमूव को अपॉइंट कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेगा। रिमूव कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेगा। किसके अकॉर्डेंस में? जो प्रोसीजर दे रखा है, जो आपका मेंशन है, सेम एज जैसे जजेस सुप्रीम कोर्ट के रिमूव होते हैं उसी तरीके से कैग को भी रिमूव किया जाता है प्रेसिडेंट द्वारा। He is ineligible to hold an office either under the government of India or under any state once he retires or resigns as a CAG. तो अगर वो रिटायर करता है, रिजाइन करता है कैग से, तो उस पर्टिकुलर केस में वो इनएलिजिबल है होल्ड करने के लिए कोई भी ऑफिस government of India में या फिर स्टेट में, किसी भी स्टेट में वो ऑफिस होल्ड नहीं कर सकता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं आपकी in respect of CAG, right. उसकी सैलरी और दूसरी services conditions can not be varied to his disadvantage after appointment. एक बार अपॉइंटमेंट हो गया तो जो उसको जो भी सर्विसेज मिलेंगी, जो भी उसकी जो सैलरीज हैं, जो सर्विसेज कंडीशंस हैं, वो उसको आप चेंज नहीं कर सकते, उसको आप मतलब कोई भी अमेंडमेंट नहीं हो सकती उन सारी सर्विसेज में। हिज एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, उसके एडमिनिस्ट्रेटिव पावर की बात करें, and the condition of the service of person serving in the Indian audit and account department are prescribed by the president and only after consulting him. तो प्रेसिडेंट कैग से कंसल्ट करके ही यहाँ पे डिसाइड करता है कि कौन सा पर्सन जो है सर्व करेगा इंडियन ऑडिट और अकाउंट्स डिपार्टमेंट में, राइट। तो कैग के रिस्पेक्ट में ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। फंक्शंस और पावर, अब वो दे रखा है आपका 148 से लेके 151 तक। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं, जैसे instruction of government of India, audit, regulations of audit and accounts. तो यहाँ पे ये ये अगेन डिफर करता है डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज के हिसाब से, ठीक है। तो CAG derives its audit mandates from different sources, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से यहाँ पे ऑडिट मैंडेट्स जो है वो रिसीव करता है कैग, राइट। और ये कुछ अलग अलग हैं, जैसे आर्टिकल्स हो गए, और ये जो एक्ट हो गया बेसिकली पूरे जो एक्ट है 1971 का, या फिर जो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स है उससे, या फिर जो इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं government of India ने उससे, राइट। नाउ पार्ट सिक्स स्टेट। अब देखो पार्लियामेंट का जो पार्ट है ना, बिल्कुल सेम टू सेम स्टेट में भी दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे बस ये ध्यान रखो कि आर्टिकल 153 से लेके 162 तक दे रखा है स्टेट के बारे में, गवर्नर का अपॉइंटमेंट, उसकी पावर और एवरीथिंग जो भी रिलेटेड है गवर्नमेंट गवर्नर के ऑफिस से, वो आपका 153 से लेके 162 में दे रखा है। जो रोल है गवर्नर का वो बिल्कुल सिमिलर है प्रेसिडेंट की तरह। गवर्नर गवर्नर जो है परफॉर्म करता है same duties as the president but for the state, ठीक है। तो बेसिकली जो प्रेसिडेंट के पास जितनी पावर्स हैं वो सारी पावर्स गवर्नर को भी दे रखे हैं, बट गवर्नर स्टेट में करता है, प्रेसिडेंट जो है आ, पूरा एज एन होल, ठीक है, करता है। तो यूनियन का होता है, राइट, प्रेसिडेंट। अब यहाँ पे कह रहा है गवर्नर जो है स्टैंड करता है as an executive head, state का एग्जीक्यूटिव हेड होता है। वर्किंग उसकी सेम होती है जैसे ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट की होती है इंडिया में, वैसे ही Constitution of India में गवर्निंग मशीनरी जो है वो सेम है as that of the central government. जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की सेम सब कुछ डिट्टो वैसे ही दे रखा है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है आपका स्टेट का और वो बाउंड होता है किससे एडवाइस से, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस से, ठीक है। इस function is as vital link between the union government and the state government. तो उसका जो ये फंक्शन है गवर्नर का वो क्या है, एक लिंक क्रिएट करता है यूनियन गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट में, क्लियर। 157 और 158 Indian Constitution के, सॉरी स्पेसिफिक स्पेसिफिकली स्पेसिफिकली बताते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में, क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है फॉर अ गवर्नर। तो गवर्नर इंडियन सिटीजन होना चाहिए, पैंतीस साल का होना चाहिए एटलीस्ट, और not be the member of either house of parliament और ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर, वो मेंबर नहीं होना चाहिए और कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट उसने होल्ड ना किया हो, राइट। टर्म की बात करें तो नॉर्मली पाँच साल रहता है, बट वो उससे पहले भी टर्मिनेट हो सकता है अगर उसको डिसमिस किया है प्रेसिडेंट ने on the advice of council of minister headed by the president, prime minister of the country, या फिर उसको dismiss dismissal of the governor without a valid reason is not permitted. आप बिना किसी वैलिड रीजन के, अगर कोई रीजन ही नहीं है तो आप डिसमिसल अलाउड नहीं है। However it is a duty of the president to dismiss the governor. किसकी ड्यूटी है? प्रेसिडेंट की ड्यूटी है, ठीक है, कि वो to dismiss a governor who acts under who acts are upheld by the court as unconstitutional और मैलिफाइड। तो अगर गवर्नर का कोई भी एक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल है या फिर मैलिफाइड डिक्लेयर हो गया है कोर्ट द्वारा, तो उस पर्टिकुलर केस में प्रेसिडेंट की ड्यूटी है कि वो डिसमिस करेगा गवर्नर को और resignation by the governor, right. Executive power की बात करें तो सेम एग्जीक्यूटिव पावर है, ठीक है, सारे सारे जो भी एग्जीक्यूटिव एक्शन होंगे वो गवर्नर के नाम पे ही होंगे स्टेट में। He may not make rules to simplify the transaction of the business of the state government. Other chief minister, chief minister और जो अदर मिनिस्टर होते हैं वो अपॉइंटेड होते हैं बाय द गवर्नर। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to appoint the tribal welfare minister. अब ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए कि गवर्नर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपॉइंट करता है ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर्स को स्टेट में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में और उड़ीसा में। क्लियर ना। वो अपॉइंट कर सकता है एडवोकेट जनरल को स्टेट में, ठीक है, डिटरमाइन कर सकता है उसकी रेन्यूमरेशन की क्या उसकी सैलरी रहेगी, सब वो डिसाइड करेगा। वो अपॉइंट करता है इन सारे लोगों को, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करता है governor, chairperson and the member of state public service commission को कौन अपॉइंट करता है, गवर्नर अपॉइंट करता है, और vice chancellor of the universities को कौन अपॉइंट करता है, गवर्नर अपॉइंट करता है। Clear. Now he seeks information from the state government, वो इन्फॉर्मेशन लेता है स्टेट गवर्नमेंट से। एक constitutional emergency in the state is recommended by the to the president by him, ठीक है, अगर स्टेट में इमरजेंसी लगानी है उस पर्टिकुलर केस में, अगर स्टेट इमरजेंसी लगानी है उसको रिकमेंड करना पड़ता है to the president by him. कौन रिकमेंड करता है, गवर्नर करता है। द गवर्नर एंजॉय करता है extensive executive powers as an agent of the president during the president rule, right. Now legislative power की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगेन उसके पास भी ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है, सेम आपके प्रेसिडेंट की तरह, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम जो है उसका सेम टाइम दे रखा है। ये सारी चीजें अगेन बिल विल के रिस्पेक्ट में यहाँ पे with respect to the introduction of the bill in the state legislature assent देनी होती है उसको, विदहोल्ड कर सकता है अपनी एसेंट, रिटर्न कर सकता है बिल, रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए भी, ठीक है। तो ये है आपका बिल के रिस्पेक्ट में। ये फाइनेंशियल पावर्स के, के रिस्पेक्ट में हमने बात करी, राइट। नाउ uh, अगर हम जुडिशियल पावर की बात करें गवर्नर की, तो यहाँ पे जुडिशियल पावर और फंक्शन दे रखे हैं गवर्नर की कि वो पार्डन कर सकता है, रिप्राइव कर सकता है, रिस्पाइट कर सकता है, रिमिट कर सकता है और कम्यूट कर सकता है सेंटेंस को। गवर्नर के पास ये पावर है।
प्रेसिडेंट जो है कंसल्ट करता है गवर्नर को while appointing the high court जजेस। तो जब हाई कोर्ट जजेस का अपॉइंटमेंट होता है तो यहाँ पे प्रेसिडेंट जो है कंसल्ट करता है किससे, गवर्नर से कंसल्ट करता है। In consultation with the state high court governor makes appointment, posting and promotions of the district जज। यहाँ पे भी कंसल्टेशन होता है with the state high court, governor जो है अपॉइंटमेंट करता है। In consultation with the state high court and the state uh, state public service commission, he appoints a person to be judicial services. वो अपॉइंट करता है पर्सन को भी to be a judicial services. Now ये कुछ उसकी आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स दे रखी है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन दे रखी है, जैसे मैंने ये हम डिस्कस कर चुके हैं, बस ये चार्ट में बना दिया आपको ईजी समझाने के लिए। यहाँ पे वो हेड होता है, ठीक है, आर्टिकल 154 में दे रखा है, वो उसको चीफ मिनिस्टर और जो कैबिनेट है वो उसको एड एंड एडवाइस करती है, unless he is performing something at his own discretion. जब तक वो अपने डिस्क्रिप्शन इस्तेमाल नहीं करता तब तक वो जनरली एड एंड एडवाइस पे काम करता है चीफ मिनिस्टर और उसके कैबिनेट के, ठीक है। The power to act as own direction is the power not given to the president. ये प्रेसिडेंट जो डिस्क्रिप्शन पे एक्ट करने की पावर है गवर्नर की, ये प्रेसिडेंट के पास नहीं दे रखी है, राइट। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से made the advice of the council of minister binding on the president but not on the government governor in the state, ठीक है। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से प्रेसिडेंट के ऊपर तो ये दबाव है कि उसको एड एंड एडवाइस पे काम करना पड़ेगा मिनिस्टर के, बट यहाँ पे not on the governor, state state में गवर्नर पे ये दबाव नहीं है। 146, 164 में दे रखा है that the council of ministers are collectively responsible to the state legislative assembly. तो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल किसको है, स्टेट लेजिस्लेटिव लेजिस्लेटिव असेंबली को रिस्पॉन्सिबल है। Clear. Now the governor's discretionary power, governor की डिस्क्रिशनरी पावर क्या है, तो गवर्नर के पास ही डिस्क्रिशनरी पावर है, प्रेसिडेंट के पास नहीं है। Is conferred with the power to act as it, at his own discretion. Now there are this, uh, category of discretion for the governor. One is constitutional discretion and other is situational discretion. तो एक होती है कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन, एक होती है आपकी सिचुएशनल डिस्क्रिशन। अब इसको डिटेल में पढ़ने के लिए वो आपको मेंस में हेल्प करेगा, ठीक है। अभी यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है। एक इंपॉर्टेंट चीज कि लाइव फाउंडेशन बैच आने वाला है, कल से स्टार्ट हो रहा है 12 जुलाई से शाम को 4 बजे। तो अगर आप एक जेन्युइन aspirant हैं, सीरियसली टारगेट कर रहे हैं किसी भी स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन को, तो I would say you must go and enroll to this live foundation batch. Prelim से लेके इंटरव्यू तक तैयारी कराई जाती है। ये कोर्स आपको मिल रहा है 24,999 का। कल से क्लास स्टार्ट हो रही है, तो जल्दी से डिसाइड करो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आपकी पहली क्लास मिस हो, राइट। तो आप यहाँ पे आईपीसी और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट से कल क्लास स्टार्ट होने वाली है। प्रोमो कोड यूज करें श्री लाइव, श्री लाइव से आपको मिलेगा सबसे ज्यादा डिस्काउंट और आप ये कोर्स खरीद सकते हैं सिर्फ 24,999 में। तो जल्दी से जाके एनरोल करें and do not forget to use the code Shri live. चलो let's get back. State legislature same जैसे पार्लियामेंट है वैसे ही आपको स्टेट लेजिस्लेचर के रिस्पेक्ट में भी दे रखा है। Again not to go much into it, but यहाँ पे कुछ बेसिक सी चीजें हैं, जैसे बाई कैमरल, यूनिकैमरल का कैमरल क्या होता है वो समझ लो। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले एक बार हम इसको समझते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के रिस्पेक्ट में।
बाकी सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम है। देखो, the state legislature aims and objectives are to create and introduce bill. क्यों बनाया गया स्टेट लेजिस्लेचर, विधानसभा, ये सारी चीजें क्यों बनाई गई हैं? ताकि बिल इंट्रोड्यूस हो सके जो रेलिवेंट है स्टेट के रिस्पेक्ट में। Now many powers and privileges are guaranteed to the members of the state legislative assembly. तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स हैं उनको पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, मतलब वही लेजिस्लेचर के प्रिविलेजेस मिले हुए हैं, that are equal to those granted to the member of parliament, same जैसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को दिए गए हैं, right. These powers and functions are limited to the particular state. ये, ये लिमिटेड है उस पर्टिकुलर स्टेट के रिस्पेक्ट में, ये पावर और फंक्शंस जो दे रखी है, right. Now the Constitution of India discusses relevant, uh, details regarding the important constituent and, uh, requirements within the state legislative assembly in article 168 से लेके 212 तक दे रखा है, right. Now Indian legislative system is bicameral. हमारा इंडियन का जो लेजिस्लेटिव सिस्टम है, इंडिया का जो लेजिस्लेटिव सिस्टम है, दैट इज बाइकैमरल। आर्टिकल 169 जो Indian Constitution का है वो अलाउ करता है स्टेट को to have legislative council in addition to legislative assembly. तो लेजिस्लेटिव काउंसिल भी हो सकती है और लेजिस्लेटिव असेंबली भी हो सकती है, मच एज पार्लियामेंट डज, जैसा आपका पार्लियामेंट में होता है। नाउ 6 स्टेट्स देश के, हमारे देश में 6 स्टेट ऐसे हैं विद आ लेजिस्लेटिव काउंसिल, जहां पे लेजिस्लेटिव काउंसिल है, वो है आपका आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका। ये स्टेट्स के नाम याद होने चाहिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नाउ बाईकैमरल और यूनिकैमरल का क्या मतलब होता है? Unicameral state and unicameral legislature is one which is one legislative chamber, जहां पे सिर्फ एक ही लेजिस्लेटिव चैम्बर होता है परफॉर्म करने के लिए सारे functions, such as adopting laws, laws को अडॉप्ट करने के लिए, या फिर बजट पास करने के लिए, या फिर डिबेट करने के लिए किसी नेशनल इंपॉर्टेंस पे, किसी नेशनल या फिर इंटरनेशनल इश्यूज पे डिबेट करने के लिए एक ही हाउस है, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं? यूनिकैमरल कहते हैं, राइट। और बाईकैमरल क्या होता है? बाईकैमरल जहाँ पे दोनों होते हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होता है, लेजिस्लेटिव असेंबलीज भी होती हैं। तो यहाँ पे दो सेपरेट, uh, लॉज मेकिंग हाउसेज होते हैं that execute function such as passing the budget, enacting the legislation. At national level, national level पे इंडिया हैज बाईकैमरल लेजिस्लेशन, राज्यसभा भी है, लोकसभा भी है। But states can create their own, state की मर्जी है वो अपना खुद से क्रिएट कर सकते हैं। Only 7 states in India have bicameral legislation. A bicameral legislation on the other hand may not be as effective as unicameral legislation. ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि यूनिकैमरल ज़्यादा अच्छा रहता है comparatively to bicameral. In instances यहाँ पे अगेन अगर एक ही दो, बेसिकली यहाँ पे बेसिक सा मतलब समझ लो कि बाईकैमरल मतलब जहाँ पे दोनों हाउसेज होते हैं और यूनिकैमरल मतलब जहाँ पे एक ही हाउस होता है। Now composition of house article 175, 70 में दे रखा है Indian Constitution के। पर्पस क्या है? Organisation of the state legislative assembly, कि भाई स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को ऑर्गेनाइज किया जाए। आर्टिकल 171 में दे रखा है Indian Constitution के, जहां पे कॉम्पोजिशन बता रखा है लेजिस्लेटिव काउंसिल का। विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली को विधानसभा भी कहते हैं हिंदी में, और यहाँ पे जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है that must not exceed to 500 people, and जो मिनिमम स्ट्रेंथ है वो 60, तो मिनिमम 60 मैक्सिमम 500 होनी चाहिए विधानसभा में, ठीक है।
बट कुछ ऐसे स्टेट्स भी हैं जैसे सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, गोवा हो गया, वहाँ पे स्मॉलर लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, राइट। तो ये ध्यान रखना जो स्ट्रेंथ है इसकी। नाउ विधान परिषद, अब विधान परिषद जो है legislative assembly, legislative legislative councils कहते हैं उसको इंग्लिश में, 171 में दे रखा है। जो टोटल नंबर है should not exceed one third of the total members on the state legislative assembly. तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के टोटल वन थर्ड मेंबर से ज़्यादा एक्सीड नहीं होना चाहिए विधान परिषद में, राइट। तो यहाँ पे member of legislative council should not be less than forty, चालीस से कम लोग नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो प्रीलिम्स में आपको ध्यान रखनी है। Powers and functions of high court, again high court के रिस्पेक्ट में यहाँ पे आर्टिकल 214 से लेकर 231 तक दे रखा है हाई कोर्ट के रिस्पेक्ट में, उसकी ऑर्गेनाइजेशन, उसके पावर्स को लेकर। Total there are 25 high courts in India. High courts की ऑटोनॉमी को समझ लो, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। अब यहाँ पे देखो, the independence of high court can be corroborated by points given below. क्या क्या पॉइंट्स दे रखे हैं? अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस, तो यहाँ पे कह रहा है appointment of जजेस of high court lies within the within the judiciary itself, judiciary पे लाई करती है and it is not connected to the legislature और एग्जीक्यूटिव, क्योंकि Judiciary एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, राइट। टेन्योर ऑफ द जजेस, तो हाई कोर्ट जो है एंजॉय करता है security of tenure till the age of retirement which is 62। 65 है सुप्रीम कोर्ट की, 62 है हाई कोर्ट की, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। एंड अ जज can not be remove except by the address of the president. जब तक प्रेसिडेंट एड्रेस नहीं करता तब तक हाई कोर्ट के जज को रिमूव नहीं किया जा सकता। सैलरी और अलाउंसेस की बात करें तो हाई कोर्ट जज जो है अच्छी सैलरी एंजॉय करते हैं, अच्छे पर्क्स उनको मिलते हैं, अलाउंसेस मिलते हैं, ठीक है। एंड इनको चेंज नहीं किया जा सकता to their disadvantage except in case of financial emergency. तो इनकी जो अलाउंसेस हैं पर्स इनको काटा नहीं जाता, उनको तभी काटा जाता है जब फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है, ठीक है। और इनके सारा जो खर्चा होता है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से निकलता है, राइट। पावर, पार्लियामेंट और state legislature can not cut the power and the jurisdiction of the high court. यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज है, जो प्रेसिडेंट है, जो पार्लियामेंट है या फिर स्टेट लेजिस्लेचर है, वो कहीं से कहीं तक हाई कोर्ट के जजेस की पावर को ना तो कट डाउन कर सकते हैं और जो उनको गारंटी कर रखी है Constitution में उससे कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, कोई भी खिलवाड़ नहीं होगा पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा, वो कट डाउन नहीं कर सकते कोई भी पावर या फिर हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन को कट डाउन नहीं किया जा सकता। क्लियर? नाउ मूविंग अहेड, एक सेकेंड, हाँ, कंडक्ट ऑफ जजेस, unless a motion of impeachment has been moved, the conduct of the High Court judges cannot be discussed in the parliament. Parliament में हाई कोर्ट के जजेस का जो भी कंडक्ट है उसको डिस्कस नहीं करोगे जब तक आपने मोशन ही मूव किया हो इम्पीचमेंट का, राइट। रिटायरमेंट, आफ्टर रिटायरमेंट जो हाई कोर्ट जजेस होते हैं वो होल्ड नहीं कर सकते office of emolument under the government of India और that of state. There can be an exception to this clause, इसका एक एक्सेप्शन है, that is when the consent of the chief justice of India retired जजेस can be nominated to the temporary office. Retired जजेस को टेम्परेरी ऑफिस में दिया जाता है, बट उस पर्टिकुलर केस में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कंसेंट चाहिए होती है and in the situation of emergency में उनको लगाया जा सकता है। क्लियर?
अब देखो सबॉर्डिनेट कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का ये चार्ट देखो। देखो सिविल कोर्ट है, क्रिमिनल सबॉर्डिनेट कोर्ट के अंदर कौन से कौन से कोर्ट्स आते हैं? Civil court, criminal court, revenue courts, ठीक है। सिविल कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, डिस्ट्रिक्ट जज कोर्ट्स होते हैं, उसमें सबॉर्डिनेट जजेस कोर्ट होते हैं, मुंसिफ कोर्ट होता है और स्मॉल कोर्ट दैट इज लोक अदालत। क्रिमिनल कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट सेशन जज सेशन कोर्ट होता है जहाँ पर सेशन जज बैठते हैं, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कोर्ट होता है और जुडिशियल मजिस्ट्रेट कोर्ट होता है। रेवेन्यू कोर्ट में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू होता है एक आपका हाईएस्ट अथॉरिटी, उसके बाद कलेक्टर और कमीशन के ऑफिस ऑफिस होते हैं और फिर तहसीलदार होता है, राइट। तो ये एक हायरार्की है जो फॉलो होती है। इससे ऊपर क्या होता है? हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट से ऊपर क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट। तो इस तरीके से हायरार्की है ये आपके कोर्ट्स की इंडिया में। क्लियर? नाउ सबऑर्डिनेट कोर्ट उसके रिस्पेक्ट में आर्टिकल 223 से लेकर 237 तक दे रखा है। यहाँ पे ये प्रोविजन है जो बताता है कि कैसे ऑर्गेनाइज होंगे, ऑर्गेनाइजेशन होगा सबऑर्डिनेट कोर्ट्स का, ठीक है, और उसकी इंडिपेंडेंस कैसे वो प्रिजर्व करता है अपनी इंडिपेंडेंस फ्रॉम दी एग्जीक्यूटिव, ठीक है, और बाकी उनके ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन कैसे कैसे अपॉइंट करेगा डिस्ट्रिक्ट जज को, वो सारी चीज़ें दे रखी है। डिस्ट्रिक्ट जज का अपॉइंटमेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज, नाउ गवर्नर जो होता है स्टेट का वो कंसल्ट करता है हाई कोर्ट के जजेस से, ठीक है, अपॉइंट करता है, पोस्ट करता है और प्रमोट करता है डिस्ट्रिक्ट जज को स्टेट में। क्लियर? तो कौन कर रहा है? गवर्नर कर रहा है in consultation with the high court. High court से कंसल्ट करके गवर्नर जो है अपॉइंट कर रहा है, पोस्ट कर रहा है या फिर प्रमोट कर रहा है डिस्ट्रिक्ट जज को स्टेट में। The following qualification should be present. क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है? पहला, he should not already be in service of central और स्टेट गवर्नमेंट। वो ऑलरेडी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस में नहीं होना चाहिए। He should not, he should have been an advocate for at least seven year, सात साल का वकालत का वकालत का एक्सपीरियंस होना चाहिए। He should be recommended by the high court for the appointment, और उसको किसने रिकमेंड किया हो? हाई कोर्ट ने उसको रिकमेंड किया हो, तभी वो डिस्ट्रिक्ट जज बनता है, राइट। अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस अदर देन डिस्ट्रिक्ट जज, डिस्ट्रिक्ट जज के अलावा दूसरे जजेस का कैसे अपॉइंटमेंट होगा? तो यहाँ पे गवर्नर जो स्टेट का है वो अपॉइंट करता है people other than the district judges to the state judicial services after consulting with the Public Service Commission and High Court, ठीक है, इनसे कंसल्ट करने के बाद। Control over the supreme subordinate courts, तो यहाँ पे कंट्रोल सबऑर्डिनेट कोर्ट का किसके ऊपर रहता है, किसके पास कंट्रोल है? हाई कोर्ट के पास। तो हाई कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन है ओवर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर, सारे सबऑर्डिनेट कोर्ट के ऊपर हाई कोर्ट के पास ही पावर जुरिस्डिक्शन है, इंक्लूडिंग पोस्टिंग, प्रमोशंस हो गए, उनके level of personnels in the state judicial services who occupies office lower than that of the district जज। तो डिस्ट्रिक्ट जज के नीचे जितने भी जजेस वगैरह हैं उनके रिस्पेक्ट में सबऑर्डिनेट वो सब किसके हैं? हाई कोर्ट के सबऑर्डिनेट हैं, राइट। नाउ 226 में एक इंपॉर्टेंट चीज, जो एक्सप्रेशन है डिस्ट्रिक्ट जज का वो इंक्लूड करता है जजेस of city civil court, additional district जज, ये सारे लोग इसमें फॉल करते हैं, ये प्रीलिम्स में पूछा गया है एमपीसीजे में, राइट। तो यहाँ पे एक्सप्रेशन डिस्ट्रिक्ट जज का क्या है, कौन कौन इंक्लूड होते हैं इसमें? जज ऑफ सिविल सिटी सिविल कोर्ट आते हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज आते हैं, ज्वाइंट डिस्ट्रिक्ट जजेस आते हैं, असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट जजेस आते हैं, चीफ जस्टिस जी चीफ जज ऑफ स्मॉल कॉजेस कोर्ट आते हैं, चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट्स आते हैं, एडिशनल चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट आते हैं, सेशन जज आते हैं, एडिशनल सेशन जज आते हैं और असिस्टेंट सेशन जज आते हैं। तो ये सारे जजेस जो हैं आपके डिस्ट्रिक्ट जज की डेफिनेशन में, एक्सप्रेशन में फॉल करते हैं। ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। नाउ यूनियन टेरिटरीज के रिस्पेक्ट में सिर्फ और सिर्फ ये पूछा जाता है एग्जामिनेशन में कि स्पेशल प्रोविजन दिल्ली का कहाँ पे दे रखा है, तो वो आर्टिकल 211 में दे रखा है, ठीक है, 211 में दे रखा है। ये प्रीलिम्स के लिए बस इतना ही इंपॉर्टेंट है। नाउ 9 और 9 ए पार्ट जो बात करता है म्युनिसिपैलिटी और पंचायत की, तो जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है वो बलवंत मेहता कमेटी से आया है, ठीक है, बल, बल, बलवंत मेहता कमेटी की ने रिकमेंडेशन दी, उसकी रिकमेंडेशन से वो आया है, क्लियर। नाउ जो ये सिस्टम है that is PRI is a rural self local self government, ठीक है, in India. Now local self government is a management of local affairs, कि लोकल अफेयर्स को देखने के लिए इस लोकल बॉडीज जो है लोकल अफेयर्स को देख रही हैं, who have been elected by the local people, जिनको लोकल पीपल ने जो है इलेक्ट किया है। नाउ जो ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आया है, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ये अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनलाइज किया गया है इसको सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से, to build democracy at grass root level, बहुत छोटे लेवल पे, निचले लेवल पे, इनिशियल लेवल पे यहाँ पे डेमोक्रेसी बिल्ड करने के लिए ये इंट्रोड्यूस किया गया है your Panchayati Raj institutions, right. 73 constitutional amendment से किया है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। नाउ क्या साइलेंट फीचर है 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। दो नए पार्ट ऐड किए गए हैं यहाँ पे, पार्ट 9 जो पंचायत की बात करता है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से ऐड किया गया है, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। और पार्ट नाइन ए जिसका नाम है म्युनिसिपैलिटी, इसको ऐड किया गया है सेवेंटी फोर अमेंडमेंट से, और ये कीवर्ड है इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। Now basic unit of democratic system, Gram Sabha that is village, और वार्ड कमिटीज बनाए गए हैं municipalities comprising of all adult members registered at as voters. जो, जो रजिस्टर्ड है एज अ वोटर उनको यहाँ पे मेंबर्स बनाया गया है। थ्री टायर सिस्टम होगा यहाँ पे पंचायत का, एट विलेज, इंटरमीडिएट ब्लॉक, तालुक कह लो, मंडल कह लो, ठीक है, and district levels except in state with population below twenty lakhs. उन उन स्टेट को छोड़ के जहां पर जिस स्टेट की पॉपुलेशन बीस लाख है उनको उनको छोड़कर। ये आपका दे रखा है आर्टिकल टू फोर्टी थ्री बी में। Now seats at all level, तीनों टायर पे जो, जो तीनों लेवल है इस पे जो सीट्स होंगी वो फिल्ड होंगी डायरेक्ट इलेक्शन से, ठीक है। सीट्स रिजर्व करी जाएंगी एससी और एसटी की पीपल के लिए, and chairperson of the panchayat at all levels also shall shall be reserved for SC and ST in in proportion of their population. जिस तरीके से उनकी पॉपुलेशन है उसके प्रोपोर्शन से उनको उनके लिए यहाँ पे सीट्स रिजर्व करी जाएंगी। One third of the total member of the seat is to be reserve for women. One third seats जो है रिजर्व करी जाएंगी महिलाओं के लिए। One third of the seat reserve for SC and ST also reserve for the women. तो यहाँ पे इतनी नंबर ऑफ सीट्स जो है रिजर्व की जाएंगी वुमेन्स के लिए, दोनों में, मैं दोनों की बात कर रही हूँ यहाँ पे, राइट।
Now one third office of the chairperson at all level reserve for the women, office में भी वुमेन का रिजर्वेशन होगा। यूनिफॉर्म 5 ईयर टर्म, यहाँ पे 5 साल का टर्म, टर्म होगा और जो इलेक्शन होगा वो कॉन्स्टिट्यूट करेगा नई बॉडीज को to be completed before the expiry of the term. तो टर्म एक्सपायर होने से पहले यहाँ पे नई बॉडीज को इलेक्ट कर दिया जाएगा। In the event of dissolution election compulsory within 6 month. तो यहाँ पे अगर मान लो डिसोल्यूशन हो जाता है या इलेक्शन होता है तो वहाँ पे कंपल्सरी 6 महीने के अंदर करना होगा। इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन होगा in each state for superintendence, direction and control, ठीक है। तो इलेक्शन के रिस्पेक्ट में सुपरिटेंडेंस, डायरेक्शन और कंट्रोल के लिए इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन होगा, right. Panchayat to prepare plans for economic development. तो यहाँ पे कहता है कि पंचायत जो है प्लान्स बनाएगा किसके लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पंचायत जो है प्लान्स बनाएगा, राइट। 74 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है uh, for the district planning committee to consolidate plans prepared by the panchayat and municipalities, right? और यहाँ पे ये एस्टैब्लिश करता है एक फाइनेंस कमीशन हर स्टेट में to determine the principle on the basis of which adequate financial resources would be ensured for the panchayat and the municipalities. तो यहाँ पे ये कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कोऑपरेटिव सोसाइटी, अब यहाँ पे दिस इज इंपॉर्टेंट, ये कौन से अमेंडमेंट से आया है, नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से आया है। I was asking to the students, right. तो यहाँ पे नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से आया है ये। कोऑपरेटिव सोसाइटी ये कोई नया कंसेप्ट नहीं है, इट प्रिवेल्स, सारे ही कंट्री में प्रिवेल करता है and that is almost a universal concept, एक यूनिवर्सल कंसेप्ट है। नाउ कोऑपरेटिव सोसाइटी है क्या, बेसिकली क्यों बनाया गया है, सिर्फ और सिर्फ वीकर सेक्शन के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। It is a voluntary association of person whose motive is for the welfare of the member. जिनका बेसिक मोटिव क्या है कि वो मेंबर की वेलफेयर के लिए काम करेंगे और वीकर सेक्शन के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटीज को बनाया गया है, right. Now relation between the union and the state, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे, अ, लेजिस्लेटिव रिलेशन है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन है और फाइनेंशियल रिलेशन है, राइट। अब यहाँ पे तीन तरीके की ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है, आपका आर्टिकल 245 से स्टार्ट है ये, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका। तो लेजिस्लेटिव रिलेशंस को समझते हैं between the state and the centre. तो यहाँ पे कहता है कि जो सेंटर और स्टेट है should not invade into the sphere reserve for the other, but they should know how to work together. ये कहता है एक दूसरे के स्पेयर में नहीं घुसेंगे, बट ये पता होना चाहिए कि कैसे साथ में मिलकर काम करना है। आर्टिकल 245 से लेके 255 पार्ट 11 का इंक्लूड करता है legislative relations between the centre and the state, right. Now territorial jurisdiction की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 245 जो है वो अलाउ करता है पार्लियामेंट को, किसको अलाउ करता है, पार्लियामेंट को अलाउ करता है कि वो लॉज बनाए पूरे कंट्री के लिए या किसी भी part of the territory of country के लिए, ठीक है। However it allows the state government to only make and enforce laws for the state and any of the of its part. तो बेसिकली स्टेट में स्टेट बनाती है लॉ, और यहाँ पे पार्लियामेंट को अलाउ किया गया है कि वो पूरे होल टेरिटरी के लिए, किसी पार्ट ऑफ द टेरिटरी के लिए लॉ बना सकता है, ठीक है। बट स्टेट गवर्नमेंट सिर्फ अलाउड है अपने स्टेट के लिए लॉज बनाने के लिए। नाउ पार्लियामेंट के पास एक्स्ट्रा टेरिटोरियल अथॉरिटी है, right. In other words, it can make laws that applies to Indian citizens and their property outside the country. तो यहाँ पे कहता है कि पार्लियामेंट के पास एक्स्ट्रा टेरिटोरियल अथॉरिटी है, वो जो है लॉ बना सकती है जो अप्लाई करेगा इंडियन सिटीजन पे और उनकी प्रॉपर्टीज पे जो कंट्री के बाहर हैं। Now the doctrine of territorial nexus, important doctrine है, आर्टिकल पूछे तो आर्टिकल है आपका 245, राइट। तो doctrine of territorial nexus article 225 में दे रखा है, जो कहता है कि जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो एक्सटेंड नहीं कर सकती अपनी पावर बियॉन्ड द एरिया, ठीक है। वो स्टेट है, स्टेट अपने लॉज बनाए, स्टेट गवर्नमेंट लॉज बनाएगी अपने स्टेट के लिए, अपने स्टेट के पार्ट्स के लिए, राइट। वो एक्सटेंड नहीं कर सकती power in case there is not enough link between the subject matter and the state, right. हर हालत में वो अपने स्टेट और अपने स्टेट के सब्जेक्ट मैटर्स पे ही लॉ बनाएगी। सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन क्या है? आर्टिकल 246 में लिस्ट के बारे में दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे पावर को डिवाइड किया गया है between the union and the state in three list. तीन तरीके से यहाँ पे यूनियन और पावर, स्टेट और यूनियन की पावर को डिवाइड किया गया है लिस्ट में। Union list consist of around 100 subjects which are of national interest. तो यूनियन लिस्ट में वो सारे सब्जेक्ट्स हैं जो नेशनल इंटरेस्ट के हैं। नोबडी कैन मेक लॉज, अब यूनियन लिस्ट में कोई भी लॉज नहीं बना सकता on the subject except the union. Union list में यूनियन ही लॉ बनाएगा, स्टेट लिस्ट में स्टेट लॉ बनाएगा। कॉन्करेंट लिस्ट में दोनों ही लॉ बनाएंगे, यूनियन भी और स्टेट भी, राइट। नाउ कॉन्करेंट लिस्ट में अराउंड 52 सब्जेक्ट्स हैं, both centre and the state can make laws, इस पे दोनों ही लॉ बना सकते हैं। और स्टेट लिस्ट में सिर्फ और सिर्फ स्टेट लॉज बनाती है, जैसे पुलिस हो गया, पब्लिक ऑर्डर हो गया, पब्लिक हेल्थ हो गया, ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके स्टेट लिस्ट के। स्पेशल कंडीशन जहां पे यूनियन जो है, यूनियन पार्लियामेंट जो है लॉज बनाती है स्टेट लिस्ट पे, वो कौन सी कंडीशंस हैं जहां पे यूनियन स्टेट लिस्ट के मैटर्स पे लॉ बनाती है। Now where the subject matter, जहां पे सब्जेक्ट मैटर ऐसा है जहां पे नेशनल वैल्यू है, नेशनल वैल्यू इन्वॉल्व है, for that it must be passed in Rajya Sabha, जिसके लिए उसको राज्यसभा के, राज्यसभा में पास होना जरूरी है। Special majority of not less than 2/3 member present and voting is necessary, it remains force for the period of 1 year. तो वो एक साल के लिए वैलिड रहता है यहाँ पे। और जहाँ पे उस मैटर पे, उस सब्जेक्ट मैटर पे जहाँ पे जिसमें नेशनल वैल्यू इन्वॉल्व है, जहाँ पे आपको स्पेशल मेजोरिटी की वोटिंग चाहिए, जो जो मेंबर प्रेजेंट और वोट करें वहाँ पे 2/3 मेजोरिटी हो, तो उस पर्टिकुलर केस में बना सकती है। Now where the imposition of national emergency, national emergency लगी हुई है या फिर प्रेसिडेंट रूल कंट्री में है या किसी भी पार्ट ऑफ कंट्री में है, तो उस पर्टिकुलर केस में यूनियन बनाती है, स्टेट लिस्ट के, स्टेट के सब्जेक्ट मैटर पे यूनियन बनाती है। On the request of two और मोर स्टेट, जहाँ पे दो या दो से ज्यादा स्टेट जो है रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर दो या दो से ज्यादा स्टेट के जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पास करना है लॉ किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर पे, उस पर्टिकुलर केस में यूनियन लॉ बनाती है, ठीक है। For applying any international agreement और कन्वेंशन, जहां पे इंटरनेशनल एग्रीमेंट के लिए अप्लाई करना है उस पर्टिकुलर केस में यूनियन जो है बनाती है लॉ, इन केस कि वो मैटर इवन दो आपका स्टेट लिस्ट में फॉल कर रहा है बट फिर भी उसमें यूनियन बनाती है, ठीक है। नाउ
<coughs> एनीवेज, अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन की बात करेंगे सेंटर और स्टेट के बीच में, ठीक है। अब ये आपका दे रखा है आर्टिकल 256 से लेकर 263 तक एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन सेंटर और स्टेट के बीच में। सेंटर और स्टेट रिलेशनशिप में सबसे इंपॉर्टेंट चीज direction by the union to the state government, कि भाई यूनियन जो है डायरेक्शन दे सकता है स्टेट गवर्नमेंट को। 246 में बात कर रखा है about the executive power of the state, ठीक है, स्टेट के एग्जीक्यूटिव पावर के बारे में बात कर रखा है। स्टेट जो है यूज कर सकती है अपनी पावर बिना वॉयलेट किए लॉज को जो पार्लियामेंट ने बनाए हैं, right. No existing law which applies in the in that state should be broken, ठीक है। तो कोई भी एग्जिस्टिंग लॉ जो स्टेट में अप्लाई होता है उसको तो उस, उसको अलाउड नहीं है कि आप उसको ब्रेक करो, ठीक है। In case it fails to do so then the union government is free to give out command for that purpose. अगर मान लो फेल हो जाती है तो उस पर्टिकुलर केस में यूनियन गवर्नमेंट ही उसमें एडवाइस देती है, ठीक है। अब इसमें स्वराज अभियान अभि, अभियान वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, इस पर्टिकुलर केस में बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट ने रिफ्यूज किया इनैक्ट करने के लिए provisions of the national food security act. अब इसके केस के फैक्ट सुनो कि बहुत सारे स्टेट ने जो है मना कर दिया कि वो जो है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के प्रोविजंस को अप्लाई नहीं करेंगे। Now the court said that the state government can not dismiss the will of the union government. यहाँ पे कोर्ट ने क्या डिसाइड किया कि स्टेट जो है यूनियन गवर्नमेंट की विल को रिफ्यूज नहीं कर सकता इस तरीके से, right. And in case of conflict between the two they should always look for a middle ground. और अगर मान लो आपस में कॉन्फ्लिक्ट होता है तो उस पर्टिकुलर केस में आपको एक बीच का रास्ता निकालना होगा, कोर्ट ने यहाँ पे कहा। But if the state refuses to follow the rules of the union, the article 365 is attracted. तो फिर आर्टिकल 365 उस पर एप्लीकेबल होता है। Now delegation of union functions to the state. अब इस पर्टिकुलर केस में पार्लियामेंट जो है असाइन कर सकती है कोई भी मैटर जो आ रहा है यूनियन गवर्नमेंट के पास स्टेट गवर्नमेंट को, ठीक है। तो डिवाइड कर सकती है, डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है कि उसके पास कोई भी मैटर आ रहा है तो स्टेट गवर्नमेंट को दे सकती है, provided that the state government permission is not vital for doing so, right. तो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट है, आप एक बार two forty two, two fifty eight article पढ़ लीजिएगा। नाउ ऑल इंडिया सर्विसेज, अब ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। This talks about forming of all India services common to the union and the state. Now it can be created if Rajya Sabha passing a resolution supported by not less than two-thirds of the member present and voting. तो इस पर्टिकुलर केस में राज्यसभा को सामने आना पड़ता है और राज्यसभा ही जो है रेजोल्यूशन पास करती है टू थर्ड मेजोरिटी से, तभी जो है ये एप्लीकेबल होता है, right. And that is vital for the beneficial of the national interest to do so. तो यहाँ पे जो है आपका ऑल इंडिया सर्विसेज जो कॉमन होता है यूनियन और स्टेट के लिए वो क्रिएट होता है। कैसे क्रिएट होगा ऑल इंडिया सर्विस? जब राज्यसभा जो है टू थर्ड मेजोरिटी से पास करेगी। क्या बेसिक मोटिव इसके पीछे है? To ensure the cooperation and promotion regularity, promote regularity in carrying out the administrative duties throughout the country all above. तो यहाँ पे बेसिकली बेसिक मोटिव क्या है उसके पीछे? बस बेसिक मोटिव ये है कि वो जो है Uh, क्या कहते हैं, प्रमोट करना चाहते हैं कि रेगुलरिटी बनी रहे, at the same time ensure रहे कॉर्पोरेशन और uh, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव काम को करने के लिए, कैरी आउट करने के लिए, तो रेगुलरिटी मेंटेन रहे और साथ में कॉपरेशन रहे सारे ही एडमिनिस्ट्रेटिव काम को करने के लिए। तो इस वजह से यहाँ पे ये बेसिक मोटिव है ये क्रिएट करने का आपका all India services. Now inter state councils क्या होते हैं? अब प्रेसिडेंट जो है वो पास करता है order to form it. Inter state council कौन बनाता है? प्रेसिडेंट बनाता है। ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है।
Now it serves greater, uh, public interest. अब यहाँ पे जो स्टेट है आपका, the state reorganise act has set up 5 zonal councils. तो स्टेट ने जो है 5 जोनल, uh, काउंसिल्स को सेटअप कर रखा है। तो जो यूनियन होम मिनिस्टर होता है वो एक्ट करता है as ex officio chairperson of the councils. वो कैसे एक्ट करता है? As an ex chairperson, chair, chairman of the council, right. तो 5 जोनल बना रखे हैं यहाँ पे। ड्यूटीज क्या है इनकी? इंक्वायर करना, एडवाइस करना कोई भी डिस्प्यूट जो हो रहा है बिटवीन द स्टेट उसके ऊपर, एक्सप्लोर करना, डिस्कस करना different subjects in which the union and the state have a common interest, जिसमें यूनियन और स्टेट का कॉमन इंटरेस्ट है उसको डिस्कस करना उसके बारे में, एडवाइस करना किसी भी सब्जेक्ट पे for better coordination of, uh, of policies and action with respect of that subject, ठीक है। या फिर एडवाइस करना या किसी भी सब्जेक्ट पे जिसमें ताकि बेटर कोऑर्डिनेशन हो सके उस सब्जेक्ट मैटर के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे बेसिकली ये काम रहता है, ये ड्यूटीज दी जाती है। Dispute relating to inter state river, अब ये आर्टिकल 262 में दे रखा है और यहाँ पे भी पार्लियामेंट के पास पावर है टू डिसाइड कोई भी डिस्प्यूट या कोई भी कंप्लेंट। किसके पास पावर है? पार्लियामेंट के पास पावर है, वो डिसाइड करेगी कंप्लेंट को, डिस्प्यूट को वो रिजॉल्व करेगी। Now these complaint must be related to the use, distribution, control of the water और एनी इंटरस्टेट रिवर और रिवर वैली। तो बेसिकली डिस्प्यूट किसके रिस्पेक्ट में है? डिस्ट्रीब्यूशन, कंट्रोल, पानी के कंट्रोल किसके पास रहेगा, डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, उसका क्या यूज होगा, इंटरस्टेट रिवर के, के रिस्पेक्ट में डिस्प्यूट हो रहा है, कौन रिजॉल्व करेगा? पार्लियामेंट रिजॉल्व करेगी, पार्लियामेंट के पास पावर है। नाउ पार्लियामेंट ने पास किया है the river board act which controls the interstate river and river valleys. तो जो कंट्रोल करती हैं इंटरस्टेट रिवर्स को और रिवर वैलीज को, उसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे पार्लियामेंट ने पास किया है river board Act 1956. Now, Interstate Water Dispute Act allows the central government to set up a tribunal for adjudicating the dispute. यहाँ पे फर्दर ये बात बताई गई है दैट जो Interstate Water Dispute Act है, ठीक है, इस एक्ट में बताया गया कि ट्राइब्यूनल सेटअप किए जाएंगे जो अलाउ करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट को अलाउ किया इस पर्टिकुलर एक्ट ने कि वो सेटअप करे ट्राइब्यूनल्स कि जो भी डिस्प्यूट हो रहे हैं, जो भी मसले हो रहे हैं, वो यहाँ पे इस ट्राइब्यूनल में रिजॉल्व हों, right. Now financial relation between the state and the central. अब इसके रिस्पेक्ट में इंडिया फॉलो करता है एक फेडरल सिस्टम, ठीक है, वी ऑल नो कि इंडिया जो है फॉलो करता है एक federal system of finance. Now in the word of R N Bhargava, Bhargava, Bhargava I guess यही बोलेंगे, the federal finance means the finance of the central government as well as of the state government. इन्होंने, इन्होंने समझाया है कि जो फाइनेंस का मतलब है, फेडरल फाइनेंस का क्या मतलब है कि फाइनेंस चाहे वो सेंट्रल का हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट का हो, और जो इनके बीच में आपस में रिलेशन है in respect of that, right. तो आर्टिकल 268 से लेके 293 तक पार्ट 12 का कवर करता है financial relation between the state and the central. Now financial commission article number important है जो बहुत ही ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। एंड जो ये फाइनेंशियल जो कमीशन है जो फाइनेंशियल कमीशन है आपका, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या होती है और स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होती है? देखो, कोई बॉडी स्टैट्यूट से बनाई गई है, किसी एक्ट से बनाई गई है, that is a statutory body. जैसे for example competition commission of India, competition commission act है, उसे एक बॉडी सेटअप करी गई है, that is a statutory body, right. Constitution में बता रखा है, जैसे election commission of India constitutional body है। सिमिलरली फाइनेंशियल फाइनेंस फाइनेंशियल और you can say finance commission, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है which is at the centre of fiscal federalism, right. Now ये सेटअप कर रखी है आपकी 280 में आर्टिकल में, and its core duty, basic काम क्या है इसका, to access the state, to assess the state of finances of the union and the state government, recommend the sharing of tax between them. ठीक है, किस तरीके से टैक्स शेयर होगा उनके आपस में, उनके रिस्पेक्ट में उनको हेल्प करना, उनको एडवाइस करना, प्रिंसिपल्स लेट डाउन करना कि किस तरीके से मैनेज करेंगे distribution of these taxes among the state, कि किस तरीके से टैक्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, उसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे प्रिंसिपल्स जो है बताए जाएंगे। ठीक है, अच्छा ठीक है, स्लो बोलूं, ओके फाइन, ठीक है ठीक है, कूल। कॉम्पोजिशन, फाइनेंस कमीशन का कॉम्पोजिशन जो है, प्रेसिडेंट जो है कॉन्स्टिट्यूट करता है। कौन कॉन्स्टिट्यूट करता है? प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूट करता है। ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए, और इसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है हर पांच साल पे। ठीक है, it consist of a chairman and four other members, और यहाँ पे चार दूसरे मेंबर्स होते हैं, साथ में एक चेयरमैन होता है जिसको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट द्वारा। तो फाइनेंस कमीशन में सब कुछ कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट कर रहा है, प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करता है, राइट। बिफोर मूविंग अहेड एक इंपॉर्टेंट चीज सुन लो जो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए, कि लाइव फाउंडेशन बैच टू आने वाला है, ठीक है, जिसकी क्लासेस कल शाम को चार बजे से स्टार्ट होने वाली हैं। तो अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हैं और सारे सब्जेक्ट्स को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्रीहेंसिव तैयारी करना चाहते हैं, तो I would say you must go and enroll to this live foundation batch. कल से क्लास स्टार्ट हो रही है, जल्दी से जाके एनरोल करो। और StudyIQ पे अगर आपको कोई भी कोर्स खरीद परचेज करना है और मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो आप एनरोल कर सकते हैं यूज करके promo code Shri live. Live foundation batch का प्राइस है twenty four thousand triple nine. ये जो कोर्स है आपका वो दो साल के लिए वैलिड रहेगा। यहाँ पे आपकी प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक तैयारी कराई जाएगी। Hand written notes, lecture notes, daily MCQ practice भी कराई जाती है, एक मेंटर भी अलॉट किया जाता है। तो ये सारी चीजें आपको मिल रही हैं अफोर्डेबल प्राइस में in just rupees twenty four thousand triple nine. Use करके प्रोमो कोड आप इनरोल हो सकते हैं इस लाइव फाउंडेशन बैच में, right. Now let's come to part thirteen which talks about trade, commerce and intercourse within the territory of India. अब ये क्यों, ये पार्ट जो है क्यों इनकॉर्पोरेट किया? Free flow of trade commerce के लिए, ठीक है, प्रॉपर तरीके से ट्रेड कॉमर्स हो सके आ, within the states, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, राइट। तो free flow of trade, commerce and intercourse within and across the interstate borders, and it is an important prerequisite for ensuring economic unity और स्टेबिलिटी। इकोनॉमिक यूनिटी और स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है कि प्रॉपर तरीके से ट्रेड और कॉमर्स के लिए फ्री फ्लो बना रहा है among the state, inter state, ठीक है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। Now the Indian constitution includes the provision that guarantees the freedom of interstate trade and commerce throughout India's territory. यहाँ पे Indian Constitution में provisions बना दिए गए हैं आपके, जो ये इंश्योर करता है, आपको ये फ्रीडम देता है, ये गारंटी करता है ये फ्रीडम कि आप जो है इंटरस्टेट ट्रेड कर सकते हो और कॉमर्स कर सकते हो पूरे इंडिया की टेरिटरी में कहीं पे भी। जो provisions हैं उसके वो हैं आर्टिकल 301 से लेकर 307 तक, जो डील करते हैं ट्रेड, कॉमर्स और intercourse within the territory of India. और जो आपका आर्टिकल वन नाइनटीन वन जी है, जो पार्ट 3 में दे रखा है, जो गारंटी करता है कि हर सिटीजन के पास ये अधिकार है, ये मौलिक अधिकार है, उसका फंडामेंटल राइट है कि वो एंगेज कर सकता है किसी भी ट्रेड में, किसी भी बिजनेस में, सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस जो इंपोज कर रखे हैं in the interest of general public. तो यहाँ पे ऑलरेडी आपको फंडामेंटल राइट दे रखा है कि आप किस देश के किसी भी कोने में ट्रेड कर सकते हो, बिजनेस कर सकते हो, आपका फंडामेंटल राइट है। सिमिलरली उसको नजर रखते हुए यहाँ पे आर्टिकल 301 में डिक्लेयर किया गया कि जो ट्रेड, कॉमर्स और इंटरकोर्स है shall be free throughout the territory of India. That should be free throughout, uh, that must be free, कोई भी कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होगा, आराम से फ्री ट्रेड और कॉमर्स होगा throughout the territory of India, right. तो यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए 301 नंबर आर्टिकल ध्यान रखना, राइट। नाउ 302 आर्टिकल 302 क्या कहता है, जो एम्पावर कर रहा है पार्लियामेंट को कि वो इम्पोज कर सकता है लीगल रिस्ट्रिक्शन। पहले 301 में क्या कहा कि फ्री ट्रेड कॉमर्स कर सकते हो within the territory of India. अब यहाँ पे आर्टिकल 302 में क्या कह रहा है कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो इम्पोज कर सकता है legal restrictions on the free trade, commerce और intercourse between one state to the another और within one part of Indian territories as may be necessary for the public interest, right. तो यहाँ पे पार्लियामेंट के पास ही पावर है कि वो कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है, ठीक। नाउ 303 में क्या कह रहा है कि जो पार्लियामेंट है does not have the authority to impose restriction to make any law that discriminate against one state. तो पार्लियामेंट ऐसा कोई लॉ नहीं बनाएगा जो एक स्टेट को डिस्क्रिमिनेट करेगा या प्रेफरेंस देगा किसी दूसरे स्टेट को एक स्टेट से, ठीक है, इस तरीके का कोई भी लॉ नहीं बनाएगा। नाउ यहाँ पे दो एक्सेप्शन दे रखे हैं 304 में आर्टिकल में, दो एक्सेप्शन दे रखे हैं to the freedom guaranteed under article 301 in favour of state legislature. यहाँ पे अब दो एक्सेप्शन हैं, अगेन प्रीलिम्स के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आप बस 301, 2 और 3 ये ध्यान कर रखिएगा, जो इंपॉर्टेंट है जो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। अगेन सब कुछ यहाँ पे पार्लियामेंट कर रहा है, ये ध्यान रखना, ठीक है, इस पूरे पार्ट में सब कुछ पार्लियामेंट कर रहा है। Now service under the union and the states, ठीक है, अब service under union and the states यहाँ पे आता है आपका पब्लिक सर्विस कमीशन और state public service commission, right. Now recruitment article, recruitment and regulations, conditions of service of civil servant, ठीक है, तो जो यूपीएससी हो गया आपका, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हो गया, उस सब के बारे में बात हो रहा है। तो यहाँ पे आर्टिकल 309 जो है Indian Constitution का वो एम्पावर कर रहा है किसको, पार्लियामेंट को एम्पावर कर रहा है और रिस्पेक्टिव स्टेट लेजिस्लेचर को एम्पावर कर रहा है कि वो रेगुलेट करे और प्रोवाइड करे रूल्स और laws for the appointment regulations of the civil servant in the country. उसके रिस्पेक्ट में रूल्स रेगुलेशंस लेकर आए, ठीक है, for both the persons appointed under the union और द स्टेट। तो यूनियन के लिए कौन लेकर आएगा, पार्लियामेंट लेकर आएगा, स्टेट के लिए स्टेट लेजिस्लेचर से उम्मीद की गई है कि भाई आप लॉज बनाओ जो रेगुलेट करें इनके सिविल सर्वेंट्स के रिक्रूटमेंट को लेकर। नाउ जो प्रोविजन है वो जो एक्सप्रेस करता है that until the provision and laws regarding as aforesaid not made by the parliament or any other or any or all the states of the state legislature, then under such circumstances the president or the government governor of the state holds the authority to make law. अगर मान लो पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर नहीं बनाता है तो प्रेसिडेंट और गवर्नर जो है लॉज बनाएंगे टेम्परेरी फॉर रेगुलेटिंग और operating such appointment saving the country's mal administrative और फेलियर। ठीक है, उसको बचाने के लिए अगर मान लो स्टेट पार्लियामेंट नहीं ला रहा है या फिर स्टेट लेजिस्लेचर रूल नहीं बना रहा है, रेगुलेशंस नहीं बना रहा है रिक्रूटमेंट को लेकर सिविल सर्वेंट के, तो उस पर्टिकुलर केस में गवर्नर और प्रेसिडेंट बनाएगा। Now doctrine of pleasure article 310 में ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, पूछ लिया जाता है। uh, इसकी पीडीएफ मिलेगी uh, आपको टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल पे आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, right. Now doctrine of pleasure plays a very important role. अब डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर 310 में दे रखा है, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। Now doctrine of pleasure pleasure जो है plays a very important role in consistency and on the administrative life of the civil servant. ठीक है, तो सिविल सर्वेंट के रिस्पेक्ट में यहाँ पे बात हो रही है कि उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव लाइफ और उसकी कंसिस्टेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है doctrine of pleasure. Now we must have learn that England, the civil servant which, which is duly appointed by the assent of the crown can be removed from his post. ठीक है, तो ये कहता है कि यूएसए में अगर हम इंग्लैंड की बात करें, सॉरी इंग्लैंड में सिविल सर्वेंट को जिसको अपॉइंट किया गया है क्राउन के एसेंट से, उसको रिमूव किया जा सकता है पोस्ट से और टर्मिनेट किया जा सकता है without assigning any reason to him, बिना उसको रीजन बताए। यहाँ पे जो इंग्लैंड है वहां पे सिविल सर्वेंट को क्राउन की परमिशन से आपने उसको अपॉइंट किया और आप जो है बिना किसी को रीजन बताए उसको रिमूव कर रहे हो, ठीक है, सिविल सर्वेंट को आप रिमूव कर रहे हो बिना असाइन किए कोई भी रीजन, यहाँ पे टर्मिनेट कर सकते हो, उसको रिमूव कर सकते हो। Now, even if the contract of employment does not bound the crown, crown in any member, in any, any manner, तो क्राउन को जो कॉन्ट्रैक्ट होता है एम्प्लॉयमेंट का, जो हम लोग एम्प्लॉयमेंट करते हैं उसका एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो इस कॉन्ट्रैक्ट से भी क्राउन जो है बाउंड नहीं है किसी भी तरीके से। And this is something what is called absolute pleasure. तो वहां पे क्या है, एब्सोल्यूट प्लेजर की बात करी गई है, that is solely on the destiny of the civil servant depends upon the pleasure of the crown. कि क्राउन के प्लेजर पे है, जब चाहे वो डिसमिस कर दे, जब चाहे वो आपको निकाल दे, रिजाइन, आपसे कह दे कि भाई आप जाओ यहाँ से, ठीक है, बिना असाइन किए आपको कोई भी reason, right. However in actual practice the public policy is kept in mind before ascertaining any action against the civil servant. Generally अगर हम प्रैक्टिकल सेंस में बात करें तो सिविल सर्वेंट के अगेंस्ट कोई भी एक्शन लेने से पहले हम पब्लिक पॉलिसी को ध्यान में रखते हैं, right. In England And if it seems vital and furtherance of justice, then only person is removed from his post and not otherwise. तो इंग्लैंड में हम ध्यान रखते हैं पब्लिक पॉलिसीज को, जब जरूरी होता है तभी निकालते हैं, ऐसे बेमतलब किसी बात पे हम नहीं निकालते। इंडिया में क्या होता है? इंडिया में डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर दे रखा है आपका आर्टिकल 310 में, ठीक है, जो एक्सरसाइज किया करा जाता है by the president of India on appointment and dismissal of the civil servant. तो सिविल सर्वेंट का अपॉइंटमेंट और डिसमिसल के रिस्पेक्ट में किसके प्लेजर पे रहते हैं? प्रेसिडेंट के प्लेजर पे रहते हैं। नाउ इस एक्ट को, जो ये पर्टिकुलर आर्टिकल है, इसको वाइडली स्टेट किया that the person who are किसके फेवर, ये डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर किस पे एप्लीकेबल हो रहा है, इसकी बात बता रहा है। Member of defence services of the India, member of union public service commission, member of state public service commission of India and all India services of India, ठीक है। तो इस पे यहाँ पे यू कैन से कि जो ये आर्टिकल है आपका, पर्सन जो यहाँ पे ये लोग हैं उसके रिस्पेक्ट में डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर की बात करी गई है, right. Now holding their offices during the pleasure of president, ये सारे लोग होल्ड कर रहे हैं office during the pleasure of president and the state concern on the whims and pleasures of the governor of the state. State में गवर्नर के विम्स एंड फैंसीज पे काम कर रहे हैं और यूनियन uh, में president. However it must actively be noted that minded that the pleasure constituted and mention in the constitution is not an absolute pleasure as given under England. But हमारे इंडिया में जो एब्सोल्यूट प्लेजर आपका इंग्लैंड में दे रखा है वैसा नहीं है, but is graced with certain restrictions on its execution. But हमारे यहाँ कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ एग्जीक्यूशन के कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। सेम एब्सोल्यूट प्लेजर जो इंग्लैंड में है वैसा नहीं है इंडिया में। Now talking about public service commission, यहाँ पे आर्टिकल 312 जो बात करता है, पार्लियामेंट को इंटाइटल करता है कि वो क्रिएट करे एक या एक से ज्यादा all India services including all India judicial services common to union and the states, right? Now the recruitment to all these services to be made by the UPSC करता है यहाँ पे सब कुछ रिक्रूटमेंट सारी इन सारी सर्विसेज में, और स्टेट में स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन करता है, right? Administrative services at the state level में कौन करता है? एस पी एस सी, मतलब that is state public service commission करती है। नाउ यूनियन जो यूपीएससी है आपका, that is a central recruiting agency in India और ये एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, ये एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसके बारे में आर्टिकल 315 से लेकर 223 तक दे रखा है। Parallel to UPSC at centre एक स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन चलती है आपकी स्टेट में, ये यूपीएससी आपका सेंटर में चलता है, स्टेट में स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन चलती है, right. <clears throat> Thank you. Now here आपका स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में दे रखा है इन सारे आर्टिकल्स में, और इसकी इन सारे आर्टिकल्स में बता रखा है कि किस तरीके से रिमूव होगा, किस तरीके से कॉम्पोजिशन होगा, ठीक है, क्या पावर्स हैं, कैसे अपॉइंट किया जाएगा, कैसे रिमूव किया जाएगा, क्या पावर और क्या फंक्शंस हैं, इन सारे आर्टिकल्स में दे रखा है। नाउ एक एक करके बात करते हैं यूनिफॉर्म आपका यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के कॉम्पोजिशन को लेकर। तो अपॉइंटमेंट कौन करता है? The chairman and the other members of UPSC is appointed by the president. तो यूपीएससी के चेयरमैन और दूसरे मेंबर्स जो है कौन अपॉइंट करता है उनको? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। टेन्योर की बात करें, टर्म्स ऑफ ऑफिस की बात करें तो छह साल के लिए, ठीक है, टेन्योर होल्ड कर सकते हैं ऑफिस, या फिर पैंसठ साल के लिए जो भी पहले आ जाए।
Reappointment, any person who has once held the office as a member of Public Service Commission is ineligible for reappointment of that office. तो फिर एक बार वो ऑफिसर, ऑफिसर बन गया यूपीएससी में, तो उसके बाद वो दोबारा एलिजिबल नहीं है, ठीक है, वो एलिजिबल नहीं है रीअपॉइंटमेंट के लिए। रेजिग्नेशन के रिस्पेक्ट में यहाँ पे कहता है जो मेंबर है यूपीएससी के वो रिजाइन कर सकते हैं अपने ऑफिस से जब वो रिटर्न में एप्लीकेशन देंगे रेजिग्नेशन की टू दी प्रेसिडेंट। तो रिजाइन किसको करेंगे? प्रेसिडेंट को करेंगे। अपॉइंट कौन करेगा इनको? प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा, ये इंपॉर्टेंट है। नाउ रिमूवल और सस्पेंशन ऑफ मेंबर्स, तो चेयरमैन जो है और जो दूसरे मेंबर्स हैं यूपीएससी के shall only be removed from his office by order of the President of India. कैसे रिमूव होंगे? प्रेसिडेंट के ऑर्डर से ही रिमूव किए जाएंगे। तो यूपीएससी में एक तरीके से अपॉइंट रिमूवल कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट कर रहा है, right. The president can suspend the chairman और the other members from his office in respect of whom reference has been made by made to the Supreme Court, right. तो रिमूवल हो गया। अब कंडीशंस क्या होंगी रिमूवल की, कि या तो वो इंसॉल्वेंट हो गया है, ठीक है, या फिर एंगेज हुआ है अपने टर्म्स ऑफ ऑफिस में किसी दूसरे आउटसाइड दी, uh, किसी दूसरे एम्प्लॉयमेंट में वो एंगेज हो गया है, ठीक है, और प्रेसिडेंट के ओपिनियन में वो अनफिट है, ठीक है, to continue the office by reason of infirmity mind और बॉडी, कि भाई अब उसकी बॉडी साथ नहीं दे रही है या फिर अनसाउंड हो गया है, ठीक है, या कोई इलनेस है, सीरियस इलनेस है, इन सारे ग्राउंड्स पे यहाँ पे रिमूव किया जा सकता है चेयरपर्सन, चेयरपर्सन को या फिर दूसरे मेंबर को यूपीएससी के। Now same goes with state public service commission. यहाँ पे अपॉइंटमेंट कौन करता है? गवर्नर करता है। होल्ड कब तक करते हैं ऑफिस? छह साल के लिए या फिर सिक्सटी टू ईयर्स, जो भी पहले आ जाए, ठीक है। री अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है यहाँ पे। रेजिग्नेशन कौन करता है? गवर्नर को करते हैं। जैसे यूपीएससी में प्रेसिडेंट को किया जा रहा है, सेम स्टेट में गवर्नर को किया जा रहा है। सस्पेंशन और बिल्कुल सेम है, किसको सस, जो सस्पेंशन या रिमूवल की बात हो रही है उन मेंबर्स की, जो चेयरपर्सन है और दूसरे मेंबर्स हैं स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में, only be removed from his office by the order of president. But यहाँ पे रिमूवल और सस्पेंशन के रिस्पेक्ट में यहाँ पे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में प्रेसिडेंट के ऑर्डर से ही रिमूव किए जाएंगे, ठीक है। नाउ ज्वाइंट स्टेट कमीशन क्या होती है, इसके बारे में आर्टिकल 315 में दे रखा है। यहाँ पे कहता है कि Indian Constitution टू और मोर स्टेट्स में agree that there shall be one public service commission. दो या दो से ज्यादा स्टेट जो है एग्री कर सकते हैं कि यहाँ पे एक पब्लिक, एक ही पब्लिक सर्विस कमीशन होगा for the group of the state. बहुत सारे ग्रुप ऑफ स्टेट्स के लिए, बहुत सारे स्टेट्स के लिए एक ही पब्लिक सर्विस कमीशन बनाया जाएगा, right. Now the resolution to such an agreement shall be passed by each house of legislation of each of the states, right. अब यहाँ पे कह रहा है कि इसके लिए, इसको एग्री करने के लिए यहाँ पे हर house of the legislature of each state, her state का स्टेट लेजिस्लेचर उसको पास करे। Only then the parliament में बाय लॉ प्रोवाइड करेगा आपको ज्वाइंट स्टेट कमीशन। तो जब सारे स्टेट के जो भी एग्री कर रहे हैं कि हमारे लिए एक ही पब्लिक सर्विस कमीशन होना चाहिए, वो सारे स्टेट लेजिस्लेचर अपने हाउस से पास करवाएंगे, उसके बाद ही पार्लियामेंट जो है आपको अलाउ करेगा एक joint state public service commission. Clear. Appointment of the officer, अब यहाँ पे आर्टिकल 313 क्या कहता है, ये कहता है कि chairman and the other member of joint public service commission shall be appointed by the president of India. तो ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के केस में कौन होगा, अपॉइंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा उसके चेयरपर्सन को और उसके मेंबर्स को। क्लियर।
Now a member of the joint commission shall hold an office for 62 years of age या फिर 60 years, जैसा आपका स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में है सेम वैसा ही यहाँ पे एप्लीकेबल होगा। Clear? Now next is resignation, किसको रिजाइन करेंगे, तो जो आर्टिकल 317 है आपका वो जो है बताता है कि जो मेंबर है आपके ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के वो सबमिट करेंगे रिटर्न रेजिग्नेशन किसको, प्रेसिडेंट को, ठीक है, प्रेसिडेंट को यहाँ पे वो रिटर्न सबमिट करेंगे, राइट, और फिर वो रिजाइन करेंगे अपने ऑफिस से। जो प्रेसिडेंट है वो एम्पावर्ड है कि वो सस्पेंड कर सकता है प-, किसी भी पर्सन को या किसी भी मेंबर को उस कमीशन के from the office after the reference made about the same to the Supreme Court. जैसे रेफरेंस किया सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास एम्पावर है कि वो सस्पेंड कर सकता है किसी भी पर्सन को। तो प्रेसिडेंट जो है वो देख रहा है रेजिग्नेशन और, अ, रिमूवल और सस्पेंशन के केस को, राइट। पावर की बात करें अगर तो 318 में दे रखी है ये पावर आपकी, यहाँ पे बता रखा है कि, अ, डिटरमाइन करेगा मेंबर्स को, numbers of the members of the commission and their condition of the services में provisions बनाता है with respect of the number of, uh, क्या कंडीशंस होगी सर्विसेज की, कितने नंबर ऑफ मेंबर्स होंगे उसके रिस्पेक्ट में। नाउ ट्राइब्यूनल के केस में यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल नंबर ध्यान रखना है। एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल आपका आर्टिकल 323 में दे रखा है और आर्टिकल 323 बी में दे रखा है tribunals for the other matters. Now coming to part 15 election, and यहाँ पे इलेक्शन के रिस्पेक्ट में एक इलेक्शन कमीशन बना रखा है, एक स्टैट्यूटरी, ये आपकी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ने एस्टैब्लिश, एस्टैब्लिश किया है एक परमानेंट और इंडिपेंडेंट बॉडी इंश्योर करने के लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन, ताकि देश में प्रॉपर तरीके से इलेक्शन हो, फेयर तरीके से इलेक्शन हो। तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ने एस्टैब्लिश किया है एक permanent independent body for free and fair election known as election commission. Now the commission is responsible for holding Lok Sabha election in India. तो यहाँ पे जो ये कमीशन है वो रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा इलेक्शन कराने में, करा, कराने में इंडिया में, ठीक है। नाउ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड, यहाँ पर जो पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन है आपका ये प्रोवाइड करता है election commission of India with the power of direction, superintendence and control of election to the parliament, state legislatures, the office of president of India and the office of vice president. तो ये सारे जो इलेक्शन कमीशन है उन सारे, इन सारे लोगों के इलेक्शंस को देखता है, कंट्रोल करता है, सुपर-, सुपर-, सुपरिटेंडेंस पावर है और यहाँ पे डायरेक्शन देता है। अब जो ये इलेक्शन कमीशन है आपका, that is an all India body that is common to both, central को भी कॉमन है और स्टेट गवर्नमेंट को भी कॉमन है, right. It must be noted that here the commission does not deal with the election. यहाँ पे कमीशन जो है इलेक्शन से डील नहीं करता है म्युनिसिपैलिटी और पंचायत की, ठीक है, म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के इलेक्शन से डील नहीं करता है यहाँ पे। हेंस इसी वजह से म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के लिए एक सेपरेट इलेक्शन कमीशन प्रोवाइड कर रखा है Constitution of India में उन आर्टिकल्स में, right. Now independence of election commission article 324 Indian constitution का बात करता है उसकी, ठीक है। यहाँ पे बता रखा है, यहाँ पे क्लियरली सेफ गार्ड्स प्रोवाइड कर रखे हैं इंश्योर करने के लिए independent and impartial functioning of the election commission which is as follows. क्या क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे chief election commissioner is provided with security of tenure, right.
He can not be removed from his office except in the same manner on the same ground as the जज of the Supreme Court is removed. तो जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है उन्हीं सेम ग्राउंड्स पे यहाँ पे election chief, chief election commissioner को रिमूव किया जाता है। In other words, he can be only removed by the president on the basis of resolution passed to that effect by both the House of Parliament with special majority, either on the ground of proved misbehavior और incapacity. तो इन ग्राउंड पे, जिन ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को रिमूव किया जाता है उन्हीं ग्राउंड्स पे इनको रिमूव किया जा सकता है, और यहाँ पे स्पेशल मेजोरिटी से ही यहाँ पे दोनों हाउस से पास होना चाहिए, right. He does not hold office until the pleasure of the president, though he is appointed by whom. वो प्रेसिडेंट के प्लेजर पे काम नहीं करता, इवन दो उसको प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया है। जो सर्विस है, कंडीशन है of the chief election commissioner can not be varied to its disadvantage after its appointment, right. And यहाँ पे कह रहा है जो दूसरे चीफ जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं या फिर रीजनल कमिश्नर्स जो हैं can not be remove from the office except on the recommendation of the chief election commissioner. उनको जब तक, जब तक चीफ इलेक्शन जो है रिकमेंड नहीं करेंगे तब तक उनको जो है, अ, रिमूव नहीं किया जाएगा, right. Now one more important चीज, जस्ट अ मिनट, हाँ, वन मोर इंपॉर्टेंट चीज। अब यहाँ पे देखो इलेक्शन ताकि देश में फ्री और फेयर हो, अच्छे तरीके से हो, इसलिए यहाँ पे ये, ये बनाया गया है, एक सेपरेट जो है स्टैट्यूटरी, इंडिपेंडेंट स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई गई है। दो, constitution has sought to safeguard and ensure the independence. Independence ensure करने के लिए बेसिकली कि कोई चीटिंग ना हो, कोई जो है भेदभाव ना हो, कोई ये ना कहे कि इलेक्शन फेयर ना हुआ, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे उन्होंने कुछ, अ, कमिश्नर्स को अपॉइंट किया है, कुछ चीफ कमिश्नर्स को अपॉइंट किया है ताकि इलेक्शन आपका फ्री और फेयर हो। अब यहाँ पे जो टर्म है मेंबर्स का वो स्पेसिफाइड नहीं है, तो Constitution ने स्पेसिफाई नहीं कर रखा है term of the member of the election commissioner. यहाँ पे not debarring the retiring election commissioner for further appointment by the government, और यहाँ पे डीबार भी नहीं कर रखा है, ठीक है, कि जो भी इलेक्शन कमीशन में, अ, कमीशन में काम कर चुके हैं, जो ऑफिसर रह चुके हैं, उनको डीबार भी नहीं किया गया है for the further appointment by the government, उनको फर्दर अपॉइंटमेंट कर सकती है, ठीक है। अब ये कुछ बेसिक सी चीजें यहाँ पे power, functions and responsibility of election commission की बात करी गई है। Among the major constitutional body, constitutional body है ये एक आपकी, election commission is a permanent constitutional body, एक परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है एंड इसको स्टैब्लिश किया गया था ऑन ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950। Now the constitution has vested with the body of superintendence control, ठीक है, डायरेक्शन, उसको ये पावर दे रखी है। और यहाँ पे जो, अ, फंक्शंस और पावर्स हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव है, एडवाइजरी है और क्वासी जुडिशियल है। क्लियर। नाउ कॉम्पोजिशन किस तरीके से बनाया जाता है इसको, अब यहाँ पे बता रखा है कि, अ, जो प्रेसिडेंट है वो अपॉइंट करता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, दैट इज सीईसी, ठीक है।
When any other EC is appointed, election commission is so appointed, the ECE act as a election commissioner chairman. तो अगर मान लो कोई इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट किया गया है तो जो आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो चेयरमैन की तरह एक्ट करने लगते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करता है रीजनल कमिश्नर्स को भी to assess the commission. Commissioner को एक्सेस, असेस करने के लिए यहाँ पे रीजनल कमिश्नर्स भी अपॉइंट किए जाते हैं। नाउ अगर जरूरी है after consulting with the election commission, तो इलेक्शन कमीशन से कंसल्ट करने के बाद रीजनल कमिश्नर्स भी अपॉइंट किए जाते हैं कमीशन को असेस करने के लिए, right. Now the tenure of the office और the condition of the service of all the commissioners shall be determined by the country's president. तो प्रेसिडेंट यहाँ पे टेन्योर उनके प्लेजर पे रहते हैं, उनके टेन्योर वो सब डिसाइड करेंगे, प्रेसिडेंट डिसाइड करेंगे। क्लियर? ये तो हो गया आपका आ, उसका कॉम्पोजिशन। नाउ यहाँ पे ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो पार्ट आपकी सिक्सटीन में दे रखे हैं, special provision relating to certain classes, ठीक है। अब इस यहाँ पे आर्टिकल 360, सॉरी, 330, 331, 332, 333, 334, 335, 336, 337, इसमें से आपके ये चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो पढ़ने हैं, जहां पे बताया गया है कि रिजर्वेशन किया जाएगा सीट का एससी और एसटी पीपल के लिए हाउस ऑफ पीपल में, ठीक है। तो एससी और एसटी लोगों के लिए हाउस ऑफ पीपल लोकसभा में सीट रिजर्व किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए भी लोकसभा में रिप्रेजेंटेशन होगा। 332 बताता है यहाँ पे कि रिजर्वेशन होगा एससी एसटी का कहाँ पे, लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑफ स्टेट में। तो ये कुछ है आपके लिए इंपॉर्टेंट जो पढ़ना है। अब सिमिलरली ये आर्टिकल नंबर्स ही आपको याद रखते हैं इसमें कि national commission for SC, national commission for ST, other backward classes, ठीक है, यू, uh, ये 338, 338, 338 बी, इनको सिर्फ आपको नाम से आर्टिकल नंबर से याद करना है और वो आपको ही याद करना पड़ेगा। ये शेड्यूल कास्ट कहाँ पे डिफाइन कर रखा है 341 में, 342 में शेड्यूल ट्राइब डिफाइन कर रखा है और 342 ए में socially and backward, socially and educationally backward classes के बारे में बता रखा है। इनके सिर्फ आर्टिकल नंबर आपको याद करने हैं, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर? ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में कहाँ पे दे रखा है 343 में ऑफिशियल लैंग्वेज यूनियन की क्या होगी, और यहाँ पे कमीशंस और जो कमिटीज होती हैं पार्लियामेंट की उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है। ये बेसिकली आपके प्रीलिम्स के लिए पूछा जाएगा सिर्फ और सिर्फ article number. That is why I have not come up with the detail things. Now left with the emergency provisions. Emergency provisions complete करते हैं फटाफट। इमरजेंसी प्रोविजंस आपके दे रखे हैं पार्ट 18 में, ठीक है, आर्टिकल 352 से लेके 360 तक। अब यहाँ पे जो ये प्रोविजन है वो इनेबल करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को to meet the abnormal situations effectively. कि मान लो इमरजेंसी, अगेन नाम ही बता रहा है कि इमरजेंसी हो गई, कोई अबनॉर्मल सिचुएशन एग्जिस्ट करती है उस पर्टिकुलर केस में। क्या बेसिक रैशनल है इसके पीछे, क्या बेसिक मोटिव है इसके पीछे?
The incorporation is to safeguard sovereignty, integrity, unity and security of the country, the diplomatic political system and the constitution. इसको सेफगार्ड करने के लिए ये provisions बनाए गए हैं। देश की integrity, unity, sovereignty, political system और Constitution को बचाने के लिए यहाँ पे इसको इनकॉर्पोरेट किया गया है, राइट। नाउ तीन तरीके की इमरजेंसी होती है, नेशनल इमरजेंसी, कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी और फाइनेंशियल इमरजेंसी। इसको आप कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी को आप स्टेट इमरजेंसी भी कह सकते हैं, राइट। नेशनल इमरजेंसी की अगर हम बात करें तो national emergency can be declared on the basis of war. किन ग्राउंड्स पे इमरजेंसी लगती है, किस ग्राउंड्स पे लगती है? वॉर के बेसिस पे, एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म रिबेलियन, ठीक है। इससे पहले इंटरनल डिस्टर्बेंस था जो फोर्टी, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से हटा दिया गया और उसकी जगह आर्म रिबेलियन ले आए, ठीक है। Now the constitution employs the expression proclamation of emergency to denote the emergency of this particular time. तो प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी मतलब नेशनल इमरजेंसी हुआ आपका यहाँ पे, और ये इन ग्राउंड्स पे लगती है, वॉर के बेसिस पे, एक्सटर्नल एग्रेशन के बेसिस पे और आर्म रिबेलियन के बेसिस पे, राइट। किन ग्राउंड्स पे डिक्लेयर किया जाता है नेशनल इमरजेंसी? तो आर्टिकल 352 में बता रखा है that the president can declare. कौन डिक्लेयर करेगा? प्रेसिडेंट डिक्लेयर करेगा national emergency when the security of India और the part of it is threatened by war, external aggression और आर्म रिबेलियन। जहां पे देश की सिक्योरिटी पे खतरा है, देश पे खतरा है, तो वहां पे प्रेसिडेंट जो है डिक्लेयर कर सकते हैं नेशनल इमरजेंसी। प्रेसिडेंट जो है डिक्लेयर कर सकते हैं national emergency even before the actual occurrence of war. अभी वॉर हुई नहीं है, उससे पहले भी प्रेसिडेंट जो है यहाँ पे, अ, नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सक-, कर सकते हैं, या आर्म रिबेलियन के केस में, या फिर एक्सटर्नल एग्रेशन का अभी हुआ नहीं है कुछ भी, बट अगर एप्रीहेंशन है तो भी उस पर्टिकुलर केस में प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर सकते हैं national emergency, right. Now when a national emergency is declared on the ground of war or external aggression, जब नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करी जाती है इन दो ग्राउंड्स पे, वॉर पे और एक्सटर्नल एग्रेशन पे, it is known as external emergency. उसको हम क्या कहते हैं? एक्सटर्नल इमरजेंसी भी कहते हैं। On the other hand, when it is declared on the ground, ground of armed rebellion, it is known as internal emergency. और जब आर्म रिबेलियन के बेसिस पे ग्राउंड, ग्राउंड के, के बेसिस पे इमरजेंसी लगती है तो उसको हम इंटरनल इमरजेंसी कहते हैं। मैंने बताया आपको कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से, सॉरी, आर्म रेबेलियन वर्क को इंट्रोड्यूस किया गया है। उससे पहले इंटरनल डिस्टर्बेंस था जिसका इंदिरा गांधी जी के टाइम पे मिसयूज किया गया था, ठीक है। Now parliamentary approval and duration, अब यहां पे इसकी बात करते हैं। जो प्रोक्लेमेशन है इमरजेंसी की, national emergency must be approve by both the house of parliament within 1 month. एक महीने के अंदर दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट उसको पास कर दें, ठीक। However, if the proclamation of emergency is issued at a time when the Lok Sabha has been dissolved, अगर मान लो इमरजेंसी लगाई, नेशनल इमरजेंसी लगाई उस टाइम पे जब लोकसभा आपकी डिसॉल्व है और the dissolution takes place during the period of 1 month, या उस 1 मंथ में जहां पे दोनों हाउस को पास करना है, इस 1 मंथ में लोकसभा जो है डिसॉल्व हो गई है, Without approving the proclamation, बिना प्रोक्लेमेशन को अप्रूव किए लोकसभा डिसॉल्व हो गई है। Then the proclamation survive until 30 days from the first sitting of the Lok Sabha after its reconstitution. तो जब रिकॉन्स्टिट्यूट हो जाती है लोकसभा उसके बाद 30 दिन तक सर्वाइव करता है वो, provided that the Rajya Sabha in the mean time approved, और उस बीच में राज्यसभा ने, राज्यसभा ने उसको अप्रूव कर दिया है। नाउ जैसे ही दोनों हाउस उसको पास कर देती है, दोनों हाउस नेशनल इमरजेंसी को पास कर देती है, तो इमरजेंसी कंटिन्यू करती है 6 महीने के लिए। अब ये जो टाइमलाइन है वो इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, तो वो 6 महीने के लिए रहती है and can be extended to the indefinite period, और वो एक्सटेंड हो सकती है इंडेफिनेट पीरियड के लिए with the approval of parliament, with the approval of parliament and, uh, with the approval of parliament, sorry I am sorry, हाँ, with the approval of the parliament for every 6 months. तो यहाँ पे ए, एक जो एक बार जैसे मान लो दोनों हाउस से पास कर दिया, ठीक है, नेशनल इमरजेंसी लग गई, उस पर्टिकुलर केस में इमरजेंसी जो है कंटिन्यू करती है 6 महीने के लिए, ठीक है, 6 महीने के लिए कंटिन्यू करेगी एंड वो एक्सटेंड कर सकती है इंडेफिनेट पीरियड के लिए। बट यहाँ पे हर बार उसको पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना है, हर 6 महीने में उसको पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना है। Now every resolution approving the proclamation of emergency or its continuance must be passed either by the House of Parliament by special majority. यहाँ पे अगेन जो रेजोल्यूशन है जो अप्रूव कर रहा है इस बात को कि प्रोक्लेमेशन होना चाहिए इमरजेंसी का, नेशनल इमरजेंसी लगनी चाहिए या फिर कंटिन्यू करनी चाहिए, उसको पास होना पड़ेगा by either House of Parliament by special majority, special majority से उसको पास होना होगा। नाउ रिवोकेशन ऑफ प्रोक्लेमेशन, अगर मान लो हटानी है इमरजेंसी, उस पर्टिकुलर केस में the proclamation of emergency may be revoked by the president. कौन रिवोक करेगा? प्रेसिडेंट एट एनी टाइम, किसी भी टाइम, बाय अ सब्सिक्वेंट प्रोक्लेमेशन। दूसरा प्रोक्लेमेशन लाकर वो जो है उसको रिवोक कर सकता है। Such proclamation does not require parliamentary approval, but ये जो सब्सिक्वेंट प्रोक्लेमेशन ला रहा है उसमें पार्लियामेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। The emergency must be revoked if the Lok Sabha passes a resolution by simple majority disapproving its continuation. अब यहाँ पे समझो इस इंपॉर्टेंट चीज को कि जो इमरजेंसी है वो रिवोक हो सकती है अगर लोकसभा जो है एक रेजोल्यूशन पास कर देता है सिंपल मेजोरिटी से कि भाई हमें डिसअप्रूव, उसके, इसके कंटिन्यूशन को डिसअप्रूव कर रहा है, उस पर्टिकुलर केस में इमरजेंसी मस्ट बी रिवोक अगर जो है लोकसभा सिंपल मेजोरिटी से पास कर देता है, डिसअप्रूव कर देता है उसके कंटिन्यूशन को, राइट। नाउ इफेक्ट क्या होगा नेशनल इमरजेंसी का? Proclamation of emergency has drastic and wide ranging effects on the political system. Now इसके तीन कॉन्सिक्वेंसेज हैं। देखो, effect on centre state relation, सबसे पहले इफेक्ट देखो सेंटर और स्टेट रिलेशन का। Okay, people are talking something, thank you Praveen sir, पढ़ाई चल रही है, यस पढ़ाई चल रही है।
चलो, effect on the centre and state relation. Now while a proclamation of emergency is in force, जब भी, अ, इमरजेंसी लगी होती है, नेशनल इमरजेंसी लगी होती है, तो जो नॉर्मल बेसिक चीजें हैं सेंटर और स्टेट रिलेशन की, ऑफकोर्स वो डिफ-, अ, वो, अ, बहुत मेजर चेंजेस में जाएंगी, इमरजेंसी लग गई, सारी चीजें अफेक्ट करेंगी उससे, राइट। तो जो नॉर्मल फैब्रिक है सेंट्रल स्टेट रिलेशन का undergoes a basic change and this can be, uh, read under these three heads. पहला एग्जीक्यूटिव, सेंटर जो है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्शंस देता है स्टेट को, किसी भी मैटर पे इमरजेंसी लगी है यूनियन डिसाइड करेगा, ठीक है। तो सेंटर जो है सारे, अ, डायरेक्शंस देता है स्टेट को। लेजिस्लेटिव के केस में parliament become empowered to make laws on any subject mention in the state list. और उसके बाद अगर मान लो इमरजेंसी लगी है तो पार्लियामेंट, उसके पास ही पावर आ जाएगी पार्लियामेंट के पास कि वो सारे मैटर्स पे वही डायरेक्शन देगा पार्लियामेंट। किसी भी लिस्ट, कोई भी मैटर जो स्टेट लिस्ट में है उस पर भी अगर इमरजेंसी लगी हुई है तो पार्लियामेंट जो है वो, अ, डायरेक्शंस देगा। नाउ अगर पार्लियामेंट सेशन में नहीं है, the law made on the subject by the parliament become inoperative after 6 months. तो ठीक है, 6 महीने के बाद इमरजेंसी जैसे ही खत्म हो जाएगी, उसके 6 महीने के बाद जो पार्लियामेंट ने, अ, लॉ बनाया है वो इनऑपरेटिव हो जाता है, ठीक है। फाइनेंशियल, द प्रेसिडेंट may can modify the constitutional distribution of revenue between the central and the state. यहाँ पे कह रहा है प्रेसिडेंट जो है मॉडिफाई कर सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेवेन्यू को between the centre and the state, उसको मॉडिफाई कर सकता है। Now effect on the life of Lok Sabha and state assembly, अब इसके बारे में बात करते हैं। तो जब भी नेशनल इमरजेंसी लगी होती है, ऑपरेशन में होती है, जो लाइफ है लोकसभा की वो एक्सटेंड हो सकती है बियॉन्ड द नॉर्मल टाइम। मैंने 5 साल बताया है, इमरजेंसी में 1 साल और एक्सटेंड हो सकती है, और जैसे ही इमरजेंसी खत्म हो जाएगी तो 6 महीने के अंदर उसको हटाना होगा, ठीक है, ठीक। तो यहाँ पे uh, the, this extension continue beyond a period of 6 months after the emergency has ceased to operate. Emergency खत्म हो गई, 6 महीने और चलेगा, उसके बाद वो खत्म हो जाता है उसका एक्सटेंशन। क्लियर? तो यहाँ पे ये इस पे फर्क पड़ता है। Fundamental rights के रिस्पेक्ट में कि क्या इफेक्ट आता है fundamental rights में, तो आर्टिकल 358 में बता रखा है और 359 में बता रखा है कि क्या इफेक्ट होगा नेशनल इमरजेंसी का in on the fundamental rights. देखो पहला सस्पेंड हो जाएगा आपका आर्टिकल 19, ठीक है, freedom of speech and expression वाली बात जो बता रखी है मैंने, आर्टिकल 19 पूरा आपका सस्पेंड हो जाएगा। तो 358 के हिसाब से जब नेशनल इमरजेंसी लगी होती है तो जो ये स-, 6 fundamental rights दे रखे हैं आर्टिकल 19 में, उन वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं। आर्टिकल 19 जो है वो ऑटोमेटिकली रिवाइव हो जाता है जैसे ही इमरजेंसी खत्म हो जाती है। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में, ओके, हाँ, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में बता रखा है जो आर्टिकल 19 है can only be suspended when the national emergency is laid down, ठीक है, on the ground of war और external aggression and not in case of arm rebellion, ठीक है। तो आर्म रेबेलियन के केस में नहीं, सिर्फ और सिर्फ वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन वाली ये बात प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है, ये मार्क कर लेना।
कि जो आपका फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट है उसने ये लेड आउट, लेड आउट किया कि जो आर्टिकल 19 है वो सस्पेंड होता है सिर्फ और सिर्फ नेशनल इमरजेंसी के केस में, जब उस ग्राउंड पे इमरजेंसी लगी होती है। कौन से दो ग्राउंड पे? जब वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के ग्राउंड पे इमरजेंसी लगी होती है तभी आर्टिकल 19 सस्पेंड होता है, अदरवाइज सस्पेंड नहीं होता है। Clear? Now suspension of other fundamental rights, यहाँ पे कहता है कि आर्टिकल 359 बताता है कि प्रेसिडेंट जो है वो ऑथराइज है सस्पेंड करने के लिए by order the right to move to any court, कि प्रेसिडेंट जो है ऑथराइज कर देगा ऑर्डर द्वारा कि, कि आपके पास राइट नहीं है कि आप कोर्ट में नहीं जा सकते for the enforcement of the fundamental rights during national emergency. National emergency के दौरान आप अपने, अ, क्या कहते हैं fundamental rights को इन्फोर्स कराने के लिए कोर्ट में नहीं जा सकते। दस, remedial measures are suspended not the fundamental rights. तो रेमेडियल मेजर्स जो है उसको सब सस्पेंड किया जाता है, fundamental rights को नहीं। क्लियर? अब यहाँ पे जो अमेंडमेंट है 44 अमेंडमेंट, वो मैंडेट करता है प्रेसिडेंट को can not suspend the right to move to the court for the enforcement of fundamental right guaranteed under 20 और 21। तो 20 और 21 में अगर आप अपने fundamental rights लेके कोर्ट पहुंच रहे हो तो वो सस्पेंड नहीं किए जा सकते, ऐसा जो है 44 अमेंडमेंट बताया है। अब देखो इमरजेंसी में अगर कोई भी क्वेश्चन आए अमेंडमेंट से तो किससे हुआ है? 44 अमेंडमेंट से हुआ है, ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। नाउ स्टेट इमरजेंसी, ठीक है, उसको प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं। अब आर्टिकल 355 में बता रखा है, ये इम्पोज करता है ड्यूटी सेंटर पे इंश्योर करने के लिए कि गवर्नमेंट जो है हर स्टेट की वो कैरिड आउट हो in accordance with the provision of the constitution, right, कि भाई सारे प्रोविजन Constitution की फॉलो हो स्टेट द्वारा। तो ये इम्पोज किस पे कर रहा है ड्यूटी? सेंटर पे कर रहा है, ये इंश्योर करने के लिए कि जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है हर स्टेट की, वो जो है फॉलो करे, अ, provisions Constitution के। It is a duty in the performance of which the center takes over the government of state under Article 356 in case of failure of constitutional machinery in the state. कि भाई Constitution के तरीके से उसके तरीके से गवर्नमेंट काम नहीं कर रही उस पर्टिकुलर स्टेट, स्टेट की, उसमें फेल हो गया तो यहाँ पे परफ-, उसकी पूरी परफॉर्मेंस या उसका पूरा काम कौन देखता है? सेंट्रल देखती है। This is also known as president rule, right. Now क्या ग्राउंड्स हैं इंपोज करने के लिए प्रेसिडेंट रूल? तो president ruler can be proclaimed under 356 on two grounds, दो ग्राउंड्स पे। पहला कि एम्पावर है प्रेसिडेंट कि वो इशू कर सकता है प्रोक्लेमेशन अगर वो सेटिस्फाइड है, अगर प्रेसिडेंट सेटिस्फाइड है इस बात से कि सिचुएशन ऐसी आई है जहां पे गवर्नमेंट जो है स्टेट की, उस पर्टिकुलर स्टेट की फंक्शन नहीं कर पा रही है या अपने वो जो गवर्नमेंट है उस स्टेट की वो कैरी आउट नहीं कर पा रही है अपने एक्टिविटीज को, अपने काम को in accordance with the provision of the constitution, तो उस पर्टिकुलर केस में आपका अगर प्रेसिडेंट सेटिस्फाइड है तो इमरजेंसी लगा देगा। नाउ आर्टिकल 365 कहता है कि whenever a state fails to comply with और to give effect to any directions from the centre, मान लो कि कोई, अ, डायरेक्शंस दिए सेंटर ने, ठीक है, उससे जो है स्टेट गवर्नमेंट जो है उसको फेल हो गई अप्लाई करने में या कंप्लाई करने में उस पर्टिकुलर केस में, it will be lawful for the president to hold the situation that has been arisen to which the government of the state cannot carry out on accordance with the provision of the constitution. तो बेसिकली स्टेट इमरजेंसी लगाने का एक ही, अ, जो ग्राउंड है, दैट इज कि अगर स्टेट गवर्नमेंट जो है उस पर्टिकुलर स्टेट को चला नहीं पा रही है in respect of the, uh, as per the, uh, provisions of the constitution of India, तो इमरजेंसी लग जाती है।
राइट। अब यहाँ पे, अ, पार्लियामेंट्री अप्रूवल और ड्यूरेशन की बात, तो प्रोक्लेमेशन जो इंपोज होता है प्रेसिडेंट रूल में must be approve by both house of the parliament, दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट द्वारा पास हो और दो महीने के अंदर हो, ठीक है, दो महीने के अंदर पास होना चाहिए। However if the proclamation of the president rule is issued at the time when the Lok Sabha has been dissolved or the dissolution of the Lok Sabha takes place during the period of 2 months without approving the proclamation, then the proclamation survives till 30 days. तो सेम बात जो मैंने आपको वहाँ पे, अ, नेशनल इमरजेंसी में बताई थी। कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? Uh, he can take up the functions of the state government and power vested in the governor or executive authorities in the state. तो पार्लियामेंट आ जाएगी पिक्चर में। वो डिक्लेयर कर सकता है that the power of the state legislature has to be exercised by the parliament. तो स्टेट लेजिस्लेचर का सारा काम कौन करेगा? पार्लियामेंट करेगा जब स्टेट इमरजेंसी लगी होगी। और वो सारे, अ, नेसेसरी इंपॉर्टेंट स्टेप ले सकता है, including the suspension of constitutional provision relating to the body और the authority in the state, right. Financial emergency की बात करूं तो आर्टिकल थ्री फिफ्टी, थ्री सिक्सटी में दे रखा है। एम्पावर करता है अगेन प्रेसिडेंट को कि वो प्रोक्लेम कर सकता है फाइनेंशियल इमरजेंसी अगर वो सेटिस्फाइड है इस बात से कि ऐसी सिचुएशन आ गई है जहां पे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं है, क्रेडिट ऑफ इंडिया और any part of the territory is threatened, जहां पे फाइनेंशियल क्रेडिट या जो क्रेडिट है इंडिया का वो उसको कहीं ना कहीं, अ, वो, वो थ्रेटेंड है, ठीक है, वो अंडर थ्रेटन है, तो उस पर्टिकुलर केस में फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। पार्लियामेंट्री अप्रूवल और, अ, ड्यूरेशन की बात करें तो यहाँ पे 2 मंथ्स के अंदर दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट उसको अप्रूव कर दें, राइट। हाउएवर जब if the proclamation of financial emergency is issued at the time when the Lok Sabha have been dissolved, अगर मान लो उस टाइम लोकसभा डिसॉल्व है या फिर जिस टाइम पे दिया गया था उस टाइम पे उस बीच में उस 2 महीने के बीच में लोकसभा डिसॉल्व हो गई, तो जैसा मैंने नेशनल इमरजेंसी में बताया वैसे ही होगा और राज्यसभा बीच में कर देगी, जैसे ही वो दोबारा रिकॉन्स्टिट्यूट होगी तो लोकसभा उसको पास कर देगी। जैसे ही लोकसभा जो है रिकॉन्स्टिट्यूट होती है तो थ-, फर्स्ट 30 डेज तक वो सर्वाइव करेगा, उस बीच में राज्यसभा ने उसको पास कर देना चाहिए। तो once approve by both the house of the parliament financial emergency लग जाती है indefinitely till it is revoked. तो जब तक रिवोक नहीं की जाती तब तक वो लगी रहती है आपकी। Clear? Uh, so this is about financial emergency. Effect क्या रहता है अगेन, uh, प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आज, अच्छा आज तक अभी फाइनेंशियल इमरजेंसी लगी नहीं है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। अब हम बात करेंगे आर्टिकल 368 की और फिर कुछ और articles, and then it will be, uh, the entire session will be completed, right. 368 part 20 में दे रखा है Indian Constitution के, power of parliament to amend the constitution. Parliament के पास पावर है कि वो अमेंड करे Constitution को, right. Now it states that the parliament में अमेंड द Constitution. पार्लियामेंट जो है, इसको ध्यान से समझो, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, प्रीलिम्स के लिए भी और मेंस के लिए भी। पार्लियामेंट जो है अमेंड कर सकता है Constitution को by way of, uh, addition, variation, repeal और एनी प्रोविजन जो प्रोसीजर लेट डाउन कर रखा है इस पर्टिकुलर, uh, सेक्शन में, आर्टिकल में। However the parliament can not amend those provision which forms the part of basic structure. Parliament जो है बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकता और ये आपका केशवानंद भारती वाले केस में क्लियरली कह रखा है। Now it provides two type of amendment, दो तरीके का अमेंडमेंट है यहाँ पे। पहला special majority of the parliament and special majority of the parliament along with the ratification of half of the state legislature, right, by simple majority. ये दो तरीके से आपको बता रखा है।
नाउ जो अमेंडमेंट है प्रोविजन का, कुछ सर्टेन प्रोविजन का Constitution के, वो रिक्वायर करता है amendment by simple majority of each house of present and voting. The amendment are not deemed to be amendments under article 368। अब उनको नहीं मानोगे आर्टिकल 368 में अमेंडमेंट। सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है, ठीक है, अभी इतनी देर से हम सिंपल मेजॉरिटी स्पेशल मेजॉरिटी पढ़ रहे हैं, बट सिंपल मेजॉरिटी होती क्या है? A number of provisions in the constitution can be amended by simple majority by two houses of parliament outside the scope of 368। तो सिंपल मेजॉरिटी में दोनों हाउस ऑफ, uh, हाउस ऑफ, uh, पार्लियामेंट जो है उसको पास कर दें सिंपल मेजॉरिटी से, and that is outside the scope of article 368। Now कौन से कौन से प्रोविजंस हैं वो कि भाई नया स्टेट फॉर्म करना है, जैसा हमने बताया अभी आर्टिकल में, आर्टिकल 2 और 3 में, ठीक है, ऑल्टर करना है एरियाज को, बाउंड्रीज को, अबॉलिश करना है या क्रिएट करना है कोई लेजिस्लेटिव काउंसिल स्टेट में, इस सब के लिए सिंपल मेजॉरिटी की जरूरत है। Use, uh, of official language, citizenship के लिए, इलेक्शंस ऑफ पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के लिए, फिफ्थ शेड्यूल के लिए, सिक्स्थ शेड्यूल के लिए क्या चाहिए, सिंपल मेजॉरिटी चाहिए, ठीक है, सिंपल मेजॉरिटी चाहिए, राइट। स्पेशल मेजॉरिटी आर्टिकल 368 क्लॉज 2 में कहता है कि पार्लियामेंट जो है वो अमेंड कर सकता है Constitution को by passing a bill with a special majority, 2/3 special majority, ठीक है, not less than 2/3 members present in voting, right. Fundamental right और directive principle are two most important provisions that can be amended by special majority. तो एफआर और डीपीएसपी जो है वो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं जो आपके अमेंड हो सकते हैं स्पेशल मेजॉरिटी से, but the amendment should be within, should be within the basic structure of the constitution, ठीक है, तो बेसिक स्ट्रक्चर को आप अमेंड नहीं कर सकते। All provisions that do not require rectification by the state and those come under directly under the purview of 368 can be amended by special majority. तो वो सारे प्रोविजन जहां पे आपको स्टेट का रेक्टिफिकेशन नहीं चाहिए, ठीक है, जहां पे आपको स्टेट का रेक्टिफिकेशन नहीं चाहिए एंड जो डायरेक्टली आपके 368 में आ रहे हैं वो अमेंड हो सकते हैं स्पेशल मेजॉरिटी से। Special majority with consent of half states, उसके रिस्पेक्ट में क्या बात करी गई है, that those provisions of the constitution which are relate to federal structure, जो रिलेट करते हैं किस चीज से, uh, federal structure of the polity, can be amended by the special majority of the parliament, और साथ साथ में वहां पे हाफ ऑफ द स्टेट की कंसेंट चाहिए होती है, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर की कंसेंट चाहिए होती है सिंपल मेजॉरिटी से, ठीक है। तो special majority plus half of the consent of the state legislature, uh, जो है सिंपल मेजॉरिटी से उन्होंने किया हो। Now important provisions that require rectification by state, कि स्टेट की भी रेक्टिफिकेशन की जरूरत है, वो कौन से कौन से प्रोविजंस हैं? इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट का election, supreme court and high court, ठीक है, representation of state in parliament, distribution of legislative powers between the state and the union, and the extent of executive power of the union and the state, and most importantly the amendment to article 368 itself. इसमें आपको कंसेंट चाहिए होती है हाफ ऑफ द स्टेट की, ठीक है, बाय सिंपल मेजॉरिटी। नाउ कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं यहाँ पे पार्लियामेंट के अमेंडिंग पावर को लेकर, दैट वी नो कि केशवानंद भारती वाले केस में बताई गई थी, तो इस लैंडमार्क केस में बताया गया कि आप जो है बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकते। The constituent of basic structure are not clearly specified. मैंने आपको सेशन में भी बताया बीच में कि एग्जॉस्टिव नहीं है वो लिस्ट बेसिक बेसिक स्ट्रक्चर की कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। ये इंटरप्रेटेड होता है प्रोविजन के प्रोविजन में। फॉर एग्जाम्पल कौन सी कौन सी चीजें बेसिक स्ट्रक्चर में आती हैं, सेकुलरिज्म हो गया, इक्वालिटी हो गया, federalism, separation of power, independence of judiciary, rule of law etcetera, ये सारी चीजें बेसिक स्ट्रक्चर में आती हैं, आप इसको अमेंड नहीं कर सकते किसी भी हाल में, राइट। सो यहाँ पे ये सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये टेलीग्राम चैनल है जिसपे आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और इस सेशन की पीपीटी कलेक्ट कर सकते हैं, और ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है जहां पे मैं हमेशा अवेलेबल रहती हूँ, राइट। तो आप टेलीग्राम पे कनेक्ट होके मुझसे सेशन की पीपीटी ले सकते हैं और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे आप क्लास की नोटिफिकेशन, कोई भी डाउट हो in respect of session, session में आपको कोई भी डाउट हो, आगे कोई डाउट आए तो आप मुझसे यहाँ पे रीच आउट कर सकते हैं, अपने सारे डाउट सॉल्व कर सकते हैं। Now as I have promise कि आई बी शोइंग यू कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो बेर एक्ट में इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखो बेर एक्ट जो हमने खोली है, अब इसके लास्ट के प्रोविजंस पे आओ, एक सेकेंड, देखो यहाँ पे जो लास्ट के प्रोविजंस हैं आपके, दी प्रोविजंस लाइक 393 जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे here it comes, short title extent commencement. जैसे कि हमने हर स्टेट में हर हर जो भी हम कोई भी एक्ट पढ़ते हैं, छोड़ो स्टेट को छोड़ो, हर एक्ट पढ़ते हैं सबसे पहले क्या आता है, शॉर्ट टाइटल एक्सटेंट कमेंसमेंट, फिर आती है डेफिनेशन क्लॉजेस। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है Indian Constitution में। आप यहाँ पे देख सकते हो कि आर्टिकल 393 में शॉर्ट टाइटल बता रखा है और यहाँ पे बता रखा है this constitution में be called as constitution of India, और 394 में कमेंसमेंट दे रखा है जहां पे बता रखा है कि कुछ आर्टिकल्स आपके फोर्स में आ गए थे, ठीक है, और कुछ जो है बाद में 26 जनवरी 1950 को फोर्स में आए, कुछ 26 नवंबर 1949 को आ गए थे और कुछ रिमेनिंग आपके इस डेट को आए, राइट। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये ध्यान रखने वाली है, 393, 394 इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए, आर्टिकल नंबर भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। साथ में जो इसका डेफिनेशन है वो भी यहाँ पे नहीं दे रखा इनिशियली, वो आपका दे रखा है सेक्शन 366 के अराउंड वो दे रखा है, वो आप चेक कर लेना, आपको डेफिनेशन क्लॉज में मिल जाएगा। थ्री सिक्सटी सिक्स डेफिनेशन क्लॉज है, उसमें सब कुछ डिफाइन कर रखा है और वो डेफिनेशन क्लॉज इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में एक बार जाने से पहले नजर घुमा लेना उस पर, क्लियर। सो ये है आपका इंपॉर्टेंट uh, सब कुछ।
इंपॉर्टेंट जो रिलेवेंट आर्टिकल्स हैं इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो मैंने आपको आर्टिकल 239 डबल ए बताया था, स्पेशल स्टेटस दिल्ली वाला, ठीक है, तो वो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट से आया है, ठीक है, वो सिक्सटी नाइन अमेंडमेंट से आया है, वो जॉट डाउन कर लीजिएगा, वो भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। नाउ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे जैसा मैंने बताया कि आप मुझसे कनेक्ट होके पीपीटीज यहाँ पे टेलीग्राम पे ले सकते हैं, और कि जो StudyIQ है, ठीक है, अब ध्यान से सुनो इस चीज़ को जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो just one और टू और मोर मिनट्स। सो जो StudyIQ का लाइव फाउंडेशन बैच टू है उसकी क्लासेस कल से स्टार्ट होने वाली है। तो अगर आप जेन्युइनली टारगेट कर रहे हो स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन को, प्रिपरेशन करना चाहते हो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, तो I would say you must go and enrol to this live foundation batch. इस लाइव फाउंडेशन बैच में मैं भी पढ़ाती हूँ और डिटेल में पढ़ाती हूँ, इस तरीके से रैपिड रिवीजन में नहीं। और ये तो जस्ट बिकॉज आपके एग्जाम्स हैं, आप एक रात पहले देख सकते हो, पढ़ सकते हो, आपको एक हेल्प मिलेगी, इस वजह से ये रैपिड रिवीजन की सीरीज जहाँ पे हमने पूरे Constitution को कंप्लीट किया आज फाइनली। एंड अगर आप टारगेट कर रहे हो किसी भी स्टेट Judiciary एग्जामिनेशन को, किसी भी एग्जाम को, अगर आप किसी भी स्टेट के हो चाहे वो फिर, ठीक है, आपको प्रिपरेशन करनी है, डेडिकेटली तरीके से प्रिपरेशन करनी है, कंप्रीहेंसिव तरीके से कोर्स को कंप्लीट करना है, तो just go and enrol to this live foundation batch. इस कोर्स का प्राइस twenty four thousand triple nine है, अफोर्डेबल प्राइस है। द रीजन बीइंग हम आपको यहाँ पे hand written notes, lecture notes, daily MCQ की प्रैक्टिस कराते हैं, साथ में एक मेंटर भी अलॉट करके देते हैं जो आपको हेल्प करता है इस पूरी जर्नी में। इतना ही नहीं, answer writing sessions, judgement writing sessions, GS, GK, ये सारी चीजें कवर अप कराई जाती हैं इस लाइव फाउंडेशन बैच में। तो अगर आपको एनरोल करना है और एनरोल करते टाइम आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट चाहिए तो यूज करें promo code Shri live. Shri live से मिलता है आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट। क्लासेस कल शाम को चार बजे से स्टार्ट होने वाली हैं। दिन में आपकी दो क्लासेस होती हैं, शाम को चार बजे, चार बजे से फाइव फोर्टी फाइव तक और सिक्स फिफ्टीन से एट पी एम तक मेजर लॉ और Minor लॉ की क्लास होती है। फिर भी आपको कोई डाउट हो in respect of course, course में कैसे एनरोल होना है, या कोई आपका रैंडम थॉट हो कोर्स, कोर्स को परचेज करने से पहले, तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे। तो टेलीग्राम पे आप मुझे सर्च कर सकते हैं श्रीमी श्रीवास्तव के नाम से, इंस्टाग्राम पे भी सेम फॉलो कर सकते हैं। क्लियर? नाउ किस तरीके से कोर्स को परचेज करना है, दैट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट कि अगर आपका मन है कि आपको परचेज करना है, कल सुबह उठकर ही परचेज करना है, क्योंकि कल क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो आप कल परचेज कर सकते हो, उसके बाद भी परचेज कर सकते हो, बट uh, कल आई वुड से कि परचेज कर लो, क्योंकि पहली क्लास कोई भी मिस नहीं करना चाहता, राइट? तो uh, वैभव सिंह, आप मुझसे टेलीग्राम पे कनेक्ट हो, इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज करें, तो आप जो है आपका जो भी डाउट होगा मैं सॉल्व कर दूंगी। आपको अपग्रेड हाँ हो सकता है अपग्रेड, क्यों नहीं हो सकता, हो सकता है, राइट। नाउ यहाँ पे आ, आपको StudyIQ की वेबसाइट पे जाना है, ठीक है। लाइव फाउंडेशन बैच को सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप लाइव फाउंडेशन बैच को सेलेक्ट करोगे आप देख सकते हो प्राइस आ रहा है forty thousand rupees, right. Buy now पे क्लिक करना है, अप्लाई करना है सिर्फ एक प्रोमो कोड। आई होप इस इतने लंबे सेशन में आपको प्रोमो कोड जरूर याद हो गया होगा, दैट इज श्री लाइव। तो श्री लाइव प्रोमो कोड से आपको इस StudyIQ Judiciary के पेज पे सारे ही कोर्सेज मिलते हैं सबसे ज्यादा डिस्काउंट पे। लाइव फाउंडेशन बैच की बात करें तो यहाँ पे अप्लाई करना है promo code Shri live, S H R I L I V E. जैसे ही आप अप्लाई करोगे आप देख सकते हो कि आपको ये कोर्स मिलेगा सबसे ज्यादा डिस्काउंट पे और कोर्स की वैलिडिटी है 24 मंथ्स, तो आप एनरोल कर सकते हैं। इसकी क्लासेस कल से स्टार्ट हो रही हैं। So this was all from my end in today's session. I hope you have liked the session and thank you so much for being there. So see you tomorrow at the same platform. Till then, take care, bye bye, good night.